दोस्तों जो ये नया मिशन हम लोगों ने स्टार्ट किया था, ये इसमें सेकंड वीडियो है। पहली वीडियो में ऑलरेडी कंप्लीट फरवरी की बना चुका हूं और हम लोग बैक साइड में चल रहे हैं। अगले हफ्ते आप लोगों को दिसंबर की दो हज़ार बीस की वीडियो देखने को मिलेगी। तो इस तरीके से हम लोग बैक साइड में चल रहे हैं। तो फरवरी की आप लोगों की कंप्लीट हो चुकी है, ये आप लोगों की जनवरी की है, इसके बाद में आप लोगों की आएगी फिर दिसंबर की और फिर आएगी नवंबर की। तो ऐसे ऐसे हम लोग कवर करते हुए चले जाएंगे। और जो नॉर्मल वीडियो जो आप लोग रेगुलर देख रहे हैं ये तो आप लोगों की चलती रहेगी। इसके साथ में जो मंथ कंप्लीट होगा उस कंप्लीट मंथ की आप लोगों की वीडियो उसी मंथ में दिख जाएगी। यानी कि जो नॉर्मल वीडियो आप लोगों की आ रही है उस तरीके से आप लोगों का जो रिवीजन होगा। अब जब आगे चलकर मार्च कंप्लीट होगा तो मार्च की जो वीडियो है वो आप लोगों को मार्च के एंड में ही मिल जाएंगी। बाकी जो बीच में हमारे जो वीक पड़ते हैं उसमें मैं बैक वीडियो चल, लेकर चलूंगा, जो हर एक महीने की पीछे जो महीना जा चुका है वो वीडियो हम लोग कवर करेंगे। इस वीडियो से आप लोग क्या क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, इस वीडियो में क्या क्या आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो एक महीने के अंदर जितनी भी सारी न्यूज़ होती हैं उनका जो खासकर इंपॉर्टेंट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से उनका एक अच्छा सा ओवरव्यू आप लोगों को देखने को मिलेगा, ताकि एग्जाम में आप लोग बैठकर कंफर्टेबल फील कर सकें। इसमें आप लोगों को इंपॉर्टेंट डे रहेंगे, इन्वायरमेंट इन्वायरमेंट से रिलेटेड न्यूज़ रहेगी, गवर्नमेंट की scheme, person in news, science and tech की न्यूज़, या फिर अवार्ड्स वगैरह या ऑनर वगैरह, या फिर जो भी एक पर्टिकुलर मंथ के अंदर जो भी घटित हुई है जो भी चीज़ें, स्पोर्ट्स से रिलेटेड कोई न्यूज़ रहेगी, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कोई न्यूज़ रहेगी, तो सारी चीज़ें हम लोग कवर करने वाले हैं। किस किस एग्जाम में आप लोगों को फायदा पहुंचाने वाली है, हर एक वो एग्जाम जिसमें करंट अफेयर पूछा जाता है उसमें आप लोगों को फायदा पहुंचाएगी। और मुझे नहीं लगता है कि इंडिया के अंदर कोई भी ऐसा एग्जाम है जहां पर करंट अफेयर नहीं पूछा जाता है, बल्कि करंट अफेयर बहुत बड़ा पोर्शन बन चुका है आज के डेट में। कई बार तो ऐसा भी होता है कि चालीस चालीस पचास पचास प्रतिशत आप लोगों का करंट अफेयर ही आ जाता है। एक और इंपॉर्टेंट बात, इसमें ऐसा नहीं है करंट अफेयर ही कवर होगा, जो न्यूज होगी उसकी बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन का भी मैं आप लोगों को थोड़ा थोड़ा ओवरव्यू देता चलूंगा, ताकि जिस किसी ने अब तक करंट अफेयर बिल्कुल भी नहीं देखा है या सुना है या पढ़ा है उसको भी एक आइडिया मिल जाए कि एक्चुअल में चल क्या रहा है। और जो रेगुलर आप लोग जो ये दो वीडियो देख रहे हैं इस चैनल के ऊपर, उनके लिए तो सोने पे सुहागे वाली बात है, उनको तो इतना शानदार रिवीजन रहेगा उनका कि एग्जाम में बैठकर आप लोगों को हिला नहीं पाएगा। तो इसलिए अच्छे से आप लोगों को टकटकी लगाकर ये वीडियो देखनी है। और वीडियो के एंड में अगर आप लोगों को लगे यार इस वीडियो ने फायदा पहुंचाया है तो सीधा टेलीग्राम पर जाना और टेलीग्राम से जाकर इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर लेना। मेरे जितने भी लेक्चर आते हैं सबकी पीडीएफ एक जगह इकट्ठी आप लोगों को इस टेलीग्राम पर मिल जाएगी। लिंक वीडियो के नीचे भी आप लोगों को मिल जाएगा। यह है Study Lover VeeR, ठीक है। तो टेलीग्राम पर जाकर Study Lover VeeR सर्च कर लेना। तो यहाँ पर लगभग एक लाख तीस हजार से भी ज्यादा मेंबर जुड़ चुके हैं, तो आप भी इसका पार्ट बनकर फायदा उठा सकते हैं। और हाँ, फिर एक जो लास्ट टाइम भी मैंने आप लोगों की बात बताई थी, कई सारे बच्चे पूछ रहे थे इसका कॉस्ट क्या है इसका, तो इसका कॉस्ट है आप लोगों के दो से ढाई घंटे का टाइम, ठीक है, जो आप लोगों को पे करना है। और वो आप लोगों को जो पीडीएफ है उसका कॉस्ट जो है उसमें लगेगा आप लोगों का एक से डेढ़ मिनट का टाइम, तो वो उसकी कॉस्ट है जो आप लोगों को जाकर डाउनलोड करनी है, ठीक है। कॉस्ट अभी कुछ नहीं है यहाँ पर, जब कॉस्ट होगी कॉस्ट भी बताऊंगा, ठीक है। <laughs> पहले आप लोग एग्जाम सिलेक्शन कर लो, उसके बाद में कॉस्ट बताऊंगा। अभी चलिए आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। बहुत प्यारी प्यारी न्यूज हम लोग यहाँ पर कवर करने वाले हैं, काफी कुछ शानदार आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो जैसे मूवी देखते हैं बिल्कुल उस तरीके से बैठकर आप लोग ये पूरी वीडियो देखनी है। और वीडियो थोड़ी लंबी होगी, ठीक है। वो नहीं कहते कि थोड़ा सा देखिए ढंग से चीजें कवर करनी है तो थोड़ी लंबी हो सकती है। तो अप्रोक्सीमेट दो घंटे तो मिनिमम आप लोग की पिक्चर चलेगी चलेगी। अब इस पिक्चर को आप लोग कितना एंजॉय कर पाते हैं और कितना अच्छे से आप लोग चीजों को एक तरीके से मेरे साथ में घुल मिलकर आप लोग पढ़ पाते हैं, वो देखने वाली बात है। एक और छोटी सी बात, जो ऑलरेडी लेक्चर देख रहे हैं यहाँ पर इस चैनल पर रेगुलरली, वो प्लीज कोशिश कीजिएगा जो भी क्वेश्चन पूछूं तो उसका आंसर जरूर दीजिए, और जो कोई फर्स्ट टाइम देख रहा है वो भी ट्राई जरूर कीजिएगा, वरना बाकी तो आप लोग चीजें आप लोगों को जानने को मिलती ही रहेंगी वीडियो के अंदर, ठीक है। तो आइए आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। I am Veer, welcome to Study Lover family. तो आइए वीडियो का स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहले यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है ये बात की जा रही है हमारी कंट्री के अंदर जो आज के डेट में वुमेन है और जो बच्चे हैं वो काफी लार्ज स्केल पर एनीमिक पाए जा रहे हैं, ठीक है। तो यानी कि आप लोगों ने सुना कई बार कि खून की कमी है इनके अंदर, ठीक है। तो वो किसकी वजह से होती है? तो कुछ ना कुछ तो कमी होती होगी, किस रीजन की वजह से होती है और कहां पर इसके बारे में पता चला है। तो इसके बारे में जो पता चला है इनकी जिसके द्वारा बताया गया है वो है नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे। तो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे अभी प्रस्तुत किया गया टू थाउजेंड नाइनटीन ट्वेंटी में, इसके द्वारा ये बातें बताई गई। तो इसके चलते ये रिसेंटली अभी न्यूज में था। सबसे पहले तो आप लोगों को ये पता होना चाहिए कौन से नंबर का सर्वे हमारी कंट्री में प्रस्तुत किया गया। तो ये पांचवें नंबर का सर्वे था। इससे पहले जो सबसे पहला जो राउंड आया था यहाँ पर नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे का, वो बानवे तिरानवे में आया था। दूसरा जो राउंड आया था वो अट्ठानवे निन्यानवे में आया था। तीसरा जो राउंड आया था वो दो हज़ार पाँच दो हज़ार छह में आया था। चौथा जो राउंड आया था ये दो हज़ार पंद्रह दो हज़ार सोलह में आया था। और फिलहाल अभी ये देखने को मिल रहा है ये दो हज़ार अट्ठारह उन्नीस का है वैसे, पर लेकिन कोविड नाइनटीन के चलते यहाँ पर जो गड्डी है वो थोड़ी सी लेट चल रही है, तो अभी आधा प्रस्तुत किया गया है, आधा रह गया है, और भी बहुत सारी कंडीशन रहती है। तो अभी ये याद रखिएगा ये जो अभी प्रस्तुत किया गया है पांचवें नंबर का है, ठीक है। यहाँ पर यह बताया गया कि काफी लार्ज स्केल पर जो हिमालयन रीजन है, यानी कि हमारी कंट्री का जो नॉर्थ वाला रीजन है खासकर जैसे कि हिमाचल प्रदेश हो गया, उत्तराखंड हो गया, तो यहाँ पर काफी लार्ज स्केल पर बच्चों के अंदर खून की कमी पाई गई है। आखिर ऐसा क्यों बोला जा रहा है कि यहाँ पर खून की कमी पाई गई है? इसलिए बताया जा रहा है क्योंकि ये माना जाता है कि वहां पर जो वेजिटेबल और जो फ्रूट है उनकी सप्लाई ढंग से नहीं हो पाती है जब सर्दियां रहती हैं। तो लाहौल और स्पीति जो डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पर हिमाचल प्रदेश के, वहाँ इक्यानवे परसेंट जो चिल्ड्रन है और बयासी परसेंट जो वुमेन है वो एनीमिक है। तो यहाँ पर जो मेन मुद्दा है वो क्या है, वो है वेजिटेबल वगैरह इन सब चीजों की सप्लाई। तो ये जो हिमालयन का जो कोल्ड रीजन है, तो स्टेटमेंट भी देकर अगर आप लोगों से कोई क्वेश्चन पूछे तो मुझे नहीं लगता कि अब आप लोगों के माइंड में कोई डाउट होना चाहिए। ये सोचिएगा कि बर्फ बहुत ज्यादा पड़ गई है आसपास में तो रास्ते बंद हो गए हैं, इसकी वजह से कई बार वहां पर चीजें सप्लाई नहीं की जाती है, ठीक है। तो ये इसका मेन रीजन आप लोग अपने दिमाग में इस तरीके से सोच सकते हैं। तो स्टेटमेंट में भी अगर कोई क्वेश्चन पूछे तो कंफ्यूजन में मत आइएगा। नेक्स्ट जो न्यूज है यहाँ पर ये बात की जा रही है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब के बारे में। तो इनके द्वारा अभी बात की गई अफोर्डेबल सस्टेनेबल हाउसिंग ये एक्सेलरेटर के बारे में, जी जो इंडिया के अंदर जो इसको बोला गया यहाँ पर ए एस एच ए, तो आशा इंडिया का नाम इसको यहाँ पर दिया गया। इसके चलते जो हमारी कंट्री में आप लोगों को बताया एक पर्टिकुलर मिशन चल रहा है जिसका नाम है प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन शहरी वाला। इसमें ये टारगेट है कि हम लोगों को दो हज़ार बाईस तक सबको घर देना है, housing for all, affordable housing provide करानी है।
बेसिकली इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये कि वो घर खरीद सकें, इस लेवल पर कम से कम लाना है, और जो बिल्कुल नहीं खरीद सकते उनके लिए भी कुछ ना कुछ जुगाड़ पानी करना है। तो इसके चलते ये इसका हाउसिंग फॉर ऑल वाला जो बेसिकली फंड है ये इसलिए है दो हज़ार बाईस तक, क्योंकि हम लोग अपनी आज़ादी की पिछहत्तरवीं आज़ादी की टारगेट हम लोग सेलिब्रेट करेंगे, तो ये इंपॉर्टेंट है। तो इसके चलते जो प्रधानमंत्री आवास योजना है अर्बन वाला, तो उसका ये टारगेट आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों से बन जाएगा कि हाउसिंग फॉर ऑल का टारगेट कब तक है ये, तो दो हज़ार बाईस तक का है ये, और इसका नाम क्या है? प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन, ठीक है। तो ये याद रखिएगा इस मिशन के तहत। अफोर्डेबल सस्टेनेबल हाउसिंग, अफोर्डेबल का मतलब होता है कि जिसको खरीद सके इंसान, ठीक है, बहुत महंगा ना हो, ओके। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट न्यूज है यहाँ पर जो बात की जा रही है, ये लाउ ये लाइट हाउस प्रोजेक्ट के बारे में बात की जा रही है। ये बेसिकली ग्लोबल हाउसिंग टेक्नोलॉजी जो चैलेंज हमारी कंट्री में यहाँ पर अभी जो स्टार्ट किया गया, तो छह site across the six state, यानी कि छह राज्य के अंदर छह साइट को आइडेंटिफाई किया गया है, जिसके चलते यहाँ पर इनके चलते यहाँ पर इनके द्वारा एक टारगेट रखा गया है, जिसकी फुल फॉर्म भी आप लोगों से एग्जाम में पूछी जा सकती है। तो इनोवेशन कंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजी का जो नाम दिया गया है यहाँ पर, इसका नाम दिया गया है नवृत्ति, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है न्यू यानी कि नया, अफोर्डेबल यानी कि सस्ता जिसको खरीद सके, वैलिडेटेड यानी कि जो लंबे समय तक चीजें चल सके, research innovation technology for Indian housing, तो ये इसका नाम दिया गया है, यानी कि एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं और अच्छे लेवल पर चीजों को प्रोवाइड कराने की कोशिश की जा रही है, ठीक है। तो ये थी इंपॉर्टेंट न्यूज जो आप लोगों को पता होनी चाहिए। नेक्स्ट न्यूज की ओर चलते हैं। आप लोगों को पता है हमारी कंट्री में जो आकाश मिसाइल सिस्टम है उसके तहत यहाँ पर हमारी कंट्री में जो मिसाइल डेवलप की जाती है, तो ये एयरफोर्स और आर्मी दोनों का हमारी कंट्री में ये सप्लाई की जा चुकी है। तो अभी यहाँ पर ये न्यूज में क्यों है, कैबिनेट के द्वारा अभी अप्रूवल दिया गया आकाश मिसाइल सिस्टम के लिए कि इसको हम लोग एक्सपोर्ट करेंगे। अपने लिए तो हम लोग एंजॉय कर चुके हैं, हम लोगों ने इसको जो अपनी एयरफोर्स को दिया था, देना स्टार्ट किया था दो हज़ार चौदह में, अपनी आर्मी को दिया हम लोगों ने इसको दो हज़ार पंद्रह में। तो आकाश जो है वो एक ऐसी मिसाइल है, आकाश नाम से आप लोग सोचिए, जी हाँ, धरती से ऊपर जाएगी, यानी कि सरफेस टू एयर में ये वार करेगी। पच्चीस किलोमीटर की रेंज तक यहाँ पर ये वार करने वाली है। तो आप लोगों से पूछे कि कौन इसको डेवलप कर रहा है, किसके द्वारा डेवलप की गई है, तो defence research and development organisation, जिसको शॉर्ट फॉर्म में आप लोग डी आर डी ओ बोलते हो, तो इसके द्वारा डेवलप की गई है। देखिए अगर मिसाइल के बारे में बात करें, लड़ाई के बारे में बात करें, कोई भी ऐसा मुद्दा आप लोगों के सामने है तो सीधा दिमाग में आप लोगों के डी आर डी ओ आना चाहिए। और अगर कोई बात करें सैटेलाइट के बारे में, कोई वेलफेयर के प्रोजेक्ट के बारे में, तो आप लोगों के माइंड में सीधा सीधा इसरो आना चाहिए, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसके जो हेड है उनका नाम है के सिवन। डी आर डी ओ के कौन हेड है जरा बताइए तो सही, आप लोगों को पता है कि इसका थोड़ा रिविजन कर लीजिएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट न्यूज की ओर। नेक्स्ट न्यूज है यहाँ पर बात की जा रही है जो health and family welfare minister हैं, कौन है ये? हर्षवर्धन साहब। हर्षवर्धन साहब के द्वारा अभी सातवां नेशनल समिट यहाँ पर ये बेसिकली आप लोगों के सामने देखने को मिला, जिसमें बात की जा रही है एक तरीके से हमारी कंट्री में कि किस तरीके से हम लोग अच्छे लेवल पर जो हेल्थ है अपनी सिस्टम उसको लेकर चल सकते हैं। और इसमें ये गुड रेप्लिकेबल प्रैक्टिस की बात की जा रही है। तो सारी चीजें वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू लॉन्च हो रही है, तो ये तो सही है, पर सातवीं जो नेशनल समिट है ये किसके द्वारा इनोग्रेट की गई, तो हमारे हेल्थ मिनिस्टर साहब के द्वारा। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक और बन सकता है, हमारी कंट्री का एक टारगेट है जो ट्यूबरक्लोसिस की जो बीमारी है उसको दो हज़ार पच्चीस तक हम लोगों को खत्म करना है, जबकि अगर सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के हिसाब से अगर बात करेंगे तो दो हज़ार तीस तक का टारगेट है इसका। तो ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल क्या है?
इसके लिए आप लोग इस स्लाइड पर नजर डालिए। अगर आप लोगों से कोई पुअर्टी, गरीबी, भूख, इनके सब के बारे में बात करें तो आप लोग यहाँ पर बोलेगा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल वन के बारे में बात कर रहे हैं। अगर भुखमरी के बारे में बात करें तो दो के बारे में बात कर रहे हैं। किसी भी तरीके की बीमारी के बारे में आप लोगों से बात करें, इवन अगर आप लोगों से कोई बात करें कि एक्सीडेंट की वजह से इंसान की जो डेथ हो गई है, तो यहाँ पर भी आप लोग यहाँ पर बात सकते हैं कि इस तरीके से ये हेल्थ और वेलबींग के अंडर आता है। तो यानी कि अगर कोरोना वायरस आप लोगों से पूछे कि कहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा कोई एपिडेमिक या कोई पेंडेमिक की बीमारी, तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल तीसरा है यहाँ पर। टोटल मिलाकर सत्रह सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है, जिससे ऑल ओवर वर्ल्ड को यानी कि दुनिया को एक सही डायरेक्शन देने की कोशिश की जाती है, बहुत सारी कुरीतियों को मिटाने की कोशिश की जाती है। तो ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल तीन में आता है जब हेल्थ के बारे में बात करते हैं तो। तो तीन का जो गोल है वो खुद ये बोल रहा है कि हम लोग को जो ट्यूबरक्लोसिस है वो हम लोग को वन सेकेंड वो हम लोगों को खत्म करनी है दो हज़ार कब तक, तीस तक। पर हमारी कंट्री पांच साल पहले इसको खत्म करने की बात करें तो कुछ ज्यादा इंथुजियाज्म है हमारी कंट्री में, ज्यादा एक तरीके से इंथुजियाज्म देखने को आप लोगों को मिल रहा है। तो देखते हैं हम लोग पहले खत्म कर पाते हैं या फिर नहीं कर पाते हैं, ठीक है। चलिए अगर अच्छा है, अगर खत्म कर पाए तो, तो बहुत अच्छी बात होगी। आप बाकी आगे बढ़ते हैं। हमारी कंट्री में भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर, जिसको बार्क आप लोग बोलते हैं, तो मुंबई के अंदर यहाँ पर ये इसके द्वारा डेवलप किया गया आई कैंसर थेरेपी। इसको ओकुलर ट्यूमर आप लोग बोल सकते हैं, आई का कैंसर जब होता है तो इसको ठीक किया जा सकता है, यानी कि कुछ हद तक यहाँ पर इसके लिए थेरेपी है यहाँ पर, जिसमें रुथेनियम एक सौ छह ये इसका एटॉमिक नंबर है, तो इसका बेसिकली यूज किया जा रहा है। तो ओकुलर जो कैंसर होता है ये आप लोगों के आंखों के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगा। और यहाँ पर जो ये रुथेनियम जो यूज करके यहाँ पर इसका सोल्यूशन निकालने की कोशिश की जा रही है, ये फिजन के थ्रू यहाँ पर स्प्लिट जो होता है यूरेनियम, तो उसमें से जो यूरेनियम दो सौ पैंतीस है उसमें से इसको निकाला जाता है। तो दो शब्द होते हैं, एक तो बोलते हैं फ्यूजन, ठीक है, तो जिसमें यू आता है फ्यूजन, इसका मतलब होता है कि दो प्रोडक्ट आकर मिल रहे हैं तो एक जगह फ्यूज हो रहे हैं, ठीक है, तो एक जगह आकर मिल गए यहाँ पर दो प्रोडक्ट, तो ये फ्यूजन बन गया, इसका मतलब हो गया एक जगह फ्यूज हो गए, ठीक है। अगर यहाँ पर फिजन की बात की जाए तो इसका मतलब है स्प्लिट हो रहे हैं, यानी कि एक में से अलग अलग यहाँ पर निकल गए दो, और इसका मतलब है दो अलग अलग आकार एक जगह मिल गए, तो दोनों में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए आप लोगों को। तो यहाँ पर जो क्या यूज किया जा रहा है, तो फिजन यूज किया जा रहा है। तो डायरेक्ट आप लोगों से पूछा जा सकता है कि जो रिथेनियम है यहाँ पर ये, तो साइंस एंड टेक के अंदर आप लोगों से क्वेश्चन बन जाएगा कि किस का स्प्लिट होकर निकाला जाता है, तो यूरेनियम जो जो यूरेनियम दो सौ पैंतीस है उसमें से इसको निकाला जाता है, ओके। बाकी ये जो आंख का कैंसर आप लोगों को देखने को मिलेगा, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं ये जो यूज किया गया यहाँ पर जो रुथेनियम है इसको यूज करके, तो बिफोर आप लोग यहाँ पर कुछ ऐसी चीज देखने को मिलेगी आंख के अंदर, ठीक है। बाकी जब सही हो जाएगी तो ये यहाँ से क्लियर हो जाएगा, तो ये इसको सही करने की कोशिश करेगा यहाँ पर इसके थ्रू, तो बार्क के द्वारा यहाँ पर ये प्रोडक्ट सामने लाया गया है। बाकी जो ट्यूबरक्लोसिस की मैंने आप लोगों से बात की है, तो याद रखिएगा जो यहाँ पर माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस जो है बेसिकली जो इसका बैक्टीरिया है जिससे बीमारी फैलती है, तो बैक्टीरिया से इन्फेक्टेड बीमारी है और ये एक इंसान से दूसरे इंसान में फैल सकती है, इसीलिए ये एक तरीके कम्युनिकेबल डिजीज है। एक होती है नॉन कम्युनिकेबल डिजीज, यानी कि जो जिस इंसान के उसी को रहेगी, यानी कि जैसे कि कैंसर की बीमारी होगी, ठीक है, या कोई और जैसे कि आंखों में कोई बीमारी होगी या दूसरी और कोई बीमारी होगी, तो जिस तरीके से एक इंसान से दूसरे इंसान पे नहीं फैलनी है उसको नॉन कम्युनिकेबल डिजीज बोलते हैं। कम्युनिकेबल डिजीज मतलब वो किसी को भी फैल सकती है, तो उनको कम्युनिकेबल डिजीज की कैटेगरी में रखते हैं।
बड़ी ही प्यारी न्यूज़ है। देखिए, खासकर अगर नॉर्थ ईस्ट से रिलेटेड कोई न्यूज़ आ रही है या फिर कोई बच्चों से रिलेटेड, वुमेन से रिलेटेड कोई न्यूज़ आ रही है, तो ऐसी आप लोगों से बड़ी फ्रिक्वेंटली एग्जाम में न्यूज़ बन जाती है। तो बात की जा रही है हमारी नॉर्थ ईस्ट के बारे में। नॉर्थ ईस्ट के बारे में बात करूँ तो आप लोगों से, यानी कि ये जो राज्य है यहाँ पर इनके बारे में बात की जा रही है। जैसे कि आप लोग देखते हैं नागालैंड हो गया, मणिपुर हो गया, मिजोरम हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो गया, त्रिपुरा हो गया, मेघालय हो गया, आसाम हो गया। तो ये नॉर्थ ईस्ट वाली कैटेगरी के राज्य हमारे देखने को मिलते हैं। तो क्या बात की जा रही है समझ लेते हैं। नॉर्थ ईस्ट में पहला स्पेशलाइज जिंजर, जिंजर का मतलब अदरक, अदरक को प्रोसेसिंग करने वाला, आप लोगों ने जिंजर पेस्ट के बारे में सुना है या फिर जिंजर गार्लिक पेस्ट भी कई बार आप लोग बोलते हैं, इसमें गार्लिक भी मिला होता है, लहसुन भी। यहाँ पर ओनली जिंजर के बारे में बात की जा रही है। तो जिंजर को प्रोसेसिंग करके यहाँ पर प्लांट लगाया जा रहा है, जिसके चलते यहाँ पर उसके प्रोडक्ट अलग अलग बनाए जाया करेंगे। तो यहाँ पर यह है रिव्यू, यहाँ पर जो मेघालय के अंदर बेसिकली आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। तो रिभोयू जो बेसिकली यहाँ पर ये पर्टिकुलर एरिया है, यहाँ पर ये इसको बेसिकली स्टार्ट किया जा रहा है, तो ये फंक्शन करना स्टार्ट कर देगा दो हज़ार इक्कीस तक, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर मेघालय के अंदर है। तो मेघालय को एक बार अगर आप लोग मैप में देखेगा तो मेघालय यहाँ पर है जो नॉर्थ ईस्ट में। ओनली आसाम एक ऐसा राज्य है जो मेघालय की बाउंड्री टच करता है, बाकी पूरा जो टच करता है यहाँ पर वो है बांग्लादेश। तो आसाम और बांग्लादेश के बीच में मेघालय जो है वो सैंडविच है। तो यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा ये पर्टिकुलर प्रोजेक्ट, ठीक है, इंपॉर्टेंट बात। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यहां पर ये नॉर्थ ईस्टर्न जो रीजनल एग्रीकल्चर मार्केटिंग कॉर्पोरेशन है, जिसको N E R A M A C भी बोला जाता है, ये एक तरीका पी एस यू है। पी एस यू मतलब पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है यहाँ पर ये। तो ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर में आता है? डोनर मिनिस्ट्री बोलते हैं इसको। ये है ministry of ministry of development of north eastern region. तो ये यहाँ पर मिनिस्ट्री काम करती है जिसके अंदर ये चीजें आप लोगों को देखने को मिलती है अगर नॉर्थ ईस्ट में कोई भी डेवलपमेंट का काम होता है तो। तो इस तरीके से आप लोगों के सामने यहाँ पर ये प्रोडक्ट जो है उसको पीस कर उसका पाउडर बनाया जाएगा या फिर इससे पेस्ट बनाया जाएगा, जो भी सूटेबल लगेगा, जो जल्दी से सप्लाई किया जा सके, कुछ और मिक्स करके वो चीजें बनाई जाएगी। तो यहाँ पर जो मिनिस्टर होंगे वो कौन है? यहाँ पर जितेंद्र सिंह है। आज के डेट में इनके पास में इंडिपेंडेंट चार्ज है, जो मिनिस्ट्री ऑफ जो नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के डेवलपमेंट के बारे में बात करती है। ओके, नेक्स्ट न्यूज की ओर चलते हैं। ये जो न्यूज है इंपॉर्टेंट यहाँ पर बात करिए, गवर्नमेंट के द्वारा अभी एक्सपोर्ट के ऊपर जो प्रतिबंध लगे हुए थे वो हटा दिए गए हैं। किसके एक्सपोर्ट के ऊपर? यह प्याज यानी कि ऑनियन के। ये आखिर ये प्रतिबंध क्यों हटाए गए हैं? क्योंकि देखिए हमारी कंट्री में जब पैदावार ज्यादा होती है चीजों की तो हम लोग उसका एक्सपोर्ट करते हैं, और जब पैदावार कम होती है तो हम लोग इंपोर्ट करते हैं यानी कि खरीदते हैं। तो खरीदने और बेचने का जो ये तरीका है, प्रक्रिया है, ये रिक्वायरमेंट के ऊपर डिपेंडेंट रहता है। तो अगर आप लोगों से कोई पूछे ये सारे काम हमारी कंट्री में कौन करता है, कि हाँ कितना बेचना है, कितना प्रतिबंध लगाना है, तो यह है directorate general of foreign trade, ये यहाँ पर काम करता है। तो पूछे कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर में आता है, तो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंडर में आता है। तो इनके द्वारा बात की जाती है कि हम लोग को क्या करना है, कि हम लोग को बेसिकली सामान रखना है या फिर सामान हम लोग को अपनी कंट्री में रखना है या फिर हम लोग को एक्सपोर्ट करना है। तो ये यहां से पता चलेगा आप लोगों को इसके बारे में, ठीक है। अगर बात करूं यहां पर आगे कुछ और इंपॉर्टेंट जो आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है वो ये है यहाँ पर कि हमारी कंट्री में अगर ऑनियन के बारे में बात करें तो कौन से राज्य है जिसमें सबसे ज्यादा आप लोगों को ऑनियन देखने को मिलेगी, तो यह है महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और कर्नाटका। इतने कैसे कितने फैमिली मेंबर है जो यहाँ पर इन तीन राज्य से आते हैं।
यहाँ पर आप लोगों को अपने राज्य में पता होना चाहिए सबसे ज्यादा चीज कौन सी उगाई जाती है, ठीक है। कई बार आप लोगों से डायरेक्ट इंटरव्यू में भी क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं, तो ये आप लोगों से पूछ लिया जाएगा कौन कौन से रीजन में यहाँ पर ये प्याज वगैरह उगाई जाती है और उसके लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट होती है। तो ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से इंटरव्यू में पूछे जाते हैं बड़े फ्रिक्वेंटली लोकल एरिया के बारे में, ठीक है। तो उनको भी तैयार कीजिएगा। अगर बात करें यहाँ पर तो नेपाल और बांग्लादेश तक भी हम लोगों ने यहाँ पर इसको सप्लाई किया, ठीक है। तो ये ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जाते हैं। इसी के साथ में जो यहाँ पर आगे जो न्यूज़ है यहाँ पर ये, अगर हाँ आप लोगों से अगर बात करें, चलिए इसका मिनिस्टर आप लोग बताइएगा कि आज के डेट में जो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स जो है उसके मिनिस्टर कौन है। ओके, नेक्स्ट जो न्यूज़ है यहाँ पर बात की जा रही है international financial service centre authority के बारे में, जिसको I F S C A आप लोग बोलते हैं। तो I F S C A यानी कि इंटरनेशनल लेवल पर जो फाइनेंशियल जो सर्विस है उससे रिलेटेड जो अथॉरिटी है, यानी कि जो भी आप लोग Banking व्यवस्था, आदान प्रदान या सिक्योरिटी मार्केट के बारे में बात करते हैं तो ये फाइनेंशियल सर्विस की कैटेगरी में आप लोग इनको देखते हैं। नॉर्मल तरीके से भी अगर आप लोग इसकी डेफिनेशन देखिएगा तो बोला जाएगा कि जो इकोनॉमिक एक्टिविटी होती है, ठीक है, जो फाइनेंस इंडस्ट्री के अंदर, तो बेसिकली वो आप लोगों को देखने को मिलेगी बैंक वगैरह, क्रेडिट वगैरह, क्रेडिट कार्ड, इंश्योरेंस, या जो आप लोग ये security market, stock exchange, investment, ये सारी चीजें फाइनेंशियल सर्विस के अंडर में आती है। तो यहाँ पर जो बात करते हैं international financial service centre authority जो है, ये बिकम एंड मेंबर, किसका यहाँ पर मेंबर बनाए, ये international organisation of security commission का यहाँ पर मेंबर बनाए। अगर बात करें वर्ल्ड में सिक्योरिटी रेगुलेटर के फील्ड में तो पचानवे परसेंट जो कवर इसके अंदर कर लिया जाता है। इसको बनाया गया था यहाँ पर नाइनटीन एटी थ्री में और हेडक्वार्टर इसका मैड्रिड स्पेन के अंदर है। देखिए इस वीडियो के अंदर आप लोगों को मैप बेस्ड क्वेश्चन भी आप लोगों के साथ साथ में कवर होते रहेंगे। तो जैसे हम लोग जो जो लोकेशन होगी जो इंपॉर्टेंट रहेगी मैं आप लोगों को दिखाता हुआ चलूंगा। तो ये हो गई अपनी प्यारी कंट्री। यहाँ से अगर आप लोग देखिएगा स्पेन को तो थोड़ा सा जूम करके हम लोग देखेंगे तो यहाँ पर आप लोग देखते हैं ये हो गया स्पेन, कैपिटल हो गई मैड्रिड, इसके ऊपर पोर्चुगल है। पोर्चुगल वही कंट्री है जिसको पुर्तगाल आप लोग बोलते हैं। पुर्तगाल से हमारी कंट्री में सबसे पहले कौन प्राणी आए थे, आप लोगों ने हिस्ट्री में उनके बारे में पढ़ा होगा। वो गलती से हाल था कि एक तरह से उन्होंने गलती से बढ़िया काम कर गए, यानी कि गलती से खोज कर गए। हालांकि हमारी कंट्री के लिए वो बढ़िया काम नहीं था, और देखा जाए तो बढ़िया काम भी था। हर चीज़ के, हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, क्योंकि अगर ये हमारी कंट्री में ना आते तो आज भी हमारी कंट्री में राजा रजवाड़े रूल कर रहे होते। हमारी कंट्री में आ गए तो इसकी वजह से यहाँ पर इनको भी फायदा हुआ, और आगे चलकर हमारी कंट्री में लोगों ने समझा कि राजा रजवाड़े क्या कर रहे हैं। क्योंकि जब मुगल एम्परर जो था, जो वहां पर उनका जो काम, जो कार्यकाल था वो खत्म होने लगा, तो उस टाइम पर कई सारे इनकम्पिटेंट रूलर आने लगे, तो उसके चलते चीजें खत्म होने लगी। तो वही कहते हैं कि जब तुम कोई काम अच्छे से नहीं करोगे तो सामने वाला आकर तुम्हारे ऊपर रूल करेगा। तो वही काम अंग्रेजों के द्वारा किया गया। जब हमारी हरकतें गंदी थी तो उन्होंने आके रूल किया आराम से और इंजॉय किया अपनी लाइफ को। अगर हम अपना काम सीरियस तरीके से करेंगे तो किसी की हिम्मत नहीं है कि वो हमारे ऊपर रूल कर पाएगा। तो ये प्रॉब्लम आप लोग समझ सकते हैं। कुछ न्यूज ऐसी होती है जहां से क्वेश्चन बनने के चांसेस आप लोगों के डायरेक्ट बन जाते हैं। जैसे इस वाले स्लाइड में से कुछ इंपॉर्टेंट बातें आप लोगों को देखने को मिलेगी, क्वेश्चन बनने के चांसेस हैं, क्या क्या बनेगा देखते हैं वाले बात करते हैं। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का जो आई सी सी अवार्ड है यहाँ पर, इसका जो बेसिकली इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का I C C award of the decade का जो अवार्ड यहाँ पर दिया गया, तो विराट कोहली को यहाँ पर ये बेसिकली ये प्लेयर ऑफ the decade का अवार्ड दिया गया। विराट कोहली को प्लेयर ऑफ the decade का अवार्ड दिया गया, यानी कि एक दशक तक का जो सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर था वो यहाँ पर विराट कोहली साहब के द्वारा जीता गया।
एम एस धोनी साहब को जाता है जो विन इनके द्वारा स्पिरिट ऑफ the cricket का अवार्ड दिया गया ऑफ the decade, यानी कि जो स्पिरिट मेंटेन रखना क्रिकेट की, तो वो इनके द्वारा मेंटेन रखी गई, ठीक है। तो स्पिरिट ऑफ the cricket का जो डिकेड का अवार्ड दिया गया वो गया धोनी साहब को, यहाँ रिपीट हो गया, ठीक है। ये फॉर्मर इंडियन जो स्कीपर और कैप्टन थे। अगर बात करें यहाँ पर टेस्ट प्लेयर के अंदर जो डिकेड का अवार्ड दिया गया यहाँ पर test player of the decade, ये दिया गया स्टीव स्मिथ को। किस कंट्री के यहाँ पर? ये ऑस्ट्रेलिया के हैं। जो क्रिकेट के प्रेमी हैं उनको पता होगा इनके बारे में, पर लेकिन जो क्रिकेट के प्रेमी नहीं है उनको थोड़ा सा इसके बारे में थोड़ा डिफिकल्टी होती है इनके नाम याद रखने में, ठीक है। अच्छा, कितने ऐसे फैमिली मेंबर है जो क्रिकेट देखना काफी ज्यादा पसंद करते हैं? थोड़ा बहुत तो सभी करते हैं। एक वो वाले की बात कर रहा हूँ जिसको क्रिकेट शुरू हो गया तो बस बैठ गया और उसके बाद में जब खत्म हुआ तभी उठा <laughs> मैच को कंप्लीट करने के बाद में। तो उस इंसान की कैटेगरी में कौन कौन से आते हो? आइए आगे बढ़ते हैं। एक और इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर इंटरनेशनल अगर बात करें यहाँ पर क्रिकेट काउंसिल के बारे में, तो ये जो बनाई गई थी काफी पुरानी बॉडी है, सौ साल से भी पुरानी हो चुकी है भाई साहब ये बॉडी। उन्नीस सौ नौ में इस बॉडी को बनाया गया था, एक सौ ग्यारह साल कंप्लीट हो चुके हैं इस बॉडी को बने हुए। और यहाँ पर ये जो बॉडी है इसका हेडक्वार्टर आप लोगों को दुबई यानी कि यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के अंदर देखने को मिलेगा, ठीक है। अगर बात करें इसके बारे में, इससे पहले इसका हेडक्वार्टर कहां पर था? उन्नीस सौ नौ से लेके दो हज़ार पाँच तक का इसका हेडक्वार्टर कहां पर था? वो था लंदन you के के अंदर। पर लेकिन उन्नीस सौ पाँच के बाद में यहां पर आज की डेट में दुबई के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। एक सौ चार के करीब यहां पर टोटल आप लोग इसके मेंबर देखने को मिलेंगे। और हमारे लिए थोड़ी सी और इंपॉर्टेंट ये हो जाती है क्योंकि सी ई ओ जो है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जो है इसके यहाँ पर ये है मनु साहनी, ठीक है। तो हमारी कंट्री के यहाँ पर है, ओके। तो इसके साथ में जो चेयरमैन है वो है यहाँ पर ये ग्रेग बार्कले, ठीक है। तो ये कुछ बातें इसके बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन। आगे बढ़ता हूं, नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन यहाँ पर बात की जा रही है bureau of police research and development, यानी कि पुलिस के बारे में रिसर्च और डेवलपमेंट यहाँ पर किया जाता है इस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। तो इनके द्वारा एक डेटा इकट्ठा किया गया, यानी कि इनके द्वारा कुछ यहाँ पर ये बेसिकली आप लोग बोल सकते हैं कुछ रिकॉर्ड इकट्ठे किए गए, तो इसको बोलते हैं डेटा ऑन पुलिस ऑर्गेनाइजेशन। तो क्वेश्चन अगर आप लोगों से पूछे कि डेटा ऑन पुलिस ऑर्गेनाइजेशन किसके द्वारा तैयार किया जाता है, तो bureau of police research and development के द्वारा। ये जो बनाई गई थी यहाँ पर ये उन्नीस सौ छियासी में बनाई गई थी, यानी कि नाइनटीन एटी सिक्स में बनाई गई थी। और एनुअली आप लोगों को यहाँ पर इसका डेटा ऐसा देखने को मिलेगा। इनके द्वारा बड़ी ही अच्छी बात यहाँ पर बोली गई है कि पुलिस प्रोटेक्शन जो हमारी कंट्री में दी जाती है, देखिए कई सारे वी I P हैं, कई सारे एक्टर हैं या फिर कई सारे बिजनेसमैन हैं जिनको पुलिस प्रोटेक्शन दी जाती है। तो जो भी पुलिस प्रोटेक्शन दी जाती है, पहले हमारी कंट्री में दो हज़ार अठारह में इक्कीस हज़ार तीन सौ के करीब ऐसे वी I P थे जिनको पुलिस प्रोटेक्शन दी जा रही थी। अब ये घटकर ये उन्नीस हज़ार चार सौ सड़सठ आ गए हैं, ठीक है। आप लोगों ने देखा होगा बहुत सारे गांधी परिवार की प्रोटेक्शन कम कर दी गई थी <laughs> तो इसलिए यहाँ पर पुलिस जो पुलिस प्रोटेक्शन में यहाँ पर जो बेसिकली अक्रॉस the India, तो यहाँ पर अभी आप लोगों को रिडक्शन देखने को मिलेगा एट पॉइंट सेवन, ये एट पॉइंट सेवन परसेंट का। तो ये एक अच्छी बात आप लोग बोल सकते हैं, कॉमन इंसान की तरीके से जिंदगी जिएंगे तो अच्छा रहेगा। फालतू में एक सिक्योरिटी फोर्स जो है वो बर्बाद नहीं होगी, उसको कहीं प्रोडक्टिव जगह पर लगाया जाएगा। पर लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको जरूरत है सिक्योरिटी की, तो वहां पर सिक्योरिटी प्रोवाइड कराई जाए तो अच्छा रहता है, ठीक है। पता चला बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है। एक बार इशू ये भी उठा था हमारी कंट्री में जो साइंटिस्ट हैं उनको हम लोग को सिक्योरिटी देनी चाहिए, क्योंकि बहुत सारे साइंटिस्ट जो हैं उनकी जान जाती है आनन फानन में। और पास्ट में अगर आप लोग हिस्ट्री उठाकर देखोगे बहुत सारे साइंटिस्ट हमारे ऐसे ऐसे मारे गए जिसमें पता भी नहीं चला कि उनको क्या हुआ, नहीं उनके ऊपर कोई खोज खोजबीन खबर की गई। इसके चलते हमारी कंट्री में काफी बड़ी प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो कम से कम साइंटिस्ट जो है उनको भी हमारी कंट्री में प्रोटेक्शन अच्छे लेवल की मिलनी चाहिए। इंपॉर्टेंट न्यूज है नेक्स्ट वाली यहाँ पर, ऐसी ये न्यूज मुझे पता नहीं क्यों लगता है कि किसी न किसी एग्जाम में पूछी जा सकती है आगे आने वाले टाइम में कोविड नाइनटीन के चलते। डॉक्टर हर्षवर्धन साहब जो है हमारी कंट्री के union health and family welfare minister हैं, उनको नॉमिनेट किया गया था अभी यहाँ पर। ये बेसिकली गावी, गावी क्या है यहाँ पर global alliance for vaccine and immunization, यानी कि एक अलायंस, एक ग्रुप है यहाँ पर ग्लोबल लेवल पर, यानी कि एक तरीके से वर्ल्ड लेवल पर। इसमें वैक्सीन के बारे में बात करते हैं और इम्यूनाइजेशन के बारे में बात करते हैं, यानी कि इम्यून सिस्टम नहीं बोलते हैं कि इम्यून सिस्टम खराब हो गया इसलिए बीमारी लग रही है, नहीं, इम्यून सिस्टम को मेंटेन रखने की कोशिश की जाती है इसके द्वारा, जिसको गावी अलायंस बोलते हैं। तो इसके बोर्ड के मेंबर बन गए हमारी कंट्री के health and family welfare minister doctor Harshvardhan साहब। अगर गावी के बारे में बात करें तो गावी जो है ये ऑब्जर्वर स्टेटस रखती है यहाँ पर वर्ल्ड हेल्थ असेंबली के अंदर भी। इसको बनाया गया था यहाँ पर दो हज़ार में गावी को। आज की डेट में अगर बात करें इसका हेडक्वार्टर जनेवा स्विट्जरलैंड में है। और अगर आप लोग थोड़ा सा लंबे समय से फॉलो कर रहे हैं तो आप लोगों को मैंने बताया भी था कि स्विट्जरलैंड जो है वर्ल्ड में सबसे बड़ी मोस्ट न्यूट्रल कंट्री है। इसको फर्क नहीं पड़ता है कौन लड़ रहा है कौन क्या कर रहा है, इसको ये फर्क पड़ता है कि हाँ बस जो हमारे साथ में सब नॉर्मल रहना चाहिए। तो इसके चलते इन्होंने अपने आप को न्यूट्रल स्टेट की कैटेगरी में रखा है, इसलिए मैक्सिमम हेडक्वार्टर आप लोगों को यहीं पर ही देखने को मिलेंगे। ओके, तो mission to save the life and reduce the poverty and protection, जो एक तरीके से प्रोटेक्ट करना वर्ल्ड अगेंस्ट जो जो एपिडेमिक या फिर पेंडेमिक आते हैं, कोई महामारी आती है उससे प्रोटेक्ट करना, तो ये मिशन है इस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन का। ठीक है, तो ये हेल्थ के बारे में अगर कुछ लिखने के लिए भी आता है तो वहां पर भी आप लोग ऐसी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में मेंशन कर सकते हैं। और फिर से एक इंपॉर्टेंट बात, अगर हेल्थ के बारे में कोई बात करता है तो हेल्थ कहां पर रखा है, ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल यहां पर तीसरा है। ओके, तो इतनी बार मैं आप लोगों को ये चीजें दिखा दूंगा बार बार, ताकि आप लोग एग्जाम में अगर बैठे तो आप लोगों को तुरंत याद आ जाए कि हाँ ये ये है, ताकि आप लोग नहीं भूलें। ये भी इंटरेस्टिंग न्यूज है आप लोगों के सामने बात की जा रही है। हमारी कंट्री के जो कैबिनेट है उसके द्वारा अप्रूवल किया गया एक पर्टिकुलर जो एथेनॉल मिलाया जाता है। एथेनॉल बेसिकली अगर आज के डेट में आप लोग बात करें, हम लोग बाहर से क्रूड ऑयल खरीद कर लेकर आते हैं, जिसमें से पेट्रोल निकालते हैं, डीजल निकालते हैं, मिट्टी का तेल निकालते हैं, ग्लिसरीन निकालते हैं। तो इसमें एथेनॉल को ब्लेंड करने की बात की जाती है। लगभग अस्सी परसेंट अस्सी प्रतिशत से भी ज़्यादा जो हमारी डिमांड है क्रूड ऑयल की, वो बाहर से पूर्ति हमारी होती है। तो अगर उसमें कुछ भी हम लोग एथेनॉल मिलाना स्टार्ट कर देंगे तो उतने प्रतिशत जो है हम लोग बाहर से खरीदना बंद कर देंगे, तो इससे हम लोग हमारी डिपेंडेंसी जो है बाहर के ऊपर नहीं रहेगी। और अच्छी बात यहाँ पर यह जो एथेनॉल वगैरह ये बनाए जाते हैं, इसमें किसानों की हेल्प ली जाती है, तो उससे यहाँ पर इसको बनाया जाता है। तो इससे क्या होगा, किसानों से अगर इनको खरीदना स्टार्ट करेंगे और पेट्रोल डीजल में मिलाना स्टार्ट करेंगे तो पेट्रोल में अगर उनको मिलाया जाएगा तो इससे ये होगा कि कम से कम किसानों को इनकम जाएगी जो आज के बाहर की कंट्री के पास में जा रही है। तो यूनियन जो कैबिनेट है उसके द्वारा अप्रूव किया गया है इसको मॉडिफाई करने के लिए कि जो फिक्स टारगेट है उसके लिए तो टेन प्रतिशत की जो ब्लेंडिंग है फ्यूल के अंदर यहाँ पर एथेनॉल की पेट्रोल के अंदर दो हज़ार बाईस तक इसको दस प्रतिशत करने की बात की जा रही है, दो हज़ार छब्बीस तक इसको पंद्रह प्रतिशत करने की बात की जा रही है और दो हज़ार बीस तक इसको तीस प्रतिशत, दो हज़ार बीस सॉरी दो हज़ार तीस तक इसको बीस प्रतिशत करने की बात की जा रही है। और गवर्नमेंट अभी प्लानिंग कर रही है कि दो हज़ार तीस तक नहीं करते, इसको दो हज़ार पच्चीस तक ही कर देते हैं, यानी ये पांच साल पहले ही बीस प्रतिशत की हम लोग ब्लेंडिंग कर देते हैं। तो इससे क्या होगा, बाहर की कंट्री से हम लोग बीस प्रतिशत जो है वो कम यहाँ पर सामान खरीद कर लेकर आएंगे, अपनी ही कंट्री में हम लोग किसानों को ये सारा पैसा देंगे जो बाहर हम लोग पैसा पहुंचाते हैं। तो ये एक अच्छी बात आप लोग बोल सकते हैं। तो हमारी कंट्री में जो आत्मनिर्भर भारत है, जो एक बेसिकली पांच पिलर पर काम करता है। एक तो इकोनॉमी को किस तरीके से आप लोगों को लेकर चलना है, सही तरीके के क्या क्या रिक्वायरमेंट है, इंफ्रास्ट्रक्चर कैसे डेवलप करना है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी सिस्टम को कैसे इंप्रूव करना है, जो हमारी कंट्री में जो जनता है, जो डेमोग्राफी है उसको कैसे लेकर चलना है, इसी के साथ में जो डिमांड है उसको कैसे फुलफिल करना है। तो ये आत्मनिर्भर भारत का पार्ट है एक तरीके से, तो इसको आगे लेकर चलना है। तो इसके चलते टैक्स सिस्टम में रिफॉर्म आना चाहिए, सिंपल और क्लियर लॉज होने चाहिए हमारी कंट्री में, स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल सिस्टम होना चाहिए और सप्लाई चेन बड़ी शानदार होनी चाहिए। तो ये रोड मैप बेसिकली आत्मनिर्भर भारत के हैं। आत्मनिर्भर भारत जो है वो अभी यहाँ पर वर्ड ऑफ the year का इसको खिताब दिया गया था एक पर्टिकुलर डिक्शनरी के अंदर। उस डिक्शनरी का नाम आप लोगों को बताना है, मैंने आप लोगों से डिटेल में डिस्कस किया था, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग बताइए, और जो जो क्वेश्चन आप लोगों से पूछता हूँ जिसको नहीं पता है ये क्वेश्चन लिख लीजिएगा जरूर। ये तो कमेंट बॉक्स में आप लोग को आंसर में किसी न किसी बच्चे ने आंसर दे रखे होंगे, या फिर आप लोग इसको सर्च कीजिएगा। थोड़ी सी मेहनत आप लोग भी कीजिए, क्योंकि ये वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है यार। दो से ढाई घंटे की वीडियो बनाने के लिए मुझे मतलब एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा टाइम लगता है, क्योंकि आप लोगों को पता है लगभग जो स्लाइड है वो सौ से ज़्यादा तो स्लाइड ही हो जाती हैं। उन सारी न्यूज़ को लगाना, उसके अंदर फोटो वगैरह लगाना, फिर उसको रिकॉर्ड करना दो घंटे की वीडियो को, फिर उसको डिकोड करना और फिर उसको अपलोड करना, तो टोटल मिला के मेरे आठ से दस घंटे लगते हैं इस पूरे प्रोसीजर के अंदर में। तो आप लोग समझ सकते हैं जो ये वीडियो आप लोगों के सामने आ रही है एक महीने की कंप्लीट वीडियो, तो इसका मेहनत वसूल होनी चाहिए। तो थोड़ी सी आप लोग भी मेरे साथ में मेहनत कीजिए, क्योंकि एग्जाम आप लोगों को ही देना है। तो इसलिए आप लोगों को जो क्वेश्चन पूछता हूं तो उनके आंसर आप लोग जरूर जाकर देखिए और उनके आंसर आप लोग जरूर दीजिए, ठीक है, पहली बात। और अगर आप लोगों को लगता है कि इस वीडियो से आप लोगों को फायदा हो रहा है तो PDF जरूर डाउनलोड कर लेना रिवीजन करने के लिए, और दूसरों तक भी जरूर पहुंचाइए वीडियो अगर आप लोगों को फायदेमंद लग रही है। अगर नहीं लग रही है तो बिल्कुल भी नहीं करना है, फिर तो कोई बात ही नहीं है, ठीक है। तो ये कुछ बातें हैं, I hope कि आप लोगों को फायदा इससे जरूर हो रहा होगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम इसके अंदर <laughs> बेसिकली लगाना पड़ रहा है। मुझे सोचा नहीं था मैंने कि इतना टाइम लगेगा। नॉर्मली जब मैंने पहली वीडियो बनाई तो तब मुझे अंदाजा हुआ, मैंने कहा <laughs> लग रहा है कि बहुत टफ काम स्टार्ट कर दिया है। चलिए कोई नहीं, अगर आप लोगों को फायदा पहुंचा रही है, अगर चीज़ें सही हो रही हैं तो फिर देखिए मेहनत करने से ही चीज़ें अच्छी मिलती हैं, ठीक है। अगर बिना मेहनत के चीज़ें अच्छी मिल जाती तो फिर कोई मेहनत ही नहीं करता, ओके। तो इसलिए अच्छे से मोटिवेशन के साथ में आप लोग चीज़ों को रिवाइज करते रहिए, एग्जाम जितना पास में आता है और ज़्यादा फायदा आप लोगों को इनसे देखने को मिलेगा। मिनिस्टर जो है एजुकेशन, उनका नाम है आज के डेट में नरेश, जो यहाँ पर रमेश पोखरियाल निशांक। पहले इसको जो मिनिस्ट्री का नाम था ये था human resource and development ministry, अभी इसका नाम चेंज कर दिया है। हमारी कंट्री में भी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी लेकर आएगी, तो नेशनल एजुकेशन जो पॉलिसी है ये तीसरी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है। इससे पहले हमारी कंट्री में नाइनटीन सिक्सटी एट में लाई थी, फिर एटी सिक्स में लाए और अब यहाँ पर दो हज़ार बीस में लाए। ये तीसरी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है।
एजुकेशन जो है हमारी कंट्री में संविधान के अंदर आप लोग जाएंगे तो इसको कॉन्करेंट लिस्ट में रखा गया है। सातवें शेड्यूल के अंदर तीन लिस्ट होती हैं, एक को बोलते हैं सेंटर स्टेट और तीसरे को कॉन्करेंट लिस्ट। तो कॉन्करेंट लिस्ट में रखा गया है एजुकेशन को। तो ये इंपॉर्टेंट चीजें मैं बार बार आप लोगों को बताते रहता हूं ताकि एग्जाम में भूल न जाए आप लोग बिल्कुल भी, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। तीसरी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी भी एजुकेशन मिनिस्ट्री में जो रमेश पोखरियाल निशंक साहब के द्वारा प्रस्तुत की गई। पर लेकिन यहाँ पर जो हम लोग बात करें ये थोड़ा सा डिफरेंट चीजें हैं। बात की जा रही है कि फाउंडेशन स्टोन रखा गया यहाँ पर T I H A N I I T Hyderabad. ये तिहान क्या है बेसिकली अगर इसको बोला जाए तो technology innovation hub autonomous navigation system, यानी कि जो नेविगेशन सिस्टम है, जैसे आप एक जगह से दूसरी जगह पर अगर जा रहे हैं, कोई भी ऐसा काम कर रहे हैं आप लोग किसी व्हीकल के थ्रू जा रहे हैं या फिर अनमैन्ड एयर व्हीकल, यानी कि एक तरीके से आपने रिमोट के जो बेसिकली जो ड्रोन वगैरह यूज करते हैं अगर उनको यूज किया जा रहा है तो कुछ भी ऐसा उसके अंदर क्या क्या इनोवेशन कर सकते हैं, तो आई I T Hyderabad के साथ मिलकर यहाँ पर यह काम किया जा रहा है। और ये फर्स्ट अपने ही तरीके का ये एक तरीका आप लोग मिशन बोल सकते हैं। तो एजुकेशन मिनिस्ट्री यहाँ पर आई I T Hyderabad के साथ मिलकर यहाँ पर काम कर रही है ताकि जो अनमैन्ड एयर व्हीकल है या फिर जो रिमोटली ऑपरेटेड व्हीकल है उनको हम लोग एक सही इनोवेशन के साथ में आगे लेकर चल सकें। तो ये मिशन है तियान, तो याद रखिएगा टेक्नोलॉजी इनोवेशन हब और ऑटोनोमस नेविगेशन सिस्टम, ये फुल फॉर्म है इसकी और I I T Hyderabad के साथ में कनेक्शन है इसका, ठीक है। बड़ी ही प्यारी न्यूज है, खासकर अगर वुमेन इंपावर के वुमेन इंपावरमेंट के बारे में लिखने के लिए आए तो आप लोग इसको यूज कर सकते हैं। और यहाँ पर ये वाली न्यूज और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है हेल्थ के बारे में अगर बात करते हैं तो। अभी यू के जो है उसके द्वारा ये बात की गई है, अभी स्टार्ट कर दिया गया दो हज़ार इक्कीस से उसके द्वारा अबोलिश करना पांच परसेंट जो वैट लगाते थे, वैट होता है वैल्यू एडेड टैक्स। हमारी कंट्री में अलग अलग राज्य में आप लोगों को ये डीजल पेट्रोल के प्राइस अलग को लगते हैं क्योंकि अलग अलग राज्य अलग अलग वैट लगाते हैं, तो यहाँ से इसका प्राइस चेंज हो जाता है। तो अभी यहाँ पर यू के के द्वारा बोला गया है कि ये वुमेन के जो सैनिटरी जो प्रोडक्ट होते हैं, ठीक है, जैसे कि बात की जा रही है टेम्पोन, ये इस तरीके के जो प्रोडक्ट होते हैं या फिर जो जो यहाँ पर पैड्स वगैरह यूज की जाती हैं पीरियड साइकिल के ड्यूरेशन में, तो उनको यहाँ पर बेसिकली टैक्स फ्री किया जाएगा। देखिए हम लोग इनके बारे में बात करते हुए थोड़ा शर्माते हैं, इसके चलते बहुत सारी जो महिलाएं हैं हमारी कंट्री में ऐसी भी रिपोर्ट आती है कि बहुत सारी महिलाएं ऐसी हैं जो यहाँ पर प्राइवेट पार्ट में इन्फेक्शन की वजह से बहुत सारी महिलाओं की जान जाती है। तो यहाँ पर इसकी वजह से जो गंदे कपड़े वगैरह फिर कुछ ऐसी चीजें यूज की जाती हैं जिसकी वजह से इन्फेक्शन हो जाता है और ये कई कई बार हमारी कंट्री में इसको इंप्रूवमेंट करने की कोशिश की जाती है, इसके ऊपर बातें की जाती हैं, पर लेकिन लोग डिस्कस नहीं करते हैं। तो इसी के चलते जो यू के ने इसको अभी टैक्स फ्री कर दिया है। अच्छी बात यह हमारी कंट्री में ऑलरेडी एलिमिनेट किया जा चुका है टैक्स इसके ऊपर से। तो यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया, कनाडा के साथ में अब यू के भी यहाँ पर इसी कैटेगरी में आ गया है। स्कॉटलैंड जो था ये वर्ल्ड में पहली कंट्री था दो हज़ार बीस के अंदर में जो फर्स्ट कंट्री बना जिसने जो जो पीरियड्स प्रोडक्ट है उनको फ्री ऑफ कॉस्ट किया। तो फ्री ऑफ कॉस्ट करना और टैक्स हटाना दोनों अलग अलग चीजें। एक होता है कि फ्री प्रोवाइड करा देना ताकि किसी को भी कोई दिक्कत ही ना हो, आसानी से उसको खरीद सके और यूज कर सके, कोई भी ऐसी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिले। क्योंकि इसी की वजह से आज के डेट में जो पृथ्वी पर हम जैसे जो लोग जिंदा हैं, हम जैसे जो लोग पैदा होते हैं वो इसी की वजह से होते हैं और इसी के बारे में हम लोग बात करते हुए डरते हैं। इसीलिए एक मूवी लाई गई थी अक्षय कुमार साहब के द्वारा, इसको पैडमैन बोला गया। तो ये काफी बड़ी है चीज एक हमारी कंट्री में जो टैबू है इसको लेकर। अगर कोई पैड भी लेने जाता है दुकान पर तो उसको छुपा कर लेकर जाता है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, इनके बारे में बात करनी चाहिए और खासकर बच्चों को सिखाना चाहिए जो भी इस तरीके की चीजें हैं ताकि आगे चलकर कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिले, क्योंकि ये जीवन से रिलेटेड चीजें हैं यार, ये लाइफ का पार्ट है, तो इनको इनके बारे में बात करनी चाहिए। छुपाने से चीजें और ज्यादा खराब होती हैं, पता नहीं क्यों चीजें इस तरीके पर चल रही हैं। तो बहुत बड़ा रीजन इसका मुझे लगता है कि हमारी कंट्री का एजुकेशन सिस्टम, अगर स्कूल लेवल पर ये चीजें प्रॉपर वे में प्रेजेंट की जाए बच्चों के सामने तो ये प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। तो याद रखना यू के के द्वारा स्टार्ट किया गया, स्कॉटलैंड पहली कंट्री था जिसने फ्री कर दिया था इसको। तो अगर आप लोग देखना चाहते हैं यहाँ पर तो ये आप लोग को देखने को मिलेगा स्कॉटलैंड। आप लोगों से पूछे कोई यू के के बारे में तो यू के के अंदर कौन कौन आता है, तो यहां पर हो गया नॉर्थर्न आयरलैंड, यहां पर हो गया वेल्स, यहां पर हो गया इंग्लैंड और यहां पर हो गया स्कॉटलैंड। यू के का मतलब है यूनाइटेड किंगडम, यानी कि चार किंगडम को मिलाकर, चार राज्यों को मिलाकर एक राज्य बना दिया, एक कंट्री बना दिया, तो इसको यू के बोल दिया आप लोगों ने। जब ग्रेट ब्रिटेन बोलते हैं आप लोग तो इसके अंदर स्कॉटलैंड, इंग्लैंड और वेल्स ये आता है इसके अंदर तीन, इसको आप लोग ग्रेट ब्रिटेन बोलते हैं, ठीक है। तो यहां पर जब यू के बोले तो इसका मतलब यू के जो है वो बड़ा है ग्रेट ब्रिटेन से, और इंग्लैंड तो एक छोटा सा राज्य है तो टेंशन लेने वाली कोई बात ही नहीं है। बाकी अगर ब्रिटिश जो, जो अगर ब्रिटिश इसलिए बोले तो इसका मतलब आता है कि ब्रिटिश पूरा आइलैंड, यानी कि यहाँ पर जो रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड भी इसके अंदर आ जाएगा, ये पूरा आइलैंड है, यहाँ पर आधा इसका जो पोर्शन है यहाँ पर ये यू के के अंदर आता है आज की डेट में। तो इसलिए यहाँ पर अभी जब जब यहाँ पर ब्रेग्जिट हो रहा था, ब्रेग्जिट का मतलब है कि ब्रिटेन का यूरोपियन यूनियन से बाहर निकलना, तो उस टाइम पर कई सारी प्रॉब्लम देखने को मिल रही है इस पर्टिकुलर एरिया को लेकर भी, क्योंकि यहाँ पर जब ये यूरोपियन यूनियन का पार्ट थे तो आसानी से यहाँ पर आ जा सकते थे, पर लेकिन अब यहाँ पर यूरोपियन यूनियन का पार्ट नहीं रहे हैं, तो यहाँ पर अब इनको परमिशन लेनी पड़ेगी आने के बाद में यहाँ पर, क्योंकि यूरोपियन यूनियन में बाउंड्री फ्री है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर ये न्यूज में था। ये भी यहाँ पर एक छोटी सी न्यूज है, पर लेकिन अभी आप लोगों को पता है हमारी कंट्री में जो लद्दाख है वो नई यूनियन टेरिटरी बनाई गई है, तो वहां पर अगर कोई डेवलपमेंट होता है तो क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है। हमारी कंट्री में जो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस है उसके द्वारा इनॉग्रेट किया गया यहाँ पर मीटरोलॉजिकल, ये बेसिकली जो सेंटर है लेह के अंदर, यानी कि लद्दाख के अंदर जो मीटरोलॉजिकल जो सेंटर है उसको यहाँ पर अभी बनाया गया। ये भी किसके अंदर है, ये भी ये हर्षवर्धन साहब के अंदर है, तो हेल्थ वाली मिनिस्ट्री भी और ये भी हर्षवर्धन साहब के अंडर में ही है, ठीक है। आगे चलते हैं, ये न्यूज थोड़ा ध्यान से सुनिएगा, ये न्यूज बार बार न्यूज में रहती है और ऐसा नहीं है कि आप लोगों को इसके अंदर जो बेसिकली ऐसा होता है, देखिए अभी कोई न्यूज आ गई, ठीक है, आगे चल के फिर से वो न्यूज रिपीट हो जाएगी अगर वो मुद्दा बन गया। तो कई सारी न्यूज ऐसी भी है जिनका मैं रिविजन आप लोगों को एक ही अलग अलग वीडियो के अंदर भी आप लोगों को वीडियो की न्यूज देखने को मिल सकती है, तो और अच्छे से आप लोगों की तैयारी हो जाएगी। बड़ी ही प्यारी न्यूज है, यहाँ पर यह बात की जा रही है food safety and standard authority के बारे में। तो food safety and standard authority of India जो है उसके द्वारा बात की जा रही है ट्रांस फैट। ट्रांस फैट ये काफी खतरनाक चीज होती है जो कि प्रोडक्ट को जो यूज किया जाता है बनाने के लिए, खासकर जैसे बिस्किट होते हैं, बेकरी के जितने भी प्रोडक्ट होते हैं, ठीक है, ये आप लोग देखते हैं जैसे पैटीज वगैरह, जो भी जो पैकेट प्रोडक्ट होते हैं ना लंबे समय तक प्रिजर्व करने के लिए रखा जाता है, उसके अंदर ट्रांस फैट आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ट्रांस फैट को घटाने की बात की गई यहाँ पर। बेसिकली पहले बोला गया कि ट्रांस फैट को हम लोग खत्म करना है यहाँ पर तीन परसेंट पर लेकर आना है दो हजार इक्कीस तक, और यहाँ पर फिर बोला गया इसको दो परसेंट पर लेकर आना है दो हज़ार बाईस तक का। तो यहां पर इसको ट्रांस फैट को घटाने का बेसिकली ये है ये है यहां पर सोचना, क्योंकि ट्रांस फैट की वजह से दुनिया भर में बहुत सारे लोगों की जान जाती है। जो बॉडी के अंदर आज के डेट में बहुत सारे लोग आप लोगों को हार्ट अटैक देखने को मिलते हैं ना, तो ट्रांस फैट काफी ज्यादा यहाँ पर ये प्रॉब्लम क्रिएट करता है। एक और छोटी सी बात हो सकता है कि आप लोगों को सुनने में थोड़ी सी अटपटी लगे, जो बच्चों का आज के डेट में चिप्स वगैरह आप लोग ये खिलाते हैं ना, इसके अंदर भी ट्रांस फैट होता है। तो बचपन से आप लोग बच्चों को जो खुशी खुशी में बच्चा रो रहा है चिप्स दे दो, अले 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 मेरा बच्चा चुप हो जा, चिप्स खा ले, ये जो चिप्स खिला रहे हैं ना आप लोग, उसकी जिंदगी को बर्बाद कर रहे हैं। आप लोग कभी भी ये सारी चीजें बच्चों को कम से कम मत खिलाइए, क्योंकि आगे चलकर यही सारी चीजें ऐसी होती हैं जो बच्चों के अंदर एक्यूमुलेट होती रहती है, बॉडी में से निकलते नहीं है, और फिर आगे चलकर जो ब्लॉकेज होते हैं बॉडी के अंदर, ब्लड सर्कुलेशन नहीं होता है ढंग से, या फिर कोई हार्ट अटैक आता है आगे जैसे जैसे एज बढ़ती है, तो इसीलिए यहाँ पर ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो इन सब चीजों से अपने डिस्टेंस बनाकर रखें। अब तक का यहाँ पर दो हज़ार पंद्रह तक का अगर बात करें तो दस परसेंट यूज करने की बात की गई थी, फिर आगे इसको दो हज़ार पंद्रह में घटा दिया, इसको पांच परसेंट कर दिया। पर लेकिन लग रहा था कि लोगों की बहुत सारे की जान जा रही है, तो यहाँ पर और जिसको कम करना चाहिए। तो Food Safety and Standard Authority of India के द्वारा यहाँ पर बेसिकली रेगुलेशन लाया गया अमेंडमेंट करके, जिसको फूड सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड जो basically prohibition and the restriction on the sale of regulation यहाँ पर इसको बोला गया, तो जिसमें ट्रांस फैट को और कम करने की बात की गई। तो हमारी कंट्री में इसको कम कम कर रहे हैं, पर बहुत सारी कंट्री रियलिटी में स्ट्रिक्टली इसको इंप्लीमेंट करती है, क्योंकि उनके बारे उनके वहां जाएंगे तो हेल्थ काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है। डब्ल्यू एच ओ जो है यहाँ पर ये बोलता है कि इसको आप लोगों को दो हज़ार तेईस तक इसको खत्म करना है। तो डब्ल्यू एच ओ से बारे में पूछेगी कौन कब तक यहाँ पर इसको खत्म करना है, तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन बोलता है इसको दो हज़ार तेईस तक आप लोग एलिमिनेट करना है, और हमारी कंट्री में दो हज़ार बाईस तक इसको बोला है दो परसेंट पर लेकर आना है। तो ये Food Safety and Standard Authority of India जो है हमारी कंट्री में एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। स्टैट्यूटरी मतलब स्टैट्यूट यानी कि पार्लियामेंट में लॉ यानी कि एक्ट पास करके यहाँ पर बनाई गई। और इसके चलते यहाँ पर किस मिनिस्ट्री के अंडर में आती है, तो Ministry of Health and Family Welfare के अंडर में आती है। नॉर्मल सी बात है, हेल्थ के बारे में बात करें तो मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ आएगी, जो कि हर्षवर्धन साहब के अंडर में है। तो एक्ट पास किया गया था दो हज़ार छह में, पर लेकिन बॉडी बनाई गई दो हज़ार ग्यारह में, और न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। अब चेयरपर्सन कौन है इसके, ये आप लोगों को बताना है। बहुत बार बताया यार, जब डिस्कस करते हैं आप लोगों से नॉर्मल न्यूज, बहुत बार आप लोगों को बताया, तो थोड़ा सा तो हक मेरा भी बनता है कि आप लोगों से क्वेश्चन पूछूं। आइए आगे चलते। बड़ी ही प्यारी न्यूज है, क्वेश्चन बनने के चांसेस काफी ज्यादा है। और हाँ, एक छोटी सी और बात, जो फर्स्ट टाइम यहाँ पर वीडियो देखते हैं, जो कभी इस चैनल पर नहीं आए, तो प्लीज उनसे रिक्वेस्ट है कि वो न्यू मेंबर लिख दिया कीजिए कमेंट के नीचे, न्यू या फिर या तो एन लिख दीजिए या फिर न्यू मेंबर लिख दीजिए, ताकि मुझे ये पता चलता रहे कि न्यू मेंबर कितने इस वीडियो को देख रहे हैं। फिर उसी हिसाब से इस वीडियो के अंदर और चेंजेस आप लोगों को आगे देखने को मिलेंगे आप लोगों के हिसाब से भी, ठीक है। और बाकी ओल्ड is gold, जो पुराना है वो तो लिख दो ओल्ड is gold, मजे कर रहे हैं यहाँ पे, बाकी तो चल ही रहे हैं सबके <laughs> ठीक है। तो न्यू मेंबर जरूर लिखिए बात, और बाकी जिसको कोई डाउट रहता है वो भी जरूर लिखेगा। आगे बात करते हैं यहाँ पर ब्रेग्जिट के बारे में। ब्रेग्जिट है क्या? ब्रिटेन का यूरोपियन यूनियन से बाहर निकलना, उसको ब्रेग्जिट हम लोगों ने बोला, ठीक है। तो यू के या फिर ब्रिटेन आप लोग बोल सकते हैं, तो ब्रेग्जिट बोला गया इसको। तो यहाँ पर एक यहाँ पर अभी जो बात की जा रही है, बात की जा रही है स्पेन के बारे में। स्पेन जो है वो अभी यहाँ पर सदमे में आ गया है, क्योंकि ब्रिटेन बाहर निकल रहा है। तो ब्रिटेन बाहर निकल रहा है तो जिब्राल्टर वाला एक एरिया है जो कि स्पेन के साथ में टच करता है, और वो आज के डेट में फ्री मूवमेंट है, वहां पर आराम से सामान को लाया और ले जाया जा सकता है। पर लेकिन वो जो टेरिटरी है वो किसकी है, वो है ब्रिटेन की। अब ब्रिटेन बाहर निकल रहा है तो अब वो किसके अंडर में आएगा, ब्रिटेन के अंदर में आएगा, तो फ्री मूवमेंट वहां पर थोड़ा टफ पड़ जाएगा। अब तक वहां पर जो रूल फॉलो किए जाते हैं वो यूरोपियन यूनियन के रूल फॉलो किए जाते हैं, या फिर जो सेंगेन जोन है उसके रूल फॉलो किए जाते हैं। अब ये कौन सा जोन है इसके बारे में बात करूंगा, पहले आप लोग जिब्राल्टर देखे है कहां पर।
ये स्पेन हो गया, यहाँ पर आप लोग देखिएगा ये हो गया जिब्राल्टर। मेडिटेरेनियन सी आप लोगों को पता है, अभी मैप में दिखाऊंगा ढंग से, तो इसके नाम पर स्टेट ऑफ जिब्राल्टर आप लोगों के सामने नजर आता है। तो जिब्राल्टर जो है वो ऊपर स्पेन हो गया और नीचे मोरक्को हो गया, तो इन दोनों को डिवाइड करते हैं और यहाँ पर जिब्राल्टर है। ये स्पेन के पास में है, पर लेकिन किसकी टेरिटरी है यहाँ पर, ये ये यू के की टेरिटरी है, इनके ब्रिटेन की टेरिटरी है। और आज की डेट में अगर बात करें तो ये आराम से यहाँ पर चीजें सारी चलती हैं, क्योंकि किसके अंडर में आता है, ये आता है यूरोपियन यूनियन के अंडर में। पर लेकिन अब ब्रिटेन बाहर निकल गया तो अब ये ब्रिटेन के अंडर में आएगा, तो यहाँ पर जो मूवमेंट होगा वो थोड़ा सा टफ हो जाएगा, ब्रिटेन की परमिशन यहाँ पर लगनी स्टार्ट हो जाएगी। तो अगर आप लोगों से कोई पूछ भी ले कि यहाँ पर जो ब्रिटेन की ओवरसीज टेरिटरी जो है यहाँ पर कौन सी है, तो यहाँ पर जिब्राल्टर का नाम भी आप लोग याद रखिएगा, और जो कि न्यूज में भी है। और किसके साथ में बॉर्डर टच करता है, ये स्पेन के साथ में बॉर्डर टच करता है। इस रीजन को अगर आप लोग अपनी कंट्री कंपेयर में देखना चाहते हैं तो अपनी कंट्री प्यारी यहाँ पर है, और यहाँ से अगर आप लोग आएंगे तो इसको देखेगा अभी स्पेन के पास में आप लोग यहाँ पर ही देखने को मिलेगा जिब्राल्टर वाला रीजन, ठीक है। तो यहाँ पर एग्जैक्टली यहाँ पर ये हो गया जिब्राल्टर, ठीक है। तो यहाँ पर याद रखिएगा जिब्राल्टर हो गया यहाँ पर एग्जैक्ट, और ऊपर आप लोगों को स्पेन देखने को मिल रहा है, ठीक है। एल्बोन जो सी है यहाँ पर ये इसके पास में, अगर थोड़ा सा इसको जूम आउट आप लोग करेंगे तो ये बोल सकते हैं कि जिब्राल्टर जो है यहाँ पर ये मेडिटेरेनियन सी जो है इधर से, और यहाँ पर आप लोग अटलांटिक ओशन देखने को मिल रहा है। तो अटलांटिक ओशन को मेडिटेरेनियन सी के साथ में भी जिब्राल्टर जो है वो टच कराता है, ठीक है। इसी के साथ में यहाँ पर स्पेन के साथ में मोरक्को के बीच में कौन है, वो जिब्राल्टर है। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन भी आप लोगों से मैप के अंदर पूछ लिए जाते हैं। तो यहाँ पर एक वर्ड मैंने यूज किया था शेंगेन जोन, डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से बन जाएगा, ये है क्या, इसको भी समझ लीजिए। शेंगेन एरिया एक ऐसा एरिया है जिसमें यूरोपियन यूनियन की छब्बीस कंट्री आती हैं, और ये बोलती हैं कि अगर इस एरिया का कोई पार्ट बन गया, अगर इस एरिया में कोई एक बार घुस गया तो उसको फिर दूसरे एरिया में जाने के लिए पासपोर्ट की जरूरत नहीं पड़ेगी। यानी कि आप लोगों को जहां भी जाना है तो इन्होंने अबोलिश कर रखा है पासपोर्ट, सारी जगह आप लोग घूम सकते हैं बिना किसी टेंशन के, ठीक है। एक विद यहां पर एक कॉमन वीजा पॉलिसी है, अगर शेंगेन एरिया में आप लोगों को जाना है तो एक कॉमन वीजा ले लीजिए और फिर आप लोग यहां पर टहलते रहिए जहां पर भी आप लोग घूमना है। कोई नहीं पूछेगा आप लोगों से यार आप तो कहां थे, यार आप तो जर्मनी में थे, अरे पोलैंड में पहुंच गए, अरे पोलैंड से फ्रांस में पहुंच गए, अरे फ्रांस से तो यार स्पेन में आ गए। बिल्कुल कोई नहीं पूछने वाला है, क्योंकि आप लोग एक ऐसे एरिया में हैं जहां पर वीजा आप लोगों को कॉमन देखने को मिलेगा और कोई पासपोर्ट नहीं है। तो क्या बोलते हैं इसको, शेंगेन एरिया बोलते हैं, और छब्बीस कंट्री आप लोगों को यहां पर आज के डेट में नजर आएंगी। तो इसके बारे में ये कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन है जो आप लोगों से एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है, तो कंफ्यूजन में मत आइएगा कि कहां से क्वेश्चन आ गया। तो भाई साहब यहां से क्वेश्चन आ गया, न्यूज में तो है पर आप लोगों ने फोकस नहीं दिया था, तो इसलिए किसी भी तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। कर्नाटका गवर्नमेंट के द्वारा अभी अलाउ किया गया कि सोप और जो कमर्शियल स्टेब्लिशमेंट है उसको चौबीस घंटे यानी कि चौबीस आवर खोलने की बात की जा रही है। इससे फायदा क्या होता है? इससे यह फायदा होता है अगर ओनली आठ घंटे अगर दिन में आप लोग काम करते हैं और यहाँ पर तीन टाइम अगर चौबीस की बात करें चौबीस घंटे खुलेगी, तो अगर एक इंसान को जॉब मिल रही है तो अब तीन इंसान को जॉब मिलेगी, यानी कि आठ आठ घंटे की शिफ्ट में यहाँ पर तीन इंसान आ जाएंगे, तो जॉब यहाँ पर लोगों के लिए बढ़ जाएगी। तो इसके चलते आने वाले टाइम में लगभग दो हज़ार चौबीस तक यहाँ पर कर्नाटका सोप एंड जो कमर्शियल स्टेब्लिशमेंट है ये नाइनटीन सिक्सटी वन इसके अंदर चेंज किया गया। तो कर्नाटका से अगर आप लोग बिलोंग करते हैं तो ये और भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। हमारी कंट्री में दिल्ली में भी और इसी के साथ में मुंबई में भी और भी कई जगह ऐसी ऐसी बातें की गई हैं किसको इंप्लीमेंट करना है, पर लेकिन कई सारी टेंशन भी होती है। देखिए खासकर वुमेन के लिए कितनी अच्छी सेफ्टी और सिक्योरिटी हम लोग प्रोवाइड करा रहे हैं, खासकर हमारी कंट्री में कितना सारा ढांचा इस लेवल का है कि हम लोग ये चीजें सही कर सकते हैं, क्योंकि कोई अगर दुर्घटना घटी तो फिर वहां पर तुरंत चीजें अवेलेबल होनी चाहिए, तो वो वाली बात आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो इस तरीके की अगर कोई भी न्यूज आती है तो प्रोज एंड कॉन्स उसके आप लोग बात कर सकते हैं उनके बारे में। कर्नाटका हमारी कंट्री में अगर बात करें तो देख सकते हैं कर्नाटका यहाँ पर है, ये बेसिकली वेस्टर्न घाट की साइड में। तो गोवा टच करता है, महाराष्ट्र टच करता है, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और कर्नाटका। तो जब तक दो हज़ार चौदह तक यहाँ पर तेलंगाना को अलग राज्य नहीं बनाया गया था तब तक इसको पांच राज्य टच करते थे, पर तेलंगाना जैसे अलग राज्य बन गया, अब इसको यहाँ पर छह राज्य टच करते हैं, ठीक है। तो ये कंफ्यूजन में आ जाते हैं कई बार आप लोग, तो कंफ्यूजन में नहीं आना है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो न्यूज है यहाँ पर ये बात की जा रही है इंडिया और अर्जेंटीना के बारे में। तो अर्जेंटीना कहाँ पर है? तो अर्जेंटीना आप लोग देखिए यहाँ पर अर्जेंटीना साउथ अमेरिका के अंदर में। अर्जेंटीना को यहाँ पर जो चिली टच करता है, बोलिविया, परग्वे और उरुग्वे, और ब्राजील भी टच करता है। तो टोटल मिलाकर अर्जेंटीना को यहाँ पर एक हो गया उरुग्वे, एक हो गया परग्वे, एक हो गया बोलिविया, एक हो गया चिली और एक हो गया ब्राजील। तो पांच पांडव टच करते हैं, याद रखना। अटलांटिक ओशन इधर हो गया और इधर हो गया पैसिफिक ओशन। साउथ अमेरिका की बात की जा रही है, न्यूज क्या है उसको देख लेते हैं एक बार। अर्जेंटीना के साथ में अभी हमारी कंट्री के द्वारा मिलकर काम करने की बात की जा रही है लिथियम को लेकर। तो ये क्या है, आप लोगों ने बेसिकली सुना होगा ना, लीथ सॉरी लिथियम जो है बेसिकली जो लिथियम है उसके बारे में सुना होगा। तो लिथियम की जो बैटरी यूज की जाती है, खासकर अगर बात करें आज के डेट में लैपटॉप हो गया, मोबाइल हो गया, या फिर इलेक्ट्रिक व्हीकल में भी इनको यूज करने की बात की जा रही है। तो इससे आप लोग एक अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी इंपॉर्टेंट है लिथियम की बैटरी हमारे लिए। तो अगर हम लोग आज के डेट में क्रूड ऑयल खरीद के लाते हैं ईरान से, सऊदी अरेबिया से, इराक से, इन कंट्री से, तो आगे चलकर हम लोग को लिथियम की जरूरत पड़ेगी। और लिथियम हम लोग कहां कहां से ला सकते हैं? सबसे ज्यादा है यहाँ पर अर्जेंटीना से ला सकते हैं, और फिर यहाँ पर बोलिविया और यहाँ पर जो चिली है इससे ला सकते हैं। तो वर्ल्ड में सबसे ज्यादा जो लिथियम निकलता है वो निकलता है अर्जेंटीना के अंदर में। दूसरे नंबर पर यहाँ पर निकलता है किसके अंदर, लिथियम, और तीसरे नंबर पर यहाँ पर कौन, ये है चिली। सॉरी थोड़ी सी गलती होगी, फिर से सुनिए इसको। सबसे ज्यादा जो यहाँ पर बेसिकली जो निकलता है निकलता है बोलिविया और फिर है चिली, और तीसरे नंबर पर अर्जेंटीना, ठीक है। तो थर्ड लार्जेस्ट जो है वो अर्जेंटीना है, ओके। तो पहले पर बोलिविया, दूसरे पर चिली और तीसरे पर है अर्जेंटीना। तो पहले पर हो गया कौन हो गया, पहले पर हो गया बोलिविया, दूसरे पर हो गया चिली और तीसरे पर हो गया अर्जेंटीना, ठीक है। तो ऐसे याद रख लीजिएगा, बोलिविया हो गया यहाँ पर, चिली हो गया यहाँ पर, और यहाँ पर हो गया ये हो गया अर्जेंटीना। तो एल बन गया है, तो बोलिविया, चिली और अर्जेंटीना। तो लिथियम जो है ऐसे याद रख लीजिएगा आप लोग, ठीक है। अब नहीं भूलोगे मुझे लगता है, और एकदम माइंड में अभी आई ये ट्रिक। <laughs> ऐसा होता है देखिए कई बार तो पढ़ाते पढ़ाते ट्रिक आ जाती है। तो ये यूज किया जाएगा इलेक्ट्रिक व्हीकल की कई बार बात चल रही है, बहुत लार्ज स्केल पर इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाने उनको यूज करना है, तो इसलिए ये और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो बेसिक इन्फॉर्मेशन है, आगे बढ़ते हैं। तो ये क्वेश्चन बन जाए तो सबसे ज्यादा लिथियम कहां पर है, तो ये भी याद रखिएगा। कुछ इंपॉर्टेंट प्यारी प्यारी न्यूज है यहाँ पर बात कर लेते हैं जल्दी जल्दी, छोटी छोटी सी न्यूज है, थोड़ा थोड़ा सा आइडियाज के बारे में आप लोगों को होना चाहिए। सबसे पहले बात की जा रही है लगभग चौदह सौ के करीब माइग्रेटरी जो बर्ड थी वो मरी हुई पाई गई कहां पर, ये पोंग डैम। पोंग डैम कहां पर है आप आप लोगों से कोई पूछे तो पोंग डैम जो है ये ब्यास रिवर के पास में आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है याद रखना इसके बारे में। और ये कहां पर है, कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट हिमाचल प्रदेश की बात की जा रही है, ओके। कई बार कई सारी रिवर आमने सामने रखकर मैच करने के लिए आ जाते हैं। तो जो पोंग डैम है वो कहां पर है, ब्यास रिवर के ऊपर हिमाचल प्रदेश के अंदर में।
एक इंपॉर्टेंट बात, अगर कोई भी ऐसी बर्ड से रिलेटेड अगर बीमारी होती है तो हमारी कंट्री में high security animal disease laboratory कहां पर है? यह भोपाल के अंदर में। कहां पर है? मध्य प्रदेश के अंदर, भोपाल के अंदर में। तो यहां पर चेक करने के लिए भेजा जाता है कि कौन सी बीमारी है, उसके बाद में फिर पता चलता है। तो high security animal disease laboratory कहां पर है? भोपाल के अंदर में है, ठीक है। तो यहाँ पर अभी जो ये कई सारी बर्ड मिली और बाद में पता चला था कि यहाँ पर बर्ड फ्लू बीमारी हो गई है, तो उसके बारे में फिर पता चला, तो इस लेबोरेटरी के द्वारा ये कंफर्मेशन दिया गया। सी फोर्टी जो सिटी है यहाँ पर उसके द्वारा दो हज़ार अट्ठारह में ये यहाँ पर बेसिकली बोला गया था कि दो हज़ार पचास तक का ऑल ओवर वर्ल्ड में लगभग पाँच सौ सत्तर के करीब ऐसी कोस्टल सिटी यानी कि जो कोस्टल एरिया में, यानी कि जो जो किनारों पर जो सिटी रहती है वहां पर जो पानी का लेवल है वो जीरो पॉइंट फाइव पर फाइव मीटर बढ़ जाएगा, ये बोला गया था। और इसकी वजह से लगभग आठ सौ मिलियन के करीब जो लोग हैं वो रिस्क में आ जाएंगे पानी के बढ़ने की वजह से। कभी तूफान आएगा तो कभी वहां पर साइक्लोन, कभी और कोई दिक्कत, और कभी पानी में बढ़ने की वजह से भी दिक्कतें नजर आएगी। इसको समझने के लिए आप लोग यहाँ पर देखते हैं, जैसे मान लीजिए कोस्टल एरिया हो गया यहाँ पर सारा, ठीक है। अगर कल को पानी का लेवल बढ़ता है तो इस सारे रीजन में आप लोग को यहाँ पर ये लोग जो है डूबते हुए नजर आएंगे। इस तरीके से आप लोग अंडरस्टैंड कर सकते हैं। तो इसके चलते जो सी फोर्टी सिटी है इसके बारे में कुछ बातें हैं जो आप लोगों को पता होना चाहिए, उसके बारे में आप लोगों से बात करता हूँ। बड़ी ही प्यारी न्यूज है, क्वेश्चन एग्जाम में बन सकता है आप लोग यहाँ पर। पहले तो सी फोर्टी सिटी जो है याद रखिएगा, ये सी फोर्टी बोलने के लिए है, इसके अंदर सी फोर्टी यानी कि फोर्टी सिटी नहीं है, इसके अंदर कितनी सिटी है आज के में लगभग छियानवे के करीब सिटी है यहाँ पर। हो सकता है अभी कोई चेंज हो गया, प्रेजेंट मैंने जब देखा था तब छियानवे थी इसमें, तो एक बार इसको चेक भी कर लेना आप लोग, क्योंकि जो ये यहाँ पर जब मैंने इसको पढ़ाया था उस टाइम तक यहाँ पर छियानवे थी। अगर यहाँ पर ये थोड़ी सी मैंने लगभग एक डेढ़ महीने पहले की मेरे पास में स्लाइड बनी रखी है, अगर फिलहाल में अभी कोई चेंज आया हो तो आप लोग इसको एक बार चेक कर लेना। चलिए वो तो देख लेंगे, शायद छियानवे है या फिर सत्तानवे है शायद मुझे लग रहा है, ठीक है। तो उसको देख लीजिएगा एक बार, छियानवे है कि सत्तानवे एक बार चेक कर लेना आप लोग इसको। बाकी जो इंपॉर्टेंट है वो जरूर याद रखना कि इंडिया की कितनी सिटी है इसके अंदर। तो हमारी कंट्री की बेंगलुरु है, चेन्नई है, जयपुर है, कोलकाता है, मुंबई है और न्यू दिल्ली है। तो हमारी कंट्री की टोटल मिलाकर छह सिटी है इसके अंदर में, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों से बन सकता है। अभी हमारी कंट्री में जो कोलकाता है उसको ग्रीन मोबिलिटी की कैटेगरी में अवार्ड दिया गया था यहाँ पर, जो सी फोर्टी सिटी के अंदर में, ठीक है। इसको फाउंड किया गया था दो हज़ार पांच में। ये एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, जो मेयर है इसके ये एनी जो हेल्डिगो है यहाँ पर अगर बात करें, जो बिल क्लिंटन है वो फाउंडिंग पार्टनर थे इसके, और हेडक्वार्टर इसका यू के यूनाइटेड किंगडम के अंदर है। मुझे ऐसा लग रहा है शायद सत्तानवे है, ठीक है। बाकी आप लोग एक बार चेक कर लीजिएगा इसको। चेक करने के लिए इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आप लोग जब जाकर देखेंगे तो और भी कई सारी चीजें आप लोग को देखने को मिलेगी। अरविंद केजरीवाल साहब जो है इसकी मीटिंग अटेंड करने के लिए जाने वाले थे, पर लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा परमिशन नहीं दी गई थी इसकी मीटिंग अटेंड करने के लिए, उसकी वजह से भी ये काफी ज्यादा न्यूज में थी, ठीक है। तो आगे भी कई बार क्वेश्चन बन जाते हैं जब सिटी में क्लीन और ग्रीन जो बेसिकली एक इन्वायरमेंट बनाने की बात करते हैं, क्योंकि सिटी वो की वही है, पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है, तो कैसे आप लोग चीजों को कंट्रोल करोगे, तो ये जरूरी है इनके बारे में ध्यान रखना, ठीक है।
तो सी फोर्टी सिटी में शायद सत्तानवे या फिर छियानवे सिटी है, देखना इसको। आगे बात करते हैं वियतनाम के बारे में। वियतनाम हमारी कंट्री से फूड ग्रेन खरीद रहा है, खासकर चावल। वियतनाम वो कंट्री है जो वर्ल्ड में चावल को एक्सपोर्ट करता है, पर लेकिन कोविड नाइनटीन के चलते और वहां पर पानी के चलते, सूखे के चलते ये कंडीशन देखने को मिल गई वियतनाम के अंदर में। तो वियतनाम हमारी कंट्री से अभी यहाँ पर बेसिकली जो यहाँ पर ये चावल जो है इंपोर्ट करता हुआ नजर आया। तो वियतनाम कहां पर है? वियतनाम आप लोग यहाँ पर देखते हैं, अपनी कंट्री के पड़ोस में आप लोग को वियतनाम देखने को मिलेगा। अगर आप लोग मैप में एक बार देखेंगे इसको तो समझ पाएंगे कि एग्जैक्ट लोकेशन कहां पर है वियतनाम की। तो मैं आप लोगों को यहां पर दिखाता हूं, एक मिनट आप लोग यहां पर आइए तो वियतनाम आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ये आप लोग एग्जैक्ट वियतनाम देख सकते हैं, अपनी कंट्री यहां पर है और यहां पर हो गया वियतनाम। ये क्वेश्चन आप लोगों से एग्जाम में पूछे जा चुके हैं इस पर्टिकुलर एरिया के बारे में। थाईलैंड हो गया, लाओस हो गया, कंबोडिया हो गया और वियतनाम हो गया। यहाँ पर आ जाइए, यहाँ पर देखिए ये हो गया थाईलैंड हो गया, लाओस हो गया, कंबोडिया हो गया और वियतनाम हो गया। तो पूछा गया था कौन सी कंट्री यहाँ पर लैंडलॉक कंट्री है जो चारों तरफ से यहाँ पर लैंड से घिरी हुई है। तो यहाँ पर आप लोग देखते हैं यह है लाओस, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछा गया था आप लोगों से। और मेकोंग गंगा जो है वो यहाँ से होकर गुजरती है। वियतनामीज डोंग यहाँ की करेंसी है और यहाँ पर जो हनोई इसकी कैपिटल हो गई और ये एशिया के अंदर एक कंट्री आप लोगों को देखने को मिलेगी, ठीक है। तो काफी इंपॉर्टेंट कंट्री यहाँ पर ये, जो कई बार जो साउथ चाइना सी के अंदर यहाँ पर कई बार ये चाइना के साथ में झड़प होती है, उसकी वजह से भी ये न्यूज में रहती है, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप लोग याद रख सकते हैं। आगे चलते हैं, यहाँ पर कर्नाटका फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के द्वारा जो बैट यानी कि चमगादड़ के कंजर्वेशन की बात की जा रही है, किसके साथ में मिलकर, बैट कंजर्वेशन इंडिया ट्रस्ट के साथ में मिलकर। अभी यहां पर काफी लार्ज स्केल पर जो कोलार लीफ नोज जो नॉइज जो बैट है यहां पर वो एक्सटिंक्ट की कैटेगरी में यहां पर पहुंच रहा है, तो उसको कंजर्व करने की बात की जा रही है। क्रिटिकली इंडेंजर्ड है आई you C N की लिस्ट में अगर बात कीजिए, और पिक्चर आप लोग अगर इसकी देखना चाहते हैं तो यहां पर आप लोग इसकी पिक्चर देखना चाहते हैं तो ऐसी यहां पर इसकी पिक्चर चमगादड़ की। तो नाक जो है इसका बड़ा डिफरेंस है। और यहाँ पर हम लोगों ने जो पहली न्यूज डिस्कस की थी ये बर्ड के बारे में, उससे रिलेटेड यहाँ पर ये पिक्चर आप लोगों के सामने। तो बहुत सारी जो बत्त, जो बहुत सारी जो यहाँ पर इस तरीके की जो चिड़िया होती हैं, बत्तखें होती हैं, जो भी उनको मारा जाता है फिर जब अगर कोई बीमारी फैलने लगती है ताकि इंसानों तक वो बीमारी न पहुंचे। ये खासकर बच्चों से रिलेटेड भी न्यूज़ है यहाँ पर, ये नीचे वाली, तो यहाँ पर आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो हल्का सा आइडिया रखिएगा इसके बारे में। डायरेक्टर जो यहाँ पर डायरेक्टरेट जो ऑफ एजुकेशन जो है उसके द्वारा एक सर्कुलर इशू किया गया कि स्कूल के जो बैग है बच्चों के लिए उनका बेसिकली वेट कितना होना चाहिए, ठीक है। ये रिलीज किसके द्वारा किया गया था? तो National Council of Education Research and Training यानी कि एन सी ई आर टी के द्वारा रिलीज किया गया था, ठीक है। तो बेसिकली क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है किसके द्वारा रिलीज किया गया और किसके द्वारा इशू किया गया। तो रिलीज किया गया था National Council of Education Research and Training के द्वारा, और जो सर्कुलर जो यहाँ पर इशू किया गया ये किया गया डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन के द्वारा कि कितना वेट होना चाहिए। तो यहाँ पर एक से लेकर दो क्लास के जो बच्चे हैं उनके लिए यहाँ पर लगभग डेढ़ से लेकर दो दशमलव दो किलो तक का वेट होना चाहिए। इसी के साथ में तीसरी, चौथी और पांचवी के लिए यानी कि थर्ड, फोर्थ एंड फिफ्थ के लिए यहाँ पर वन पॉइंट सेवन से लेकर टू पॉइंट फाइव तक होना चाहिए। सिक्स्थ और सेवन्थ के लिए यहाँ पर टू से लेकर थ्री तक होना चाहिए। एट्थ क्लास के लिए टू पॉइंट फाइव से लेकर फोर के जी तक होना चाहिए। नाइन्थ और टेंथ के लिए टू पॉइंट फाइव से लेकर फोर पॉइंट फाइव तक होना चाहिए।
इलेवंथ और ट्वेल्थ के लिए यहाँ पर होना चाहिए थ्री पॉइंट फाइव से लेकर फाइव तक होना चाहिए। और इंटरेस्टिंग चीज पता है क्या है? इंटरेस्टिंग चीज उल्टी है, जैसे जैसे क्लास आगे बढ़ती चली जाती है वैसे वैसे बच्चे जो हैं वो किताब ले जाना बंद कर देते हैं। <laughs> यहाँ पर वेट बढ़ाया जा रहा है इनके द्वारा जैसे जैसे क्लास बढ़ रही है, पर होता अपोजिट है, जैसे जैसे क्लास बढ़ती है वेट यहाँ पर कम होता चला जाता है। आपकी इसके बारे में क्या राय है तो आप लोग जरूर बताइएगा, <laughs> ऐसा है कि नहीं है। नेशनल जो मीट्रोलॉजी है, यहाँ पर बात की जा रही है नेशनल जो मीट्रोलॉजी कॉन्क्लेव ट्वेंटी ट्वेंटी वन, तो यहाँ पर ये ऑर्गेनाइज कराया गया Council of Scientific and Industrial Research के द्वारा और नेशनल जो फिजिकल लेबोरेटरी है न्यू दिल्ली में, इनके द्वारा जो बेसिकली सेवेंटी फिफ्थ जो ये अभी जो टाइम में ये बेसिकली एंटर कर रहे हैं, तो उसके चलते यहाँ पर ये चीजें देखने को मिली। बोला जा रहा है जो मेट्रोलॉजी है यहाँ पर ये inclusive growth of the nation के लिए इसको यूज करना चाहिए। और इसके बारे में क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है कि Council of Scientific and Industrial Research के बारे में, तो इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। Council of Scientific Industrial Research जो है ये नाइनटीन फोर्टी टू में इसको स्टेब्लिश किया गया था, Ministry of Science and Technology के अंडर में ही आती है। ये जो रजिस्टर की जाती है ये सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट के अंदर यहाँ पर ये रजिस्टर की जाती है। देखिए एक क्वेश्चन आप लोगों से यहाँ पर कंफ्यूजन में आप लोगों को डाल सकते हैं, पैसा मिलता है इसको Ministry of Science and Technology से, वैसे ये ऑटोनोमस है यानी कि अपने हिसाब से काम करती है, तो पैसा पैसा मिलता है वैसे अपने हिसाब से काम करते हैं। और हमारी कंट्री में जो इसके प्रेसिडेंट है वो है प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया। जैसे ही प्राइम मिनिस्टर बनते हैं तो वो इसकी पोस्ट मिल जाती है, इसको बोलते हैं, आप लोगों ने कई बार सुना होगा कि एक तरीके से ये काम कर लो ये अपने आप मिल जाएगा, ठीक है, जॉब लगा लो शादी अपने आप हो जाएगी, ओके। <laughs> तो इस तरीके से समझ सकते हैं। तो जॉब जो है वो है एक तरीके से मेन काम, पर शादी जो है वो है यहाँ पर एक्स ऑफिसियो, यानी कि एक तरीके से वो तो हो ही जाएगी, फिर जॉब लगा लो तो शादी फ्री में मिल रही है साथ में, जैसे ही जॉब मिल जाती है। तो प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट मिली तो ये एक्स ऑफिसियो इसके बेसिकली चेयरमैन प्रेसिडेंट बन जाएंगे जो Council of Scientific and Industrial Research के। इसी के साथ में वाइस प्रेसिडेंट कौन होते हैं, तो होते हैं Minister of Science and Technology, वो एक्स ऑफिसियो इसके ये बेसिकली वाइस प्रेसिडेंट बन जाते हैं। बाकी यहाँ पर हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली के अंदर में। डायरेक्टर कौन है, डायरेक्टर जनरल, ये आप लोगों को बताना है। तो हमारी कंट्री में काम किस किस फील्ड में करती है, तो ocean science, life science, metallurgy या फिर chemical, mining, petroleum, leather, environment, अलग अलग फील्ड में ये काम करती नजर आती है पर्टिकुलर बॉडी। इसको स्टेब्लिश किया गया था नाइनटीन फोर्टी टू में, यानी कि उन्नीस सौ बयालीस में, तो काफी पुरानी एक एक्सपीरियंस बॉडी आप लोग इसको बोल सकते हैं। दोनों ही न्यूज बड़ी प्यारी है, आप लोगों के एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकती है। पहले जो बात की जा रही है हमारी कंट्री में बात की जा रही है लार्जेस्ट फ्लोटिंग सोलर जो एनर्जी प्रोजेक्ट है वो कहां पर आप लोगों को देखने को मिला, तो ओमकारेश्वर डैम है नर्मदा रिवर के ऊपर। ओमकारेश्वर डैम नर्मदा रिवर के अंदर आप लोगों को यहां पर देखने को मिला। फ्लोटिंग मतलब तैरता हुआ, तो सोलर एनर्जी का प्रोजेक्ट है तैरता हुआ, कहां पर, ओमकारेश्वर डैम है नर्मदा जो रिवर के ऊपर, ओके। यहां पर जो प्रोजेक्ट है ये पावर जनरेट करेगा, यहां पर लगभग बात की जा रही है दो हज़ार बाईस से दो हज़ार तेईस के बीच में पावर जनरेट करना स्टार्ट कर देगा। एस्टिमेशन की जो कॉस्ट है यहाँ पर तीन हज़ार करोड़ रुपए इसके ऊपर खर्च किए जा रहे हैं और फाइनेंशियल जो असिस्टेंस यहाँ पर मिल रहे हैं तो इंटरनेशनल फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन, इसी के साथ में वर्ल्ड बैंक और पावर ग्रिड जो है ये मिलकर काम कर रहे हैं इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के ऊपर।
कुछ और छोटी सी बातें, ओमकारेश्वर डैम बेसिकली कहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा, तो ये देखने को मिलेगा मध्य प्रदेश यानी कि एम पी के ऊपर, एम पी के अंदर। जो नर्मदा रिवर है वो दो राज्य के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, एक तो मध्य प्रदेश और दूसरा गुजरात के लिए। तो अमरकंटक जो है यहाँ पर वो इसका सोर्स भी है, ठीक है, कई बार आप लोगों से पूछ लिया जाता है। और इसको लोकल एरिया में इसको रीवा, आर ई वी ए, तो रीवा रिवर के नाम से भी अगर आप लोगों से कोई पूछे तो ये इसी के नाम से आप लोग इसको बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये जो है बेसिकली जो ड्रेन होती है ये गल्फ ऑफ खंबात जो आप लोगों को देखने को मिलेगा अरेबियन सी के अंदर, तो वहां पर ये गिरती हुई नजर आती है, ठीक है। ठीक है, बोलने से काम नहीं चलेगा, एक बार देख लीजिए यहाँ पर ये एग्जैक्ट देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पर ये जो मैप दिख रहा है आप लोगों को, तो नर्मदा रिवर यहाँ से आप लोग देखिए यहाँ से होते हुए और यहाँ पर आकर गिरती है इस पर्टिकुलर रीजन में, ठीक है। तो यहाँ पर वेस्टर्न कोस्ट की साइड में जाकर गिरती है। तो आप लोग अगर कुछ भी कंफ्यूजन रहता है तो तुरंत उसको देखिए, चीजों को टालिए मत, लंबे समय तक याद रखनी है तो, ठीक है। तो कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे आकर ये गिरेगी, इसको गल्फ ऑफ खंबात बोलते हैं। रन ऑफ कच्छ जो है वो ऊपर वाला रीजन होता है, ठीक है, इसको रन ऑफ कच्छ के नाम से आप लोग जानते हैं। ये भी काफी इंपॉर्टेंट न्यूज है। यहाँ पर इंडिया का फोर्टीथ जो साइंटिफिक एक्सपेडिशन आप लोगों को देखने को मिला अंटार्कटिका की साइड में, यानी कि हमारी कंट्री से चालीसवां जत्था यहाँ पर अभी अंटार्कटिका की साइड में गया, यहाँ पर हमारी कंट्री के जो साइंटिस्ट हैं। और ये स्टार्ट किया गया गोवा से। गोवा से चले यहाँ पर ये लगभग तैंतालीस मेंबर यहाँ पर ये बोर्ड पर थे जो यहाँ पर पहुंचे कहाँ पर, ये बेसिकली अंटार्कटिका पर पहुंचने की बात की जा रही है, ठीक है। तो अंटार्कटिका जो है यहाँ पर ये बेसिकली यहाँ पर हमारे जो मिशन है यहाँ पर स्टार्ट किए गए थे नाइनटीन एटी वन में। तो नाइनटीन एटी वन में सबसे पहले इक्कीस जो साइंटिस्ट है उनका जत्था यहाँ पर पहुंचा था और हमारी कंट्री के कई सारे परमानेंट मिशन है यहाँ पर। आज की डेट में बात करें तो सबसे पहला जो मिशन था यहाँ पर इसका नाम था दक्षिण गंगोत्री। दक्षिण गंगोत्री जो है इसको पच्चीस फरवरी उन्नीस सौ नब्बे में डीकमीशन कर दिया, यानी कि अब ये काम नहीं कर रहा है, इसको ठंडे बस्ते में डाल दिया गया है। दूसरा जो मिशन है यहाँ पर ये है मैत्री और तीसरा है भारती। मैत्री और जो भारती है ये अब भी यहाँ पर काम कर रहे हैं, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों से बन सकता है। इसी के साथ में जो नेशनल जो Centre for Polar and Ocean Research है, जिसको N C P O R आप लोग बोलते हैं, ये मैनेज करता है एंटायर जो इंडिया मिशन है जो अंटार्कटिका के अंदर। तो ये कहां पर लोकेटेड है, तो ये गोवा के अंदर लोकेटेड है, ठीक है। तो ऐसे भी क्वेश्चन आप लोगों से बन जाते हैं अगर मिशन न्यूज में है तो ऐसे भी क्वेश्चन आप लोगों से पूछ लिए जाते हैं। अब अगर आप लोगों को देखना है कि अंटार्कटिका है कहां पे, तो इसके लिए आप लोगों को इसको मैप को पूरा बेसिकली जूम आउट करना पड़ेगा और नीचे अगर आप लोग जाएंगे तो ये आप लोग को अंटार्कटिका देखने को मिलेगा। नीचे हो गया साउथ पोल अंटार्कटिका, ऊपर जाएंगे नॉर्थ पोल पे आप लोग को आर्कटिक ओशन देखने को मिलेगा। तो कंफ्यूज मत होइएगा, साउथ पोल के बारे में बेसिकली यहां पर बात की जा रही है, ठीक है। तो ये हो गया यहां पर अंटार्कटिका वाला रीजन। ओके, आगे बढ़ते हैं। यहां पर जो बात की जा रही है, बात की जा रही है कामरूप के बारे में। तो कामरूप डिस्ट्रिक्ट कहां पर लोकेटेड है यहां पर, ये ये है कहां पर, तो पहले तो क्वेश्चन ये आप लोगों को पता होना चाहिए। तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा आसाम के अंदर, ठीक है। तो कामरूप जो है यहाँ पर ये आप लोगों को देखने को मिलेगा कहां पर, आसाम के अंदर। तो यहाँ पर अभी कामरूप के अंदर यहाँ पर बेसिकली जो दीपोर भील है ये पर्टिकुलर एक रामसर साइट है, तो जिसके अंदर यहाँ पर ये वेटलैंड की जो कैटेगरी में यहाँ पर रामसर साइट देखने को मिलेगी और ओनली रामसर साइट है यहाँ पर ये, ठीक है, जो कि यहाँ पर अभी रिसेंटली इस पर प्रोहिबिट कर दिया गया है फिशिंग के लिए, यानी कि जो मछली पकड़ने का जो कार्यक्रम चलता था वो यहाँ पर रोक दिया गया है। अगर आप लोगों से कोई पूछे हमारी कंट्री में टोटल मिलाकर कितनी रामसर साइट है, तो बयालीस रामसर साइट आप लोगों को देखने को मिलेगी।
आगे आप लोगों को हालांकि इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताऊंगा ही कि लास्ट जो रामसर साइट है वो कौन सी ऐड की गई थी हमारी कंट्री में बयालीसवीं पर, लेकिन तब तक आप लोग ट्राई कीजिए, ठीक है, क्योंकि आगे भी एक न्यूज आएगी उसमें मैं डिस्कस करूंगा इसके बारे में। रामसर साइट के बारे में थोड़ा सा यहीं पर बता देता हूँ क्योंकि बार बार आएगा तो आप लोगों को पता होना चाहिए। रामसर जो है ईरान के अंदर एक जगह है, तो उसके चलते यहाँ पर एक कन्वेंशन हुआ था जिसके नाम पर इसका नाम रामसर कन्वेंशन रख दिया। तो रामसर साइट वेटलैंड जो है यहाँ पर एक तरीके से इनका नाम इसी के नाम पर दिया जाता है, जो कि कन्वेंशन हुआ रामसर यानी कि ईरान के अंदर में, तो उसी के नाम पर इसका नाम रामसर कन्वेंशन रख दिया। और ये नाइनटीन सेवेंटी वन में ईरान के अंदर हुआ, फिर लेकिन नाइनटीन सेवेंटी फाइव में इसको इंप्लीमेंट किया गया। याद करने के लिए मैंने आप लोगों को ट्रिक बताई थी कि आप लोग याद रखिएगा, जब बांग्लादेश के ऊपर वॉर की गई तो नाइनटीन सेवेंटी वन था, ये यहाँ पर तब बनाया गया, और हमारी कंट्री में जब इमरजेंसी लग गई नाइनटीन सेवेंटी फाइव में तब इसको इंप्लीमेंट किया गया। तो उससे रिलेटेड आप लोग इसको याद रख सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन है। तो हमारी कंट्री में टोटल बयालीस रामसर साइट है, लेटेस्ट कौन सी ऐड की गई है ये आप लोग ट्राई कीजिए, फिर वीडियो के अंदर आगे देखने को मिलेगा। नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के द्वारा रिसेंटली अभी बोला गया है कि जीरो मैनुअल जो स्कैवेंजिंग होनी चाहिए, मतलब क्या है बेसिकली जो गटर में लोगों को उतारा जाता है और वहां से जो गंदगी निकलवाई जाती है उनको यूज न करके आप लोग प्रॉपर किट उनको दीजिए और इसी के साथ में यहाँ पर ये मशीन यूज कीजिए ताकि इंसानों की जान न जाए। तो इसके बारे में बात की जा रही है। तो हमारी कंट्री में employ employment of manual scavenging and construction of dry latrine prohibit act था पहले नाइनटीन नाइंटी थ्री में, फिर आगे चलकर इसी के बेस पर हमारी कंट्री में नेशनल कमीशन फॉर सफाई कर्मचारी बनाया गया। तो अगर आप लोगों से कोई पूछे कि नेशनल कमीशन फॉर सफाई कर्मचारी जो है वो कौन से एक्ट में से निकल के लाया गया, तो ये employment of manual scavenging and construction of dry latrine इस एक्ट से निकाल कर लाया गया, ठीक है, इंपॉर्टेंट बात है। प्रोहिबिट ऑफ the जो इंप्लॉयमेंट यहाँ पर यानी कि जॉब नहीं देनी है इस पर्टिकुलर एरिया में, मैनुअल स्कैवेंजिंग के एरिया में, और उनको रिहेबिलेट करना है आप लोगों को जो पर्टिकुलर लोग इस एरिया में काम करते हैं। तो ये दो हज़ार तेरह में यहाँ पर अभी लाया गया। तो यानी कि जो लोग यहाँ पर काम कर रहे हैं उनको कोई प्रॉपर दूसरा काम दीजिए ताकि इनकी जान ना जाए। रोजी रोटी के लिए इंसान क्या क्या कर रहा है यहाँ पर आज के में, तो उसको रोकिए ताकि उसकी जान ना जाए। उसके ऊपर जो फैमिली डिपेंडेंट है वरना वो भी यहाँ पर परेशान में आ जा परेशानी में आ जाते हैं। कोई और ढंग का काम दीजिए या फिर इनको प्रॉपर मशीन दीजिए जिससे साफ किया जा सके, इंसानों को नहीं उतरना पड़े, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट न्यूज है। तीसरी जो यहाँ पर इस जो स्लाइड पर इंपॉर्टेंट न्यूज है, इथोपिया, सूडान और इसी के साथ में इजिप्ट के बारे में बात कर रही है। एक डैम यानी कि बांध है जिसका नाम है यह ग्रेट जो बेसिकली ग्रांड रेनेसा डैम, ठीक है। तो ये कहां पर है? ये नाइल रिवर के ऊपर है और ये कहां पर? इथोपिया के अंदर यहां पर ये बनाया जा रहा है, ठीक है। तो ये हॉर्न ऑफ अफ्रीका की कैटेगरी में आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये नाइल जो है ये लॉन्गेस्ट रिवर है वर्ल्ड की। तो कई सारे कंफ्यूजन आप लोगों के माइंड में होंगे, नाइल कहां पर है, हॉर्न ऑफ अफ्रीका कहां पर है, तो सारे कंफ्यूजन दूर हो जाएंगे इस स्लाइड को देखकर। सबसे पहले आप लोगों से बात करता हूं नाइल रिवर के बारे में। नाइल रिवर जो है ये बेसिकली आप लोगों को देखने को मिलेगी, ये यहां से एक जो इसका पार्ट है वो लेक टना से निकल कर आता है जिसको ब्लू नाइल बोलते हैं, ठीक है। ये कहां पर है? ये है इथोपिया के अंदर, ठीक है। इथोपिया के अंदर जो नाइल रिवर का जो व्हाइट जो बेसिकली जो ब्लू नाइल है तो उसके ऊपर यहाँ पर ग्रांड जो बेसिकली मैंने आप लोगों से बात की ना, ग्रेट इथोपियन रेनेसा डैम, जिसको ग्रांड रेनेसा डैम के नाम से बोलते हैं। तो कहां पर है? इथोपिया के अंदर है। कौन सी लेक पर है यहाँ पर ये, वो बेसिकली कौन सी नदी के किनारे पर है यहाँ पर ये, तो ब्लू नाइल के ऊपर है यहाँ पर ये, ठीक है।
एक है यहाँ पर लेक विक्टोरिया। लेक विक्टोरिया किस पर्टिकुलर कंट्री के बॉर्डर पड़ती है? तो तंजानिया, कीनिया और इसी के साथ में युगांडा। तो तीन कंट्री के जो मिक्सचर बॉर्डर है यहाँ पर, उस पर आप लोगों को देखने को मिलेगा लेक विक्टोरिया। लेक विक्टोरिया से जो निकल कर आता है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं व्हाइट नाइल। तो व्हाइट नाइल और ब्लू नाइल जो है ये आगे चलकर सूडान के अंदर मिल जाती है, खार्तून के अंदर, ठीक है। सूडान भी दो है याद रखना, एक को बोलते हैं सूडान और दूसरे को बोलते हैं साउथ सूडान। दो हज़ार ग्यारह तक ये दोनों एक ही कंट्री थी, पर लेकिन दो हज़ार ग्यारह में इनका डिवीजन हो गया, वो साउथ सूडान बन गया और ये सूडान रह गया। बिल्कुल ऐसे ही जैसे आप लोग बात करते हैं ना, पहले जिसको आज के बांग्लादेश बोलते हैं उसको ईस्ट पाकिस्तान बोलते थे, और जिसको पाकिस्तान बोलते हैं उसको वेस्ट पाकिस्तान बोलते थे, पर आज के डेट में यहाँ पर इसको आप लोग बांग्लादेश और उसको पाकिस्तान बोलने लगे हैं। बिल्कुल ऐसे ही यहाँ पर ये ऊपर वाला सूडान हो गया, नीचे वाला साउथ सूडान हो गया, पहले पूरा का पूरा सूडान था। तो खार्तून जो है यहाँ पर ये जाकर मिलता है और आगे चलकर यहाँ पर ये मेडिटेरेनियन सी में जाकर मिल जाता है। इसी के ऊपर इजिप्ट के अंदर एक डैम है, आसवांग डैम का नाम आप लोगों ने कई बार सुना होगा, तो ये भी याद रख लीजिएगा। तो ये भी नाइल रिवर के ऊपर ही है। तो मिलती कहां पर है? खार्तून के अंदर जाकर मिलती है, और जो डैम न्यूज में है वह इथियोपिया के अंदर, ठीक है। अब बात कर लेते हैं हॉर्न ऑफ अफ्रीका के बारे में। तो हॉर्न ऑफ अफ्रीका जो है यहाँ पर इसके अंदर चार कंट्री है, एक तो है एरिटेरिया, दूसरा है जिबूती और तीसरा है सोमालिया और चौथा है इथियोपिया। ये हॉर्न जो है यहाँ पर जो गेंडे का जो सींग होता है, ठीक है, राइनोस जिसको बोलते हैं आप लोग, उसके सींग की तरीके से यहाँ पर इसका साइज दिखता है, तो उसके बेस पर इसका नाम रखा गया है। तो हॉर्न ऑफ अफ्रीका के अंदर चार कंट्री है, चारों के नाम आप लोगों को पता होने चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर बात की जा रही है, ये बात की जा रही है director general of health and service, जो कि ministry of health and family welfare के अंडर में आता है। और ये मिनिस्ट्री किसके अंडर में आती है? ये हर्षवर्धन साहब के अंडर में आती है। इनके द्वारा अभी एक वेंटिलेटर स्टार्ट किया गया। ये बेसिकली वेंटिलेटर, इसका नाम क्या था? स्वस्थ वायु, यानी कि वायु जो है वो काफी इंपॉर्टेंट है और खासकर कोविड नाइन्टीन के चलते ये वेंटिलेटर काफी ज्यादा न्यूज में भी था। तो यहाँ पर कोविड नाइन्टीन के पेशेंट्स को अगर पैंतीस परसेंट तक की अगर ऑक्सीजन की सप्लाई चाहिए तो ये वेंटिलेटर यहाँ पर प्रोवाइड करा रहा था। डेवलप किसके द्वारा किया गया? तो council of scientific and industrial research, जिसको सी एस I R बोलते हैं, और इसी के साथ में नेशनल एरोस्पेस लेबोरेटरी के द्वारा मिलकर इसको बनाया गया। तो याद रखेगा ये स्वस्थ वायु क्या है, अगर आप लोगों से कोई पूछ ले कि भाई साहब कोई मिसाइल है या फिर कोई ड्रोन का नाम है, नहीं, ये बिल्कुल एक सिंपल सा छोटा सा एक वेंटिलेटर है जो कि मरीजों को ऑक्सीजन प्रोवाइड कराने का काम करता है, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो न्यूज है यहाँ पर हमारी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर साहब नरेंद्र मोदी से रिलेटेड है। यहाँ पर इनके द्वारा परमानेंट कैंपस की बात की गई आई I am जो बेसिकली संबलपुर कहां पर, उड़ीसा के अंदर में। इंपॉर्टेंट ये है कि कहां पर है बेसिकली, यहाँ पर एक जो बेसिकली आप लोगों को देखने को मिलेगा हीराकुंड डैम, ठीक है, तो इसके पास में यहाँ पर ये नजर आता है। ये लार्जेस्ट जो एशिया के लार्जेस्ट इसको आर्टिफिशियल लेक के नाम से भी आप लोग जानते हैं। तो इनडायरेक्ट वे में आप लोगों से डैम नहीं पूछेंगे, आप लोगों से रिवर का भी नाम यहां पर पूछा जा सकता है कि हीराकुंड डैम जो है वो कौन सी रिवर के पार बना हुआ है, या फिर जो संबलपुर जो उड़ीसा के अंदर जो आई I am का जो कैंपस बनाया गया है कहां पर है, तो ये महानदी के किनारे पर आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इस तरीके से भी अगर आप लोगों से कोई क्वेश्चन पूछे तो कंफ्यूजन में आप लोगों को नहीं आना है। तो यानी कि महानदी के बारे में भी अगर आप लोगों से कोई बात करें कि महानदी जो है वो कौन कौन से राज्य के लिए इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, तो खासकर छत्तीसगढ़ और उड़ीसा दो राज्य का नाम आप लोग जरूर याद रखिएगा, जिसके लिए काफी इंपॉर्टेंट ये रिवर मानी जाती है। ओके, नेक्स्ट यहां पर बात की जा रही है यह एशियन वाटर बर्ड सेंसस के बारे में। तो क्वेश्चन पहले तो ये पूछ जाएगा कि एशियन वाटर बर्ड जो सेंसस है यहां पर ये, ठीक है, अभी यहां पर अगर इसके बारे में बात की जाए तो कहां पर और किसके द्वारा यहां पर ये बेसिकली ये अभी सामने निकल कर आया, तो आंध्र प्रदेश में यहां पर इसको प्रस्तुत किया गया। किसके अंडर यहां पर ये बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी के द्वारा, ठीक है। तो इसके द्वारा यहां पर इसको प्रस्तुत किया गया। तो इसमें यहां पर जो बेसिकली फोकस किया जा रहा है, मैंने बोला था ना आप लोगों की आगे चलकर आप लोगों से रामसर साइट के बारे में बात करूंगा फिर से, तो आप लोगों का आंसर आ रहा है इस, इस पर्टिकुलर इसी न्यूज के अंदर में। तो यहाँ पर इंडिया वाइल्ड लाइफ रिसर्च के बारे में बात की जाती है, इसी के साथ में प्रमोट किया जाता है कि कंजर्वेशन किया जा सके। तो अस्सी तिरासी में यहाँ पर बनाया गया था, जब से यहाँ पर ये काम कर रहे हैं। हमारी कंट्री में जो रामसर साइट है टोटल मिलाकर बयालीस है, और अभी जो नई है यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि लद्दाख अभी नई यूनियन टेरिटरी बनी है और न्यूज में भी रहती है। तो याद रखिएगा सोकार जो वेटलैंड है यहाँ पर टी जो है साइलेंट है, एस ओ बोलते हैं इसको, वैसे टी एस ओ बोल सकते हैं आप लोग, ठीक है, टोसो, ठीक है, टी सो या फिर जो भी बोलिए आप लोग, वैसे सो बोलते हैं इसको। तो सोकार जो वेटलैंड कॉम्प्लेक्स है लद्दाख के अंदर है, तो ये याद रखिएगा जो कि बयालीसवीं रामसर साइट है यहाँ पर ये, ओके, तो कंफ्यूज नहीं होना है। आगे यहां पर बात करते हैं, ये जो बात की जा रही है प्रवासी भारतीय दिवस के बारे में बात की जा रही है। तो प्रवासी भारतीय दिवस, सबसे बड़े प्रवासी हमारी कंट्री के कौन थे, क्वेश्चन पूछा जाए आप लोगों से, तो ये हिस्ट्री में भी क्वेश्चन आप लोगों से बनता है। नौ जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह में साउथ अफ्रीका से हमारी कंट्री में जो हमारी कंट्री में जो महात्मा गांधी जी के पैर रखे गए, तो वो रखे गए मुंबई के अंदर। तो मुंबई के अंदर नौ जनवरी को वो पहुंचे, तो उन्हीं के नाम पर यहाँ पर प्रवासी भारतीय दिवस बनाया जाता है। तो यहाँ पर सिक्सटीन्थ प्रवासी भारतीय दिवस जो कन्वेंशन है उसकी जो आप लोगों से बात करें थीम के बारे में, तो क्या है, कंट्रीब्यूटिंग टू आत्मनिर्भर भारत। तो आत्मनिर्भर भारत में कंट्रीब्यूशन की बात की जा रही है, जो अब की बार की थीम है, यानी कि दो हज़ार इक्कीस की जो थीम है ना यहाँ पर जनवरी की, तो ये याद है रखिएगा। और आत्मनिर्भर भारत तो आप लोगों को पता है कितना ज्यादा न्यूज में है, तो आप लोगों से क्वेश्चन बन सकता है। तो प्रवासी भारतीय दिवस महात्मा गांधी जी से रिलेटेड है। इंडिया के द्वारा अभी रिसेंटली एम्बुलेंस सर्विस जो है वो किस कंट्री के लिए फंडेड की गई, तो श्रीलंका के लिए हम लोगों ने एम्बुलेंस सर्विस प्रोवाइड कराई जो कोविड नाइनटीन की बीमारी से जूझ रहे थे। और इंडिया का ये सेकंड लार्जेस्ट ग्रांट प्रोजेक्ट था। ऑलरेडी यहाँ पर हम लोग लगभग साठ हजार के करीब घर हम लोगों के द्वारा बनाए गए, चार सौ मिलियन यू एस डी डॉलर का ग्रांट देकर। ग्रांट का मतलब क्या होता है, पैसा हम लोग को वापस नहीं मिलेगा, दे दिया तो दे दिया, एक तरीके से बोलते हैं दान कर दिया, ठीक है। तो ग्रांट का मतलब होता है एक तरीके से दान कर देना, पैसा रिटर्न नहीं आएगा, क्रेडिट जो दिया जाता है वो रिटर्न आता है, ओके। तो श्रीलंका में हम लोगों ने यहाँ पर अभी ये दान किया, क्योंकि यहाँ पर बेसिकली हमारी कंट्री के जो लोग हैं वहां पर काफी लार्ज स्केल पर रहते हैं, जिनको आप लोगों ने देखा भी होगा कि तमिलियन कम्युनिटी जो कई बार न्यूज में रहती है। श्रीलंका में काफी एक बड़ी हिस्ट्री है उसके बारे में, और काफी बुरी हिस्ट्री भी आप लोग बोल सकते हैं उनके साथ में, जो उनके साथ में मार काट की गई आज के डेट में। बहुत सारे लोग जो हैं उनके घर में आज के डेट में पर्टिकुलर इंसान नहीं है, औरतें औरतें बची हैं, बहुत सारे लोगों का पता नहीं है कहाँ पर है आज के डेट में। तो ये इसलिए हमारी कंट्री की जो गवर्नमेंट है वो यहाँ पर हेल्प करती है घर वर बनाने में, श्रीलंका की गवर्नमेंट इनके ऊपर ज्यादा फोकस नहीं देती है, ठीक है। आगे चलते हैं, यहाँ पर बात की जा रही है ministry of education, ministry of women and child development, ministry of textile, ministry of commerce and industry, ministry of micro small and medium enterprise, ministry of information and broadcasting, all India council of technical education, ये सारी मिल गई एक जगह आकर। तो सबकी मिली सबकी मिलीजुली भगत यहाँ पर जो देखने को मिली, उसके साथ मिलकर इन्होंने टॉयकाथॉन ट्वेंटी ट्वेंटी वन स्टार्ट किया। ये सब और सारा मुद्दा पता है किसके लिए इतनी सारी मिनिस्ट्री एक साथ क्यों आ गई? ये चाइना को मात देने के लिए, क्योंकि चाइना के खिलौने हमारी कंट्री में इतने लार्ज स्केल पर यूज किया जाता है जिसकी कुछ हद नहीं है। तो अगर कल को हम लोग अपनी कंट्री में इनोवेशन को यूज करके जैसे तैसे जो भी करें उसको यूज करके अपनी खुद की कंट्री में अगर टॉय यानी कि हम लोग खिलौने बनाने स्टार्ट कर दें तो दूसरी कंट्री पर डिपेंडेंसी हमारी खत्म हो जाएगी, पहली बात। दूसरी बात यह, अपनी कंट्री बनाएंगे तो लोगों को जॉब मिलेगी। और तीसरी बात यहाँ पर यह, आज की डेट में हम लोग अपनी कंट्री खिलौने अपनी कल्चर के साथ में कनेक्ट कर कर बना सकते हैं, जिसे एजुकेशन के पॉइंट ऑफ से भी हम लोग उनको यूज कर सकते हैं। तो टॉयकाथॉन पोर्टल भी यहां पर बनाया गया और टॉयकाथॉन ट्वेंटी ट्वेंटी वन ये याद रखेगा। नॉर्मली जो बात की जा रही है तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन इसमें बहुत बड़ा रोल प्ले कर रही है, ओके। ताकि यहाँ पर इसी के चलते नेशनल एजुकेशन के अंदर भी यहाँ पर प्लान रखा गया कि टॉय को किस तरीके से यूज किया जाता है जब छोटे छोटे बच्चे होते हैं उनको पढ़ाने के लिए, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट बात है। हेल्थ के बारे में एक छोटी सी न्यूज है यहाँ पर। अब ये बोला गया कि जो एयर क्वालिटी है उसके चलते इतनी ज्यादा प्रॉब्लम देखने को मिल रही है कि इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश के अंदर जो प्रेग्नेंट वुमेन है तो उनकी प्रेगनेंसी पर भी बादल मंडरा रहे हैं, उनकी प्रेगनेंसी भी लॉस देखने को मिल रही है पॉल्यूशन की वजह से। इतना ह्यूज पॉल्यूशन यहाँ पर पार्टिकुलेट मैटर जो है वो होते हैं जिसकी वजह से प्रेगनेंसी भी कंटेन नहीं कर पाती है कई सारी महिलाएं इस पॉल्यूशन की वजह से। तो ये भी एक काफी खतरनाक न्यूज आप लोग बोल सकते हैं। क्या है एयर पॉल्यूशन का इंपैक्ट, तो इसको भी आप लोग आंसर राइटिंग में कहीं पर यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट यहां पर जो बात की जा रही है कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज आप लोगों के सामने यहां पर देखने को मिलेगी। Trade policy review, trade policy review यानी कि ट्रेड के बारे में बात करिए तो कौन करेगा यहां पर रिव्यू, तो कोई बड़ी ऑर्गेनाइजेशन करेगी, तो वो बड़ी ऑर्गेनाइजेशन क्या है जो सबको देख रही है वो करेगा काम। तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ट्रेड पॉलिसी रिव्यू किया जाता है। तो हमारी कंट्री का भी सेवंथ ट्रेड पॉलिसी रिव्यू किया गया, किसके द्वारा, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। तो पूछेगी किसके द्वारा किया जाता है, तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा किया जाता है। तो जो जनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर अगर आप लोग बात करिए वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन ये स्टेब्लिश है। इसका एम ये रहता है कि कैसे आप लोग आज के डेट में जो रूल और रेगुलेशन बना रखे हैं वो सारे ढंग से फॉलो किए जाएं। तो लास्ट जो हमारा पॉलिसी रिव्यू होता है वो दो हज़ार पंद्रह में होता और ये कभी देखने को मिला। ऑल मेंबर जो सब्जेक्ट टू यहाँ पर रिव्यू था, जो ट्रेड पॉलिसी रिव्यू मैकेनिज्म का पार्ट है, यानी कि सबका रिव्यू होता रहता है कि क्या क्या चीजें आप लोग फॉलो कर रहे हैं, जो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा रूल रेगुलेशन बना रखे हैं क्या वो फॉलो कर रहे हैं या फिर नहीं फॉलो कर रहे हैं। तो ये वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का सारा काम आप लोगों को देखने को मिलेगा। नाइनटीन नाइंटी फाइव में ये वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई थी, ठीक है। इससे पहले अच्छा आप लोगों के लिए बड़ा ही प्यारा सा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जाता है, कई बार कई सारे बच्चे से कंफ्यूजन में भी आ जाते हैं कि जो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है, जो आज के डेट में इसको आप लोग डब्ल्यू टी ओ के नाम से जानते हैं, डब्ल्यू टी ओ से पहले यहाँ पर क्या था जिसके बाद में चलकर आप लोग आज के डेट में तो इसको बोलते हैं ना कि डब्ल्यू टी ओ बना दिया कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन बना दिया। इससे पहले क्या था उसको बोलते थे जी ए टी टी, ठीक है। तो ये था जब नाइनटीन फोर्टी एट में इसको एस्टेब्लिश किया गया। तो कई बार क्वेश्चन आ चुका है एग्जाम में, अगर आप लोगों को देखेगा कि जी ए टी टी जो है इसकी फुल फॉर्म आप लोगों को पता होनी चाहिए। तो यहाँ पर ये जी ए टी टी इसको क्या बोलते हैं, जनरल एग्रीमेंट ऑन जो टैरिफ एंड ट्रेड, ठीक है, स्टेब्लिश किया गया था नाइनटीन फोर्टी एट में। इसके बाद में यहाँ पर जो मार्केट एग्रीमेंट आया यहाँ पर नाइनटीन नाइंटी फोर में, और उसके बेस पर वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पर बनाया गया, जो जनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर इसका हेडक्वार्टर है आज की डेट में, ठीक है।
एक और इंटरेस्टिंग चीज है यहाँ पर ये, इसके बारे में अभी रिसेंटली एक महिला को यहाँ पर इसका हेड बनाया गया है, तो ये आप लोगों से पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये महिला जो है ये आप लोगों से कई बार आप लोगों ने इनके बारे में सुना भी होगा कि नई डायरेक्टर जनरल और पहली डायरेक्टर जनरल जो बनी है तो नाइजीरियन अमेरिकन एक इकोनॉमिस्ट है जिनको अभी रिसेंटली यहाँ पर इस पोस्ट पर बैठाया गया है, ठीक है। हालांकि ये जो न्यूज़ है ये आप लोगों को थोड़ी सी अगले महीने यानी कि जो मा, जो मार्च के महीने का जब फाइनल जो आएगा उसमें आप लोगों को डिस्कस करने को मिलती है, ठीक है। तो ये मार्च वाली बेसिकली महीने की न्यूज़ है, तो यहाँ पर इनका नाम आप लोग याद रखते हैं। मैंने आप लोगों को बताया था कि एन ओ आई के नाम से याद रखिएगा, तो इनको यहाँ पर नंकोजी ओकोंजो इवेला के नाम से जानते हैं। बड़ा ही अटपटा सा नाम है, सर्च कीजिएगा एक बार जाकर और इनका एक बार चेहरा भी देख लीजिएगा, जिससे कि आप लोग थोड़ा सा उन्हें चेहरे से अगर एक बार इंसान को कोई भी न्यूज में रहता है ना, एक बार सर्च करके उसका फेस देख लिया कीजिए, तो जब आप लोग एग्जाम में बैठेंगे तो आप लोगों को फेस से भी रिकॉग्नाइज करके कई बार क्वेश्चन का आंसर दे देते हैं। कोई भी पर्टिकुलर पर्सन जिसका नाम पहली बार सुना है, एक बार जाकर गूगल में सर्च जरूर कीजिए, उसका फेस जरूर देखें, ताकि एग्जाम में आप लोग फेस से कोरिलेट कर सके। क्योंकि जब आप लोग सारे सेंसेस जो आप लोग आप लोग सारे जो अपने सेंस यूज करते हैं सारे आप लोग, तो उससे लंबे समय तक आप लोग चीजों को याद रख पाते हैं, ठीक है। तो ये देखिएगा वर्ल्ड फूड जो डे है यहाँ पर ये ये every year sixteen of October को सेलिब्रेट किया जाता है। ये यहाँ पर इसकी जो एनिवर्सरी है ये नाइनटीन फोर्टी फाइव में यहाँ बेसिकली यहाँ पर ये आप लोगों को देखने को मिला था। और हमारी कंट्री में अभी यहाँ पर जब पिछहत्तर साल इसको पूरे हो गए तो इसको पिछहत्तर रुपए के डिनोमिनेशन का एक पिछहत्तर एनिवर्सरी पर हम लोगों के यहाँ पर सोलह अक्टूबर को ये कमेमोरेटिव ये कॉइन बनाया गया वर्ल्ड फूड ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड, ठीक है। तो ये फिर से न्यूज में आया वर्ल्ड फूड ऑर्गेनाइजेशन ये खाने की वजह से, तो मुझे लगा कि इसकी बेसिक इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को बता देता हूं। तो इस तरीके से देखिए ये ऐसे ऐसे स्टेटिक चीज भी आप लोगों के एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाएगा कि किसके लिए हम लोगों ने लॉन्च किया था। तो ये अक्टूबर की न्यूज आ गई आप लोगों के इनडायरेक्ट वे में सामने, और अक्टूबर की जब कवर होगी तो उसमें आप लोगों की चीजें देखने को मिल ही जाएगी जब अक्टूबर वाले पार्ट पे आप लोग आएंगे। तो इस तरीके से आप लोग कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए माइंड में, ठीक है। आगे चलते हैं, यहाँ पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा भी अनाउंस किया गया ऑपरेशनल करने के लिए payment in payment infrastructure development fund. तो अगर आप लोगों से कोई पूछे कि पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड जो है वो किसके द्वारा ऑपरेशनल किया गया, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा ऑपरेशनल किया गया। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया क्या है, हमारी कंट्री का एक सेंट्रल बैंक है, तो इसके द्वारा ये काम किया जा रहा है। ये जो स्लाइड है ये इंपॉर्टेंट स्लाइड आप लोगों को देखने को मिलेगी, ये इंपॉर्टेंट न्यूज है, थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा। नेशनल रोड सेफ्टी वीक हमारी कंट्री में सेलिब्रेट किया जाता था पहले, यानी कि एक सप्ताह, यानी कि रोड सेफ्टी के बारे में बात करें तो एक सप्ताह होता था पूरा। तो ग्यारह जनवरी से लेकर यहाँ पर सत्रह जनवरी तक ये सेलिब्रेट किया जाता था। दो हज़ार इक्कीस में भी कुछ कुछ ऐसी बात की गई, पर लेकिन जब लगा कि यार हमारी कंट्री में हर साल जो है वो लगभग डेढ़ लाख के करीब लोगों की जान जाती है, ओनली किसकी वजह से, ये ओनली इसकी वजह से, एक रोड एक्सीडेंट की वजह से लगभग साढ़े चार से करीब पांच लाख के करीब जो लोग हैं उनको इंजर होते हैं इसी की वजह से, रोड एक्सीडेंट की वजह से। तो एक हफ्ता इसके लिए अच्छा नहीं रहेगा, इसके लिए एक हफ्ता नहीं पूरा हम लोग एक वीक सेलिब्रेट करेंगे, ठीक, वो सॉरी एक महीना सेलिब्रेट करेंगे। तो फिर इसको एक महीने के लिए यहाँ पर बेसिकली आगे बढ़ाया गया, उसके बारे में आप लोग आप लोगों से आगे बात करूंगा। फिलहाल बात करते हैं कि ग्यारह जनवरी से लेकर सत्रह जनवरी तक देखने को मिलता है नेशनल रोड सेफ्टी वीक। तो इसकी थीम है safety yourself to save your family, क्योंकि अगर आप लोग सेफ रहेंगे तो आप लोगों की फैमिली भी यहाँ पर सेफ रहेगी। क्योंकि कहीं ना कहीं आप लोग देखिए बहुत सारे जो लोग हैं जिनकी जान जाती है वो यहाँ पर अट्ठारह से लेके जो बेसिकली सत्तर साल के बीच में देखने को मिलेंगे, और ये वो लोग हैं जो कहीं ना कहीं कमाने वाले हैं घर के, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर इनके बारे में ध्यान रखना है, ओके।
मंथ के बारे में आप लोगों से आगे बात करूंगा। अभी यहाँ पर बात करते हैं यूनियन जल शक्ति मिनिस्ट्री के बारे में, जो कि गजेंद्र सिंह शेखावत साहब के अंडर में आती है। तो इनके द्वारा बात की जा रही है एक प्रोजेक्ट के बारे में जिसको बोलते हैं केन बेतवा प्रोजेक्ट। तो आप लोगों से पूछे कि केन रिवर कहाँ की है और बेतवा रिवर कहाँ की है, तो केन रिवर की है मध्य प्रदेश की और बेतवा रिवर है उत्तर प्रदेश की। इन दोनों को मिलाकर एक ज्वाइंट प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है। इंटरलिंक रिवर नहीं बोलते हैं, रिवर को इंटरलिंक वाला प्रोजेक्ट है यहाँ पर ये। और मेंस में भी UPSC में आप लोगों से रिवर इंटरलिंकिंग के ऊपर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो बुंदेलखंड रीजन जो कि दोनों कंट्री के दोनों राज्य के अंदर आते हैं, तो इसको यहाँ पर ये जो ड्रोथ प्रोन यानी काफी सूखा रहता है, तो इसमें पानी पहुंचाएंगे यहाँ पर। तो दोनों राज्य के अंदर बुंदेलखंड वाला रीजन उसको पानी पहुंचाया जाएगा केन और बेतवा को मिलाकर। तो केन और बेतवा अगर आप लोग देखिए तो यहाँ पर आप लोग देखते हैं इस पर्टिकुलर में ये यहाँ पर जो लिंक बनाया जा रहा है तो ये है बेतवा रिवर, ठीक है। और यहाँ पर आप लोग देखिए ये होगा केन रिवर। तो केन और बेतवा के बीच में ये लिंक बनाया जा रहा है ताकि जो बुंदेलखंड वाला रीजन है उसमें पानी पहुंचाया जा सके, ठीक है। तो ये इसके बारे में एक छोटी सी पॉइंट है जो आप लोग याद रखिएगा, ओके। आगे चलते हैं, यहाँ पर जो बात की जा रही है नेशनल यूथ जो युवा दिवस है ये किस दिन सेलिब्रेट किया जाता है, तो आप लोगों को पता है ये किससे रिलेटेड है, तो स्वामी विवेकानंद साहब से रिलेटेड है और बारह जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। और अब की बार की जो थीम है ये बात की जा रही है चैनलाइजिंग यूथ, यानी कि यूथ को एक सही डायरेक्शन देना, power of the nation building, क्योंकि यूथ जो है वो कंट्री की नेशन बिल्डिंग का काम करते हैं, यानी कि देश को बिल्टअप करने का काम जो करते हैं वो यूथ करते हैं। तो इसलिए आप लोगों को इसकी जो पावर है वो चैनलाइज करनी चाहिए आप लोगों को, तो काफी इंपॉर्टेंट है, थीम जरूर याद रखिएगा, ठीक है, जो यूथ पावर से रिलेटेड बात की जा रही है। अरुणाचल प्रदेश जो है हमारी कंट्री में एक नॉर्थ ईस्टर्न राज्य है, तो यहाँ पर अभी वेनेडियम वेनेडियम का जो एटॉमिक नंबर होता है ट्वेंटी थ्री, तो वेनेडियम देखने को मिला जिसका लार्जेस्ट जो डिपॉजिट है वर्ल्ड में वो कहां पर है, वो चाइना के अंदर है। सबसे ज्यादा वेनेडियम कहां पर पाया जाता है, चाइना के अंदर पाया जाता है। दूसरे नंबर पर रसिया और तीसरे नंबर पर साउथ अफ्रीका। और हमारी कंट्री में भी सबसे ज्यादा अभी काफी लंबे समय से अगर आप लोग बात करिए तो वेनेडियम जो है लाइकली टू यहाँ पर जो प्राइम जो प्रोड्यूसर है वो अरुणाचल प्रदेश बन रहा है हमारी कंट्री में। चाइना जो है वर्ल्ड में लगभग आप लोग देखिए पिछहत्तर प्रतिशत प्रोड्यूस करता है और लगभग चवालीस प्रतिशत अपने आप ही खा जाता है, यानी कि अपने आप ही बनाया रोटी और अपने आप ही खा गया, तो वो वाली कैटेगरी में है चाइना, दूसरों के बारे में नहीं, अपने आप ही सारा यूज कर लेता है, तो ये चाइना की कैटेगरी है, ठीक है। आ, तो आम इंसान आप लोगों को इस कैटेगरी में देखने को मिलेगा, ये है चाइना की कैटेगरी, ठीक है। आगे चलते हैं यहाँ पर नेक्स्ट, यहाँ पर जो बात की जा रही है ये मिनिस्ट्री ऑफ पावर के बारे में बात की जा रही है। तो ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी उसके द्वारा ऑर्गेनाइज कराया गया तीसवां नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन अवार्ड, ठीक है। तो ये किसके द्वारा कराया गया, ये ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी यानी कि जिसको बीईई आप लोग बोलते हैं, तो इसके द्वारा ऑर्गेनाइज कराया गया। एनर्जी कंजर्वेशन जो स्टैंडर्ड है यहाँ पर ये, जिसके चलते इसको इंप्लीमेंट किया जाएगा दो हज़ार इक्कीस से। तो हमारी कंट्री में जो बीई है यहाँ पर इसके द्वारा जो डेवलप किया गया तो बेसिकली सिस्टम जो है तो ये मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम जो एक पोर्टल है नेमली जिसका नाम रखा गया साथी, ठीक है। तो साथी क्या है, state wise action on annual target जो basically headway on the energy efficiency, यानी कि आप लोगों को बेसिकली एनर्जी एफिशिएंसी के बारे में बात करनी है। और एनर्जी एफिशिएंसी क्या होती है, अगर आप लोग घर से बाहर जा रहे हैं तो आप लोग अपने घर में सारी जो लाइट वगैरह है, जो टीवी वगैरह है, जो एसी फ्रिज वगैरह, ये सारी चीज़, फ्रिज तो नहीं खैर एसी वगैरह <laughs> आप लोग बंद करके वहां से निकलिए। तो ये एनर्जी का इफेक्टिवली यूटिलाइजेशन आप लोग बोल सकते हैं। तो इस तरीके से एनर्जी को फुल यूटिलाइजेशन करने की बात की जा रही है। तो ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी ही नाम इसका इसलिए रखा गया है। जो बोलते नहीं कि स्टार मार्क का प्रोडक्ट खरीद के लाना, कि फ्रिज कौन सा लाना है जिसमें पांच स्टार लगे हों, ठीक है, तो उससे क्या होगा कि वो एनर्जी कम कंज्यूम करेगा। एसी कौन सा लाना है जिसपे चार या पांच स्टार बने हो, तो इस तरीके से समझ सकते हैं। Okay, Reserve Bank of India के द्वारा यहां पर सेटअप किया गया था एक एडवाइजरी काउंसिल। तो फॉर्मर जो डिप्टी गवर्नर थे जिनका नाम है एस विश्वनाथन, ठीक है, तो इनकी अध्यक्षता में यहां पर बनाया गया एज इसको चेयरपर्सन और फुल टाइम जो बेसिकली यहां पर डायरेक्टर की बात की जा रही है। तो दो पर्सन के नाम याद रखिएगा, एक तो है एस विश्वनाथन फॉर्मर जो डिप्टी गवर्नर है, इनको अपॉइंट किया गया चेयरपर्सन ऑफ ए ए सी का, ठीक है। दूसरे जो यहाँ पर है, यहाँ पर जो है जिनका नाम है रवि नारायण मिश्रा, यहाँ पर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बनाए गए, जो कि एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर थे आरबीआई के, इनको अपॉइंट किया गया यहाँ पर जो डायरेक्टर ऑफ सी ओ एस यानी कि कॉलेज ऑफ सुपरवाइजर, ठीक है। तो ये यहाँ पर इनके इसके लिए अपॉइंट किया गया ताकि Banking सिस्टम के अंदर जो गड़बड़ी हो रही है उसको और अच्छे से ओवरव्यू किया जा सके और सिस्टम को और ज्यादा सुधारा जा सके। कई सारे बैंक के अंदर आप लोगों को एन पी ए यानी कि नॉन परफॉर्मिंग एसेट देखने को मिलता है। कई सारे बैंक जैसे कि यस बैंक जैसे कई सारे बैंक आप लोगों को डूबते हुए नजर आ रहे हैं, तो कैसे उनको मेंटेन करना है तो उसके बारे में बात की जाती है। तो उससे रिलेटेड है यहाँ पर ये, जो कि एक इंपॉर्टेंट न्यूज बन सकती है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट न्यूज है यहाँ पर सेकंड एडिशन की बात की जा रही है। ये सेकंड एडिशन आप लोगों को देखने को मिल रहा है कोस्टल डिफेंस एक्सरसाइज का, जिसका नाम है सी विजिल। विजिलेंस कमिश्नर का नाम आप लोगों ने सुना होगा, इसका मतलब होता है कि देख रेख करना, कोई गड़बड़ी ना हो जाए कहीं। तो दो हज़ार इक्कीस में इसका सेकंड एडिशन है, पहला एडिशन जो था इसका दो हज़ार उन्नीस में था, यानी कि दो हज़ार उन्नीस में इसको स्टार्ट किया गया। तो जब इसको स्टार्ट किया गया तो ये माना जाता है कि हमारी कंट्री में लगभग जो एंटायर कोस्टल लाइन है, यानी कि लगभग सात हज़ार छह सौ सोलह किलोमीटर की कोस्टल लाइन है, जिसमें आप लोगों को नौ राज्य देखने को मिलते हैं, ठीक है। ये जो नौ राज्य हैं अगर आप लोग मैप में देखना चाहते हैं तो यहाँ पर देखते हैं गुजरात हो गया यहाँ पर, इसके साथ में यहाँ पर महाराष्ट्र हो गया, गोवा हो गया, कर्नाटका हो गया और केरला हो गया, ठीक है। इसी के साथ में तमिलनाडु हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, उड़ीसा हो गया और वेस्ट बंगाल हो गया। तो नौ राज्य कोस्टल एरिया हैं जिनको यहाँ पर अच्छे से सही डायरेक्शन में प्रोटेक्ट करने की कोशिश की जाती है। और इकोनॉमिक जो एक्सक्लूसिव जोन है उसके ऊपर भी फोकस दिया जाता है। इकोनॉमिक एक्सक्लूसिव जोन क्या होता है, तो यूनाइटेड नेशन का जो कन्वेंशन है लॉज ऑन सी, जैसे आप लोग देखते हैं ना कि सी के अंदर अगर आप लोग जाएंगे, जैसे मान लीजिए हमारी कंट्री की बाउंड्री होगी, तो दो आप लोग जाएंगे तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा जो टेरिटोरियल वाटर है ट्वेल्व जो यहाँ पर न्यूटिकल माइल तक हम लोग टेरिटोरियल वाटर बोला जाता है। इसी के साथ में कॉन्टिग्यूअस जो कॉन्टिग्यूअस जोन है यहाँ पर ये ये फिर आगे जो चौबीस न्यूटिकल माइल तक देखने को मिलेगा। और एक्सक्लूसिव जो जोन है किसी कंट्री का ये दो सौ न्यूटिकल माइल तक आना है, तो इसको यहाँ पर एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के नाम से आप लोग जानते हैं, ठीक है। ये टेरिटोरियल सी का नाम इसको दिया जाता है। तो एक्सक्लूसिव जो जोन होता है यहाँ पर ये ये बेसिकली प्रिस्क्राइब किया जाता है नाइनटीन एटी टू में जब यूनाइटेड नेशन का convention on the law of seas यानी कि जो सी से रिलेटेड जो कन्वेंशन आए थे उसके बारे में बात करते हैं। तो स्पेसिफिक एरिया में यहाँ पर कैसे काम कर सकते हैं, क्या क्या एक्सप्लोर कर सकते हैं, क्या क्या आप लोग मछली पकड़ सकते हैं, मछली पालन कर सकते हैं, जब वाटर या फिर विंड के अंदर कोई प्रोजेक्ट आप लोग लगा सकते हैं, तो ये इसके बेस पर यहाँ पर डिवीजन आप लोगों को देखने को मिलता है। पर चाइना जो है साउथ चाइना सी में इसको मानता ही नहीं है, इसलिए चाइना के साथ में सबकी आप लोगों को झड़प नजर आती रहती है, ठीक है। तो हमारी कंट्री में इसको भी प्रोटेक्ट करने की कोशिश की जाती है किसके द्वारा, सी विजिल एक्सरसाइज के द्वारा, ठीक है। तो ये यहाँ पर इकोनॉमिक जो यहाँ पर एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है तो दो सौ न्यूटिकल माइल्स तक यहाँ पर ये एक्सटेंड रहता है, ठीक है।
तो इंपॉर्टेंट, ये कई बार आप लोगों से यहीं से ही क्वेश्चन बन जाते हैं। इसी के साथ में टोरपैक्स यहाँ पर इसको बोलते हैं theatre level readiness operation exercise. तो यहाँ पर टोरपैक्स जो है यहाँ पर ये इंडियन नेवी की एक्सरसाइज है जो कि एवरी टू ईयर कंडक्ट की जाती है। तो सी विजिल और टोरपैक्स दोनों मिलाकर हमारी कंट्री में जो भी यहाँ पर जो प्रॉब्लम आती है, कोई कॉन्फ्लिक्ट आता है आसपास वाले रीजन में, खासकर कोस्टल एरिया में, तो ये सारा काम ये दो एक्सरसाइज के चलते यहाँ पर हम लोग काम करते हैं, ठीक है। तो I hope कि माइंड में क्लैरिटी आ गई होगी, कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। आगे बढ़ता हूँ, बात की जा रही है ministry of road transport and highway के बारे में। तो इसके चलते यहाँ पर अगर आज के डेट में आप लोग इंटरनेशनल ड्राइविंग परमिशन चाहते हैं, यानी कि इंटरनेशनल लेवल पर अगर आप लोग कहीं जाकर ड्राइवर बनना चाहते हैं, ड्राइवर लाइसेंस आप लाइसेंस आप लोगों को चाहिए, या आप लोग रहते हैं वहां पर तो आप लोगों को ड्राइवर करने ड्राइविंग करने के लिए बेसिकली जो परमिशन चाहिए, तो इंटरनेशनल ड्राइविंग जो परमिट होता है यहाँ पर ये, इसके बारे में बात करें तो हमारी कंट्री में अगर आप लोग देखिए जो बहुत सारे सिटीजन बाहर गए हुए हैं, तो इंटरनेशनल ड्राइविंग जो परमिट है ये कई बार देखने को मिलेगा कि ये बेसिकली एक्सपायर हो जाता है और इंसान बाहर रहता है, तो उसको फिर इंडिया के अंदर आना पड़ता है, तब चीजें सही होती हैं और चीजें आगे बढ़ती हैं। पर लेकिन अब क्या किया जा रहा है, इसको आप लोग जो हमारी कंट्री की एम्बेसी होगी उस कंट्री में या फिर मिशन होगा वहां पर जाकर आप लोग काम कर सकते हैं। तो वहां पे जाके जैसे आप लोग सबमिट करेंगे <coughs> सॉरी वहां पे जाके जैसे आप लोग सबमिट करेंगे अपनी एम्बेसी या मिशन में, तो वहां से फिर उसको महावाहन पोर्टल जो है हमारी कंट्री का, जहां पर सारे जो व्हीकल हैं रजिस्टर रहते हैं, तो उसके पास में वहां पर वो चीजें पहुंच जाएगी। और फीस है जो उससे वहां पे जिस भी रेस्पेक्टिव जो आर टी ओ होता है, ठीक है, तो जो भी यहाँ पर आर टी ओ होता है आप लोगों ने देखा होगा, अगर आप लोगों को डी एल बनाना है तो आप लोगों के सामने तुरंत दिमाग में आर टी ओ आता है, तो फिर आप लोग यहाँ से आर टी ओ आप लोग पहुंचेंगे और फिर आर टी ओ से आप लोगों को आगे चीजें देखने को मिलेगी, ठीक है। तो इस तरीके से पूरा प्रोसीजर आप लोगों को यहाँ पर चलता हुआ नजर आएगा। तो आर टी ओ से वहां पर पहुंच जाएगा, तो अब इनको वापस कंट्री में आने की जरूरत नहीं है। Ministry of road transport and highway किसके अंदर में आती है, तो ये नितिन गडकरी जी के अंडर में है। जब यहां पर आप लोग इसके बारे में बात करते हैं तो एक इंपॉर्टेंट जो बॉडी है हमारी कंट्री में, National Highway Authority of India, इसके बारे में याद रखिएगा। नाइनटीन एटी एट यानी कि उन्नीस सौ अट्ठासी में इसको बनाया गया था। ये बेसिकली जो हाईवे होते हैं हमारी कंट्री में, national highway one, national highway two, जो भी हाईवे का नाम आप लोग लेते हैं, ये उसको मैनेजमेंट करने का काम करती है, उसको मैनेज करने का काम करती है। National Highway Authority of India हमारी कंट्री में मैंने बताया अभी कि नाइनटीन एटी एट में इसको बनाया गया था। तो ये जो बॉडी है ये किसके अंडर में आती है, तो Ministry of Road Transport and Highway के अंदर में आती है। योगेंद्र नारायण इसके पहले चेयरपर्सन थे जो कि यहाँ पर नाइनटीन एटी एट में बनाए गए। हेडक्वार्टर इसका कहां पर है, न्यू दिल्ली के अंदर में। मोटो जो है वो काफी इंपॉर्टेंट है। अगर किसी भी एक हाईवे पे आप लोग जाएंगे जो सही तरीके से लंबा सा हाईवे बना हुआ है सही तरीके से, तो वहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा ये स्लोगन लिखा भी रहता है, not just road built a nation, यानी कि हम लोग बिल्डिंग ए नेशन कर रहे हैं, जस्ट रोड नहीं बना रहे हैं, ठीक है। इसके साथ में मिलकर इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन काम करती है ताकि हाईवे की मैपिंग भी की जा सके। आप लोगों ने देखा आप लोग नापते हैं कि हाँ कहां पर आ गया, लाइव इंफॉर्मेशन आप लोगों के सामने चलती है, तो उसके लिए भी ये काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये बेसिक इंफॉर्मेशन है एक्स्ट्रा जो कि आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है एग्जाम में पूछा जाए तो। नेक्स्ट जो यहाँ पर जो न्यूज है, यहाँ पर ये बात की जा रही है इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर, ये किसके अंडर में आती है, प्रकाश जावड़ेकर साहब के अंडर में आती है। इनके द्वारा डिजिटल कैलेंडर इशू किया गया है और इसी के साथ में जो डायरी ऐप है उसके बारे में बात की जाए, डायरी ऐप जो है, तो डिजिटल कैलेंडर और डायरी ऐप, तो नॉर्मली क्या था यहाँ पर ये वैसे लॉन्च किया जाता था, पर अब की बार सारी चीजें डिजिटली फॉर्म में चल रही हैं, तो ये भी डिजिटल फॉर्म में है।
तो डेवलप और डिजाइन किसके द्वारा किया गया? तो Bureau of Outreach and Communication, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग के अंडर में आते हैं, इनके द्वारा इसको बनाया गया। डिजिटल कैलेंडर जो होता है ये इन्वायरमेंट फ्रेंडली रहेगा क्योंकि पेपर का यूज इसके अंदर नहीं किया जाएगा। अवेलेबल है हिंदी और इंग्लिश में और आगे चलकर ग्यारह लैंग्वेज में और ये आप लोगों को अवेलेबल देखने को मिलेगा। तो कौन सी मिनिस्ट्री का कार्यक्रम है? Ministry of Information and Broadcasting, जो कि प्रकाश जावड़ेकर साहब के अंडर में आती है। तो न्यू दिल्ली में यहाँ पर इसको लॉन्च किया गया था। ओके, आगे चलते हैं। अगर स्टेट स्पेसिफिक न्यूज आती है तो राज्य के लिए तो इंपॉर्टेंट ही है। बाकी अगर वुमेन इंपावरमेंट के बारे में भी कुछ लिखना है तो इसके महिला के सशक्तिकरण के बारे में भी आप लोगों से ये न्यूज पूछी जा सकती है। बात की जा रही है पीरियड रूम के बारे में। जब भी किसी महिला को पीरियड्स होते हैं तो यहाँ पर उसके लिए कुछ चीजों की रिक्वायरमेंट रहती है, तो उसके चलते यहाँ पर पीरियड रूम बनाए गए, खासकर किन के लिए, जो स्लम झुग्गी झोपड़ी में जो महिलाएं रहती हैं। आप लोगों ने देखा होगा झुग्गी झोपड़ी में जो महिलाएं रहती हैं, एक पर्टिकुलर ऐसी झुग्गी झोपड़ी कोई होगी और पूरा परिवार उसी में रहता है। तो वहां पर जरा सा भी कुछ ऐसा नहीं है, अगर किसी पर्टिकुलर जो महिला है उसको पीरियड साइकिल स्टार्ट हो गई है तो उसको कैसे अपनी जो पैड वगैरह चेंज करना है या फिर कोई भी जो भी जो चीजें अपने आप को साफ सफाई कैसे रखनी है, तो उसके चलते यहाँ पर ये अलग अलग आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ये इस तरीके से अलग अलग यहाँ पर रूम बनाए जाएंगे उस पर्टिकुलर एरिया में और यहाँ पर ये चीजें अवेलेबल भी रहेंगे ताकि इनको कोई दिक्कत देखने को न मिले, जो कि काफी ज्यादा जरूरी है, वरना कई सारी महिलाओं की जान जाती है इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम की वजह से, जिसमें प्रॉपर साफ सफाई नहीं रखी जाती। तो प्रॉपर साफ सफाई रखना काफी ज्यादा जरूरी है, जिसकी वजह से जान न जाए महिलाओं की। तो खासकर जो सलम झुग्गी झोपड़ी में जो महिलाएं रहती हैं उनके लिए ये मिशन स्टार्ट किया गया महाराष्ट्र के थाने डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। तो ये अगर यहाँ पर सक्सेसफुल हो पाते हैं ढंग से तो कंट्री में और भी जगह इसको इंप्लीमेंट किया जा सकता है। ओके, तो ये इंपॉर्टेंट न्यूज है। इसी के साथ में D R D O Defence Research and Development Organisation और महाराष्ट्र मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन के द्वारा मिलकर, दोनों के द्वारा मिलकर यहाँ पर वाटर जो बेसिकली कंजर्वेशन और प्रोटेक्शन ऑफ एनवायरनमेंट के बारे में बात की गई। तो इसके चलते D R D O eco friendly bio जो यहाँ पर जो बेसिकली बायो डाइजेस्टर देखने को मिली, ये इंप्लीमेंट किया जा रहा है Indian Council of Agriculture Research के द्वारा, जो मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के अंडर में आती है, ठीक है। तो ये इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा। एक और छोटी सी न्यूज है यहाँ पर, इंडिया के द्वारा भी बोला गया है बेसिकली नाइजीरिया के अंदर, जो नाइजीरिया के अंदर बोको हराम एक टेररिस्ट ग्रुप है, तो उसके द्वारा कई सारे लोग को ये लेक है यहाँ पर चैड, जो बेसिकली चैड लेक है इस पर्टिकुलर रीजन में, तो इसके ऊपर यहाँ पर कई सारे लोगों की जान ली गई, ठीक है। तो क्वेश्चन आप लोगों से बेसिकली इंडिया के द्वारा भी बोला कि ये गलत बात है, तो कमेंट किया गया। तो आप लोगों से तो पूछेंगे नहीं इंडिया ने कहां कमेंट किया कहां नहीं किया, तो चैड लेक कहां पर है ये आप लोगों से पूछा जा सकता है। तो ये नाइजीरिया चैड, इसी के साथ सॉरी नाइजर नाइजीरिया चैड और यहाँ पर जो कैमरून है ये भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो चार कंट्री के बॉर्डर पर ये बेसिकली लेक है, ठीक है। तो इसलिए आप लोगों से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए, अफ्रीका कॉन्टिनेंट के बारे में बात कर रहा हूं और यहाँ पर, ठीक है, तो हल्का सा आइडिया आप लोग रख सकते हैं। और अगर अपनी कंट्री कंपेयर में आप लोगों को मैप को देखना है तो मैंने अभी आप लोगों को लेक विक्टोरिया के बारे में बात की, तो यहाँ से आप लोग अपनी कंट्री देखें और यहाँ पर आइए अफ्रीका कॉन्टिनेंट के अंदर जूम करके आप लोग देखेंगे तो यहाँ पर आप लोगों को लेक विक्टोरिया देखने को मिलेगी, ये पर्टिकुलर, ठीक है, जो कि युगांडा, केनिया और तंजानिया के अंदर थी। अब अगर चैड के बारे में आप लोग बात करते हैं, थोड़ा सा इसको जूम कर लेते हैं तो यहाँ पर आप लोग देखते हैं, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर एरिया के बारे में आप लोग याद रखिएगा, ठीक है, ये आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर क्वेश्चन आप लोगों से बन जाए तो कंफ्यूज आप लोग मत होइएगा, ठीक है। आगे बढ़ता हूँ।
बड़ी ही प्यारी न्यूज़ है यहाँ पर, ये आप लोगों से ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, जैसे कि एक तो ये वाली न्यूज़ हो गई यहाँ पर ये, ठीक है, और यहाँ पर ये वाली न्यूज़ भी इंपॉर्टेंट है तो समझेंगे इसके बारे में। और यहाँ पर आप लोगों से और भी कई सारी बातें करूंगा मैं। बेसिकली सबसे पहले तो यहाँ पर बात की जा रही है, ये थोड़ी सी सीरियस न्यूज़ है। हमारी कंट्री में जो हमारे आर्मी पर्सनल है ना, ये बोला गया कि अभी यहाँ पर यूनाइटेड सर्विस जो इंस्टीट्यूशन ऑफ इंडिया है, जिसको यू एस आई आप लोग बोलते हैं, उसके द्वारा ये बोला गया कि आधे से ज्यादा इंडियन जो पर्सनल है, हमारे जो आर्मी में पर्सनल है, चाहे वो किसी भी रैंक पर क्यों ना हो, वो अंडर स्ट्रेस चल रहे हैं, यानी कि टेंशन में रहते हैं मैक्सिमम टाइम। हालांकि पूरा देश ही टेंशन में रहता है हर टाइम, वो एक अलग बात है, पर लेकिन ये और ज्यादा टेंशन में रहते हैं, ये बात की जा रही है। तो ये रिपोर्ट किसके द्वारा प्रस्तुत की गई है? ये की गई है United Service Institution of India के द्वारा, ठीक है। तो यहाँ पर इसको ध्यान रखना काफी जरूरी है। एक तो सबसे बड़ी रीजन ये है कि काफी लंबे समय तक बाद छुट्टी मिलती है, कई सारे ऐसे एरिया में रहते हैं जहां से छुट्टी जो है काफी मुश्किल से मिलती है, कई बार कई सारी प्रॉब्लम देखने को मिलती है तो भी छुट्टियां वगैरह कैंसिल कर दी जाती है। तो इसके चलते यहाँ पर कई बार जो सीनियर जूनियर के बीच में जो प्रॉपर कॉन्टैक्ट नहीं होता है उसकी वजह से प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो बहुत सारी ऐसी दिक्कत परेशानी सामने निकल कर आती है, ठीक है, तो जिसके चलते ये बात की जाती है। हमारी कंट्री जो है आठवीं बार अभी फिलहाल यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का मेंबर बना। ये मेंबर कैसा है? नॉन परमानेंट मेंबर, परमानेंट नहीं है। परमानेंट कौन से कौन से हैं उनके बारे में बात करेंगे, तब तक आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखकर अपना एक रिवीजन कर लीजिए। अगर बात करूं यहां पर पहली बार बने थे उन्नीस सौ पचास इक्यावन में, दूसरी बार सड़सठ अड़सठ में, तीसरी बार बने यहाँ पर ये nineteen ninety two sorry nineteen seventy two nineteen seventy three में, nineteen seventy seven nineteen जो सेवेंटी एट में बने यहाँ पर बेसिकली चौथी बार, पांचवी बार बने nineteen eighty four nineteen eighty five में, छठी बार बने nineteen ninety two nineteen ninety one nineteen ninety two में, और सातवीं बार बने नाइनटी सॉरी दो हज़ार ग्यारह और दो हज़ार बारह यानी कि दो हज़ार ग्यारह और दो हज़ार बारह। अभी आठवीं बार जो बन रहे हैं ये दो हज़ार इक्कीस और दो हज़ार बाईस में हम लोग बन रहे हैं। और इंटरेस्टिंग बात यह इसी टाइम पर हम लोग अपनी आज़ादी की पिछहत्तरवीं सालगिरह सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो ये हमारे लिए और भी इंपॉर्टेंट हो जाती है। इसके बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन अगर मैं आप लोगों से शेयर करूं तो टोटल मिलाकर पांच तो परमानेंट मेंबर होते हैं यू एन सिक्योरिटी काउंसिल में और दस नॉन परमानेंट मेंबर होते हैं। तो सारे हो गए पांच प्लस दस तो पंद्रह टोटल मिलाकर मेंबर होते हैं। जो ये पांच परमानेंट मेंबर हैं इनके पास में वीटो पावर होती है। इन पांच में से अगर कोई सा भी एक कह दे कि ये काम नहीं होगा तो फिर वो काम नहीं होगा, चाहे कितना भी जोर लगा लो, ठीक है। तो इसको बोलते हैं वीटो पावर, ओके। पांचों के पांचों का सहमत रहना जरूरी है किसी भी काम को करने के लिए। अफ्रीका कॉन्टिनेंट से तीन आते हैं, एशिया से दो आते हैं, लेटिन अमेरिका से दो आते हैं, वेस्टर्न यूरोप से दो आते हैं और ईस्टर्न यूरोप से एक आता है। तो टोटल मिलाकर इस तरीके से दस नॉन परमानेंट मेंबर आते हैं। कई बार यह बोला जाता है कि अगर बात करें परमानेंट नॉन परमानेंट मेंबर के बारे में तो ना तो कोई अफ्रीका कॉन्टिनेंट से यहां पर मेंबर है, ना ही कोई साउथ अमेरिका से यहां पर मेंबर है, ना ही कोई ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट से यहां पर मेंबर है। तो ये बोला जाता है कि यहां से भी कोई ना कोई मेंबर होना चाहिए। तो यू एन को ये बोलते हैं कई बार कि यू एन जो है वो पुरानी बॉडी हो चुके हैं, सबको रिप्रेजेंट यहां पर नहीं करता है। तो ऐसी भी बातें कई बार यू एन के बारे में बोली जाती है। और मेरी एस एल वी आर्मी कैसी है ये बताओ कि आर्मी डे जो है वो किस दिन सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है, डेट आप लोगों को बतानी है।
तो आर्मी डे जो है यहाँ पर ये किसकी याद में सेलिब्रेट किया जाता है, तो के एम करियप्पा साहब जो हमारी कंट्री के पहले इंडियन थे जिनके द्वारा इंडियन आर्मी की कमान संभाली गई नाइनटीन फोर्टी नाइन में, ठीक है। तो इसके चलते हम लोग आर्मी डे सेलिब्रेट करते हैं। अब डेट आप लोगों को बतानी है, ठीक है। इसी के साथ में अगर बात करूं यहाँ पर तो ये है मेरी एस एल वी आर्मी, तो आप लोगों को कम से कम पता होना चाहिए। हमारी कंट्री में जो अभी रिसेंटली बात करें कैप्टन तानिया शेरगिल, तो फर्स्ट फीमेल ऑफिसर बनी जो कि आर्मी डे परेड में जिनके द्वारा पार्टिसिपेट किया गया, कमांड जिनके मतलब पार्टिसिपेट नहीं, जिनके अंदर में कमांड थी, ठीक है। आगे चलते हैं, जस्कर जो विंटर स्पोर्ट या यूथ फेस्टिवल जो है यहाँ पर ये ऑर्गेनाइज कराया गया यहाँ पर ये अट्ठारह से लेकर तीस जनवरी तक का, ये यहाँ पर department of sport and youth जो सर्विस है उसके द्वारा सेलिब्रेट किया गया खेलो इंडिया बैनर के चलते। खेलो इंडिया प्रोग्राम हमारी कंट्री में जो स्टार्ट किए गए थे, इसके चलते जो बच्चों को किस तरीके से हम लोग बेसिकली सही तरीके से हम लोग बच्चों को एक डायरेक्शन में ले सकते हैं, तो खेलो इंडिया प्रोग्राम के बारे में आप लोग याद रखिएगा, उसके बारे में थोड़ी सी अलग ही बात भी मैं आप लोगों से करूंगा। इसके साथ में कोलेबरेट किया गया लद्दाख टूरिज्म के साथ में, तो लद्दाख टूरिज्म डिपार्टमेंट के द्वारा मिलकर, तो लद्दाख से रिलेटेड बात की जा रही है तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। जस्कर रेंज जो माउंटेन है यहाँ पर ये ये बेसिकली लद्दाख जो है यहाँ पर आप लोग देखिएगा यूनियन टेरिटरी जो लद्दाख है ये सेपरेट करती है जस्कर को लद्दाख से, ठीक है। तो ये है यहाँ पर जस्कर माउंटेन रेंज जो कि इस तरीके से सेपरेट करती है। खेलो इंडिया प्रोग्राम के बारे में अगर थोड़ी सी मैं कुछ आप लोगों से बात करूं तो हमारी कंट्री में जो प्रोग्राम जिनको पहले स्टार्टिंग में हम लोगों ने खेलो इंडिया स्कूल गेम बोला, फिर आगे चल के खेलो इंडिया यूथ गेम हम लोग बोलने लगे, तो ये जनवरी या फिर फरवरी में आप लोगों को देखने को मिलते हैं नॉर्मली। तो यहाँ पर हर साल जो वन थाउजेंड के करीब जो बच्चे हैं उनको पांच लाख से इनको लगभग पांच लाख रुपए ये आठ साल के लिए प्रिपेयर करने के लिए उनको दिए जाते हैं इस प्रोग्राम के तहत। दो हज़ार अठारह में पहला इवेंट ये था और दो हज़ार बीस में अभी इसका दो हज़ार इक्कीस में सॉरी इसका लेटेस्ट अभी जो इवेंट आप लोगों को देखने को मिला, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा। तो यहाँ पर इसके बारे में कुछ और बातें अगर आप लोगों से पूछी जाए, जो पहला इसका संस्करण था यहाँ पर वो कहां पर था, पहला संस्करण था यहाँ पर इसका दिल्ली के अंदर में, दूसरा संस्करण था पुणे के अंदर में महाराष्ट्र, तीसरा था आसाम के अंदर गुवाहाटी के अंदर में। पहले में जो टॉप किया हरियाणा के द्वारा, दूसरे महाराष्ट्र के द्वारा, तीसरे के भी द्वारा महाराष्ट्र के द्वारा। चौथा संस्करण होने वाला है अभी हरियाणा के अंदर, ठीक है, होने वाला क्या है बेसिकली हो चुका है, ठीक है। तो इसके बारे में याद रखिएगा। अच्छा, नॉर्मली यहाँ पर ये हो जाते हैं पर लेकिन अब की बार कोविड नाइन्टीन के चलते थोड़ा लेट प्रोसीजर चला है इनका, अब तक नहीं हुए ये, ठीक है। तो याद रखना इसके बारे में। तो यहाँ पर अभी जो खेलो इंडिया है ये अब की बार कहाँ पर होने वाले हैं, ये हरियाणा के अंदर होने वाले हैं, तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। वैसे जनवरी फरवरी में कंप्लीट हो जाते तो मुझे वही एक हल्का सा कंफ्यूजन रहा। अब की बार अब तक यहाँ पर ये नहीं हुए हैं और लास्ट टाइम कहाँ पर हुए थे, ये आसाम के अंदर हुए थे, गुवाहाटी के अंदर, ठीक है। तो उस टाइम पर महाराष्ट्र के द्वारा टॉप किया गया, हरियाणा दूसरे नंबर पर और दिल्ली तीसरे नंबर पर है। अगर स्टार्टिंग से आप लोग देखिए महाराणा महाराणा नहीं सॉरी महाराष्ट्र, हरियाणा और दिल्ली, ये तीनों ऐसे एरिया हैं जो यहाँ पर टॉप कर रहे हैं, अपने आप में एक दूसरे की पोजीशन चेंज कर लेते हैं, बाकी इन्हीं के हाथ में सारी पावर है। दो हज़ार तेईस में जो हमारी कंट्री में जो गेम होने वाले हैं ये है हॉकी वर्ल्ड कप, ठीक है।
तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। इससे पहले हमारी कंट्री में मेंस हॉकी वर्ल्ड कप कब हुआ था, तो एक क्वेश्चन आप लोगों से अगर एग्जाम में पूछ रहे हैं तो हैरान मत होना, क्योंकि हमारी कंट्री में ऑलरेडी हो चुका है, ठीक है। तो अभी हम लोग बात करें यहाँ पर हॉकी वर्ल्ड कप के बारे में, तो मेंस हॉकी वर्ल्ड कप जिसको बोलते हैं यहाँ पर international hockey world cup federation के द्वारा बेसिकली रिकॉग्नाइज किया गया। दो हज़ार तेईस में हॉकी वर्ल्ड कप इंडिया के अंदर होगा, भुवनेश्वर के अंदर और राउरकेला के अंदर। तो स्टेडियम यहाँ पर आइडेंटिफाई किए गए हैं। तो जनवरी तेरह से लेकर जनवरी उनतीस तक चलेगा दो हज़ार तेईस में। तो अगर आप लोग आगे की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए देखिए दो हज़ार तेईस की भी न्यूज आप लोगों के सामने आ गई पहले ही, यानी कि जो दो हज़ार तेईस में एग्जाम देंगे उनके लिए अभी से ही न्यूज तैयार होनी स्टार्ट हो गई। ओके, जो यहाँ पर हमारी कंट्री की आज़ादी की सालगिरह हम लोग सेलिब्रेट करेंगे दो हज़ार बाईस में, तो दो हज़ार तेईस तक भी उसका जो नहीं कहते कि हाँ अभी अभी नया नया जो बेसिकली कुछ भी अगर काम होता है, सिलेक्शन होता है, या फिर उन्हें कहते हैं नई नई शादी हुई है, अभी शादी का गुमार है अभी कुछ दिनों तक, तो दो हज़ार तेईस तक भी वो गुमार रहने वाला है आज़ादी की सेलिब्रेशन का। तो इसलिए यहाँ पर वो कंप्लीट किया जाएगा जो सेलिब्रेशन होगा दो हज़ार तेईस में। इंडिया जो है वो फोर्टीन्थ एडिशन जो था मेंस हॉकी वर्ल्ड कप का दो हज़ार अठारह में, तो ये इंपॉर्टेंट है याद रखिएगा। कलिंगा हॉकी स्टेडियम था भुवनेश्वर यानी कि उड़ीसा के अंदर, तो वहां पर ये ऑर्गेनाइज कराया गया। और जब कराई दिया गया कंप्लीट तो थोड़ा ये पूछा जा सकता है किसके द्वारा जीता गया, तो जीता गया यहाँ पर ये किसके द्वारा और कौन यहाँ पर बेसिकली रनर अप रहा, तो जीता गया बेल्जियम के द्वारा फर्स्ट टाइटल, और जो नीदरलैंड था वो यहाँ पर रनर अप रहा। भुवनेश्वर उड़ीसा के अंदर कलिंगा स्टेडियम भुवनेश्वर में ये ऑर्गेनाइज कराया गया अट्ठाईस नवंबर दो हज़ार अठारह से लेकर सोलह दिसंबर दो हज़ार अठारह तक का, ठीक है। तो ऐसे भी अगर आप लोगों से कोई क्वेश्चन पास के पूछ ले तो ये बोलेंगे सर दो हज़ार अठारह का करंट अफेयर आ गया, दो हज़ार अठारह का नहीं है, अभी न्यूज में है किसी रीजन की वजह से, तो ये फिलहाल का ही करंट अफेयर हो जाता है, ठीक है। ये काफी इंपॉर्टेंट है। डोनाल्ड ट्रंप को जैसे यहाँ पर USA के द्वारा उतारकर फेंका गया गद्दी से, तो डोनाल्ड ट्रंप को सपोर्ट करने वाली ऑर्गेनाइजेशन भी यहाँ पर इसी तरीके की कंडीशन में आ गई। बात की जा रही है पार्लर के बारे में, वो वाला पार्लर नहीं है जो आप लोग फेस चिकना करने के लिए जाते हैं बेसिकली, उसके बारे में बात नहीं की जा रही है, एक पर्टिकुलर कंपनी के बारे में बात की जा रही है। ये भी एक तरीके की मैसेजिंग कंपनी थी यहाँ पर अमेजन, जो बेसिकली एप्पल और गूगल के द्वारा सस्पेंड कर दी गई है सोशल नेटवर्किंग साइट जिसका नाम था पार्लर। ये सपोर्ट करती थी डोनाल्ड ट्रंप को, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप के साहब के द्वारा ही यहाँ पर दो हज़ार अठारह में सपोर्ट कर कर इसको बनवाया गया, तो उन्हीं के तरीके के लोग थे यहाँ पर। अभी जो वायलेंस देखने को मिला था USA के अंदर, तो उसके चलते इसको यहाँ पर सस्पेंड कर दिया गया था, ठीक है। तो डोनाल्ड ट्रंप के साथ साथ में इसका भी बस्ता जो है बंद कर दिया गया कि निकलो तुम भी डोनाल्ड ट्रंप के साथ में ही। यूनियन जो इन्वायरमेंट मिनिस्टर है उनके द्वारा यहाँ पर बेसिकली बात की जा रही है मैनेजमेंट इफेक्टिव इवोल्यूशन, ये यहाँ पर बेसिकली किसके बारे में, इंडियन जू के बारे में। तो एम डबल ई जू जो फ्रेमवर्क है अगर आप लोगों से कोई पूछे तो इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री के द्वारा ये लॉन्च किया गया, जो कि प्रकाश जावड़ेकर साहब के अंडर में आती है। तो एम डबल ई की फुल फॉर्म भी आप लोगों से पूछी जा सकती है, तो ये भी कंफ्यूजन में नहीं आना है, ठीक है। ये बड़ी प्यारी न्यूज है <laughs> ये पर्सनली मुझे काफी इंटरेस्टिंग लगी। Ministry of micro small and medium enterprise जो है, तो लघु सूक्ष्म जो उद्योग है उसके बारे में बात की जा रही है। तो इसके द्वारा अभी यहाँ पर एक नया पेंट जो था ये यहाँ पर अभी पिक्चर में निकल कर आया। ये बेसिकली किसके द्वारा डेवलप किया गया, Khadi and village industry commission, जिसको के वी आई सी आप लोग बोलते हैं। <coughs> <coughs> तो जो ये बनाया गया है यहाँ पर, ये किसके द्वारा बनाया गया है? काउ डंग, यानी कि गाय के गोबर से बनाया गया ये। तो इन्वायरमेंट फ्रेंडली पेंट है यहाँ पर ये। तो यहाँ पर इसका नाम क्या रखा गया? खादी प्राकृतिक पेंट, यानी कि जो प्रकृति नहीं है प्राकृतिक, उसका नाम पर इसका नाम रखा गया, जो कि एंटी फंगल है, एंटी बैक्टीरियल है। और इसी के साथ में यहाँ पर जो नॉर्मल पेंट आप लोग लेकर आते हैं तो उसके अंदर जो लेड वगैरह डल रहता है, काफी ज्यादा खतरनाक होता है बॉडी के लिए वो। तो यहाँ पर ये बिल्कुल नेचुरल है। ये यहाँ पर जो ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड है उसको भी फॉलो करता है। तो जो के वी आई सी के जो चेयरमैन साहब है उनके द्वारा बोला गया कि यहाँ पर जो ये जो हमारी कंट्री में जो डेवलप किया गया है ये काफी इंपॉर्टेंट एक ऐसा प्रोडक्ट है जो कि इन्वायरमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। और बनाया किसके द्वारा गया तो ये एक इंस्टीट्यूशन का भी नाम याद रखिएगा जिसका नाम है यहाँ पर कुमारप्पा नेशनल, ये हैंडमेड पेपर इंस्टीट्यूट है जयपुर के अंदर, जो कि के वी आई सी की यूनिट है। यानी कि डायरेक्ट पूछे तो के वी आई सी के द्वारा बनाया गया, पर उसके भी अंदर जाकर अगर क्वेश्चन पूछ ले और आप लोग बोलो कहां से आ गया क्वेश्चन, तो यहां से आ गया, तो इसके बारे में भी याद रखिएगा। तो के वी आई सी जिसको बोलते हैं आप लोग यहाँ पर Khadi and village industry commission, तो कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर आते हैं? तो मिनिस्ट्री ऑफ जो micro small and medium enterprise के अंडर ये आता है। चलो आप लोग भी क्या याद रखोगे कि समीर से पहला पढ़ा है, के वी आई सी भी पढ़ा देता हूँ, ठीक है। हालांकि बहुत बार मैं रिवाइज कराते रहता हूँ आप लोगों को, जैसे ही जो हिंदू वाली वीडियो आती है, फिर जो अपनी नैनो पी आई बी वाली वीडियो आती है, और यहाँ पर भी एक बार आप लोग देख लीजिए, जो फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं उनके लिए और जिसको जो जो डेली देख रहे हैं उनके लिए भी रिविजन हो जाएगा, ठीक है। के वी आई सी को बोलते हैं Khadi and village industry commission. पहली इंपॉर्टेंट बात तो ये हो गई। के वी आई सी जो है ये नाइनटीन फिफ्टी सेवन में बेसिकली यहाँ पर ये फॉर्म किया गया। इससे पहले यहाँ पर एक बोर्ड के नाम से इसको जाना जाता था, उसको बोलते थे all India Khadi and village industry board. फिर कमीशन बना दिया यहाँ पर हमारी कंट्री में, ठीक है। तो आज के डेट में ये स्टैट्यूटरी बॉडी है, स्टैट्यूट यानी कि पार्लियामेंट में लॉ पास करके बनाई गई है, पहली इंपॉर्टेंट बात। दूसरी यहाँ पर इसका जो हेड ऑफिस है वो है मुंबई के अंदर में, और रीजनल ऑफिस है आप लोगों को दिल्ली, भोपाल, बेंगलुरु, कोलकाता और मुंबई में रीजनल ऑफिस भी है और हेड ऑफिस भी है, और गुवाहाटी में भी आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। तो चेन्नई में नहीं है, ये याद रखना नॉर्मली, ठीक है, क्योंकि चेन्नई नॉर्मली दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता, ठीक है, तो चेन्नई में नहीं है, ओके। जो नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में बनाया गया, तो ये हमारी कंट्री के लिए जो बेसिकली गांव वाले एरिया में जो इंडस्ट्री डेवलप करनी है, कोई सब सब्जेक्ट प्रो इस तरीके से सपोर्ट करना है तो उसके लिए है। तो मिनिस्ट्री जो है micro small and medium enterprise के अंडर में आते हैं। इसके एग्जीक्यूटिव चेयरपर्सन कौन है ये आप लोगों को बताना है, ठीक है। आगे चलते हैं, बड़ी प्यारी प्यारी न्यूज है यहाँ पर बात की जा रही है हमारी कंट्री के द्वारा खुद अपने आप ही डेवलप की गई यहाँ पर एक जो इसका नाम है यहाँ पर ये nine M M M machine pistol है यहाँ पर, जिसका नाम बड़ा ही प्यारा है आसमी, ठीक है। पिक्चर भी आप लोग यहाँ पर देख लीजिए। जो ये आसमी है यहाँ पर इंडिया की फर्स्ट इंडिजिनस मशीन पिस्टल यानी कि अपने ही द्वारा बनाई गई है ये। तो ये जो पिस्टल हमारी ही कंट्री के द्वारा डेवलप की गई है, इसका मतलब क्या होता है आसमी का मतलब है pride, self respect, hard work, ठीक है, तो इसका मतलब होता है। तो ये डेवलप किसके द्वारा की गई है, तो यहाँ पर इन्फेंट्री जो स्कूल है मऊ, इसी के साथ में डी आर डी ओ की जो यहाँ पर आर्मामेंट रिसर्च एंड डेवलपमेंट जो एस्टेब्लिशमेंट है पुणे, तो इन दोनों के द्वारा मिलकर इसको डेवलप किया गया है।
अगर राज्य के बारे में आप लोगों से कोई पूछे कि कौन कौन सा राज्य है, तो यहाँ पर ये हो गया मध्य प्रदेश और ये हो गया महाराष्ट्र, तो इनके द्वारा मिलकर इसको बनाया गया है। आगे ये कई बार आप लोगों से न्यूज में रहती है, चीजें पूछ ली जाती हैं। इंडिया की जो रैंक आई है ये पिचासी है, तो डायरेक्ट पूछा जाएगा कि जो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स जो है उसमें हमारी रैंक जो है वो कितनी है, तो पचासी है। किसके द्वारा टॉप किया गया, तो कॉन्टिन्यूसली टॉप कर रहा है जापान, सिंगापुर दूसरे नंबर पर है और पाकिस्तान जो है वो एक सौ सातवें नंबर पर है। हमारी रैंक पिचासी है और नेपाल की रैंक एक सौ चार है। इंटरनेशनल एयर जो ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन है वहां से डेटा उठाया जाता है और इसको बेसिकली स्टेब्लिश किया गया था दो हज़ार छह में, तो तब से लेकर यहाँ पर ये रैंकिंग आप लोगों को देखने को मिलती है। तो अभी रिसेंटली दो हज़ार इक्कीस की जो रैंकिंग है वो है पचासी रैंकिंग, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा अभी यहाँ पर सुमोटो जो कॉग्निजेंस जो होता है बेसिकली अपने आप एक तरीके से जो मुद्दे को अपने आप उठा लेना, तो बोला गया कि जो पोल्यूशन जो वाटर जो देखने को मिलती है, वाटर बॉडी जो देखने को मिलती है, खासकर जिसमें गंदगी मिलाई जाती है, तो ये हमारी कंट्री में जो सिटीजन है उसके फंडामेंटल राइट के बारे में अगर बात करिए तो पार्ट थर्ड में फंडामेंटल राइट है आर्टिकल बारह से लेकर आर्टिकल पैंतीस तक। तो इन आर्टिकल बारह से लेकर आर्टिकल पैंतीस के अंदर एक आर्टिकल इक्कीस आता है जो कि राइट टू लाइफ के बारे में बात करते हैं। तो आर्टिकल इक्कीस का हनन कर रहे हैं, फंडामेंटल राइट का आप लोग हनन कर रहे हैं जब यहाँ पर पोल्यूटेड रिवर के बारे में बात करते हैं, क्योंकि क्लीन इन्वायरमेंट का भी हक है और पोल्यूशन फ्री वाटर का भी हक है, तभी तो यहाँ पर लाइफ रहेगी, वरना अगर पानी ढंग का नहीं दे रहे तो जिंदा जिंदा इंसान मर जाएगा। तो इसी के चलते जो रिवर गंगा है, जो खासकर ट्रिब्यूटरी है, जो बेसिकली रिवर यमुना है, ट्रिब्यूटरी है गंगा की, जो कि यमुनोत्री ग्लेशियर से निकलती है, काफी ज्यादा पोल्यूटेड है और दिल्ली के अंदर तो आके ये बिल्कुल गंदा नाला जैसा बन जाती है। तो इसके बारे में आप लोग क्या कर रहे हैं, तो ये बातें यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बोली गई कि इसके ऊपर कुछ ना कुछ करो, कुछ सुधारो इसको। डोनाल्ड ट्रंप साहब जो है यहाँ पर फर्स्ट प्रेसिडेंट है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के, जिनको दो बार, वो नहीं कहते कुत्ते की पूंछ कितने दिन मुल्क में रखो, जितनी बार निकालोगे टेढ़ी की टेढ़ी निकलेगी, तो पहला प्रेसिडेंट बन गया ये इंसान जो कि दो बार जिसको इंपीच किया गया, यानी कि दो बार इसको हटाने की कोशिश की, पर वही है फिर छोड़ दिया कि चलो यार क्या करना है, जाते जाते को क्यों सताना है, तो फिर इनको छोड़ दिया गया, ठीक है। आगे चलते हैं, ये न्यूज़ भी बड़ी प्यारी है ये, हालांकि मैंने टेलीग्राम पर भी इनके बारे में आप लोगों को इन्फॉर्मेशन शेयर कर दी थी, लेकिन टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिए। कई सारी ऐसी चीज़ें जो मुझे लगती है कुछ पढ़ रहा हूँ मुझे, जो खासकर आप लोगों को मैंने कहीं पढ़ी कोई चीज़ आर्टिकल में नहीं आती है, वो वैसे नॉर्मली मुझे पढ़ते पढ़ते कुछ चीज़ें मिल जाती है, वो भी मैं चीज़ें जो टेलीग्राम पर शेयर करता रहता हूँ, ठीक है। तो उसको आप लोग जरूर शेयर कर लीजिए, उसको जरूर ज्वाइन कर लीजिए ताकि कोई दिक्कत देखने को न मिले। बात की जा रही है यहाँ पर, यह है चैथम, चैथम हाउस जो है ये बेसिकली you के के अंदर है। इसके द्वारा एक रिपोर्ट प्रस्तुत की गई कि ग्लोबल ब्रिटेन ग्लोबल ब्रोकर, तो ग्लोबल ब्रिटेन ग्लोबल ब्रोकर मतलब कि ब्रेग्जिट होने के बाद में अब ब्रिटेन की क्या कंडीशन रहने वाली है, तो उसके लिए यहां पर एक ओवरव्यू बताया गया फ्यूचर ब्रिटेन की पॉलिसी के बारे में, अगर ये ब्रेग्जिट होने के बाद में बात आती है। तो जो यहाँ पर जो चैथम हाउस है यहाँ पर ये इसको royal institute of international affair के नाम से भी इसको जानते हैं, जो कि इंडिपेंडेंट पॉलिसी इंस्टीट्यूट है, हेडक्वार्टर लंदन के अंदर में। तो ये बता रहा है कि कैसे इसका भविष्य चलने वाला है, तो बोल सकते हैं कि भविष्यवाणी कर रहा है यू के के भविष्य की, ओके। तो चैथम ये यू के के बारे में बात करें और ये भी बता रहा है कि किस किस कंट्री के साथ में कैसे कैसे रिलेशन रह सकते हैं, इंडिया के साथ में कैसे रहेंगे, रशिया के साथ में कैसे रहेंगे, USA के साथ में कैसे रहेंगे, तो भी अलग अलग बातें बता रहे हैं, पर लेकिन फिलहाल ये पॉइंट आप लोग याद रखना, ठीक है। अभी रिसेंटली यहाँ पर वर्ल्ड में ओल्डेस्ट यानी कि वर्ल्ड में सबसे पुराना जो केव आर्ट है, यानी कि गुफाओं के अंदर जो कलाकारी की जाती है, जो आर्ट बनाया जाता है दीवारों के ऊपर, तो उसमें लाइफ साइज पिक्चर मिली है वाइल्ड पिग, यानी कि जो वाइल्ड जो पिग होते हैं, जो सुअर होते हैं, उनकी बिल्कुल ऐसी पिक्चर मिली है वहां पर, जैसा कि नॉर्मल लाइफ साइज हो उतना ही बड़ा यहाँ पर ये पिक्चर देखने को मिली है। तो इससे यहाँ पर ये अब तक की बात की जा रही है कि ये सबसे पुरानी लगभग पैंतालीस हजार पांच सौ साल पुरानी यहाँ पर ये इंडोनेशिया के अंदर मिली है, ठीक है। अपनी कंट्री के बारे में अगर बात करें आप लोग इस तरीके से, तो अजंता की गुफाएं, एलोरा की गुफाएं, एलिफेंटा, भीमबेटका, इनके बारे में आप लोगों से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कहां पर ये लोकेटेड है। अजंता की जो गुफाएं हैं ये औरंगाबाद महाराष्ट्र के अंदर देखने को मिलेगी, एलोरा औरंगाबाद महाराष्ट्र के अंदर। जो एलिफेंटा, तो ये एलिफेंटा आइलैंड आप लोगों से पूछ लिया जाएगा तो मुंबई के पास में आप लोगों को देखने को मिलेगा। भीमबेटका यहाँ पर कहां पर है, भोपाल के पास में आप लोगों को देखने को मिलेगा, होशंगाबाद, ठीक है। तो ये कहां पर है, विंध्या जो बेसिकली माउंटेन रेंज है उसके पास में देखने को मिलेगा मध्य प्रदेश के अंदर। तो ये आप लोगों से कई बार क्वेश्चन बन जाते हैं। एक बड़ी ही प्यारी सी स्कीम हमारी कंट्री में स्टार्ट की गई थी जिसको बोला गया था उड़े देश का आम नागरिक, जिसको उड़े देश का आम नागरिक आगे चलकर उसके आगे कनेक्ट कर दिया गया रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम, यानी कि रीजनल लेवल पर कनेक्टिविटी बढ़ानी है, तो उसके चलते उड़े देश का आम नागरिक। तो हिसार जो हरियाणा के अंदर में है उसको अभी इसके अंदर डाला गया है इस पर्टिकुलर स्कीम के अंदर, और ये चौवनवा एयरपोर्ट बन गया है हमारी कंट्री का उड़े देश का आम नागरिक स्कीम का। तो इसका पूरा नाम क्या रखा गया है, रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम, यानी कि आर सी एस, और उड़े देश का आम नागरिक। दो हज़ार सत्रह में इस स्कीम को लॉन्च किया गया था हमारी कंट्री में, तब से मिलाकर चौवन ऐसे एयरपोर्ट है जो इसके अंदर डाल दिए गए हैं, ठीक है। तो ये कई बार आप लोगों से ऐसे क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं। लेटेस्ट अगर देखिए आप लोग अगर इसके बारे में, अगर आप लोग एरिया के बारे में बात करें तो कई सारी ऐसी चीजें पूछ ली जाती हैं, ठीक है। तो बाकी आप लोगों से अगर पूछे कोई कि कि उड़ान की यू डी ए एन, जैसे उड़ान लिखा ना तो यू डी ए एन लिख के आप लोगों को छोड़ देगा और बोलेगा कि इसकी फुल फॉर्म आप लोगों को बतानी है, ठीक है। तो उस तरीके से भी आप लोगों को पता होना चाहिए इसके बारे में। कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर में आता है, तो मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के अंडर में आ जाता है, ओके। दो हज़ार सत्रह में ये स्कीम लॉन्च की गई थी, मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के अंडर में आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो हरदीप सिंह पुरी साहब जो है वो आज के डेट में इसके मिनिस्टर हैं। तो ये सारी इंफॉर्मेशन जो छोटी छोटी इंफॉर्मेशन है, देखिए रेगुलर जो न्यूज़पेपर वगैरह सुनते हैं ना डिस्कशन, उससे फायदा क्या होता है, ये चीजें रिपीटेड होती रहती हैं। तो अब जो बाकी ये बहुत बार सुन चुके हैं उनको तो लग रहा होगा यार ये सारी चीजें आ रही हैं, याद है, सब रिकॉल हो रही हैं, पर जो फर्स्ट टाइम चल रहा है उसको थोड़ा सा टफ लगेगी कि हाँ कितनी सारी चीजें कवर हो रही हैं, मेरे तो कुछ भी नहीं आता है। तो ऐसा नहीं करना है, आप लोग को एक एक बार या फिर दो बार लेक्चर में को निकलना है और उसके बाद में पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना टेलीग्राम से और उसको फिर अपने पास में रखना, उसको दो तीन बार आप लोग देख लेना, तो बहुत ही कंफर्टेबल आप लोग एग्जाम में फील करोगे। नेक्स्ट यहाँ पर बात की जा रही है हमारी कंट्री में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा अभी एक पिटीशन को एक्सेप्ट किया गया उसमें मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है वो ये बोल रही है कि हमारी कंट्री में जो सेक्शन चार सौ सत्तानवे है जिसमें एडल्ट्री का केस आता है इंडियन पिनल कोड के तहत, तो इसको जो आप लोग डिफेंस फोर्सेस को इसके अंडर मत डालो। एडल्ट्री क्या होता है, जब एक कोई पर्टिकुलर पर्सन, मान लीजिए एक हस्बैंड है और एक वाइफ है, तो हस्बैंड किसी दूसरी औरत के साथ में रिलेशन बनाता है अपनी वाइफ को छोड़कर, या फिर वाइफ किसी दूसरे इंसान के साथ में रिलेशन बनाती है अपने हस्बैंड को छोड़कर, तो ये एडल्ट्री वाले सेक्शन में आ जाता है। तो ये एडल्ट्री वाले सेक्शन में ये बोला गया कि डीक्रिमिनलाइज किया जा रहा है क्योंकि वो अपनी मर्जी से ये काम कर रहे हैं, इनके ऊपर कोई क्रिमिनल एक्टिविटी का केस नहीं लगना चाहिए। अगर किसी को लगता है ये गलत हो रहा है तो वो अपने रिलेशन को टर्मिनेट कर सकता है, यानी कि डाइवोर्स ले सकता है, पर लेकिन इसके ऊपर क्रिमिनल नहीं होना चाहिए। तो क्रिमिनल की कैटेगरी में से इसको हटा दिया था। ये यहाँ पर सेक्शन ये जो चार सौ सत्तानवे है जब ये बात की गई। और इंपॉर्टेंट बात क्या है यहाँ पर, ये क्यों हटाया गया इसको, डिक्रिमिनलाइज क्यों किया गया, क्योंकि केएस पुत्तास्वामी केस हमारी कंट्री में आया था। केएस पुत्तास्वामी केस जब आया उसके अंदर ये बोला गया कि प्राइवेसी जो है वो फंडामेंटल राइट है आर्टिकल इक्कीस के तहत। तो यानी कि ये प्राइवेसी की चीजें हैं, इसको अपने हिसाब से इंसान अपनी जिंदगी जी सकता है, कोई दूसरा उसमें इंटरफेयर क्यों करेगा, उसकी पर्सनल डिसीजन है। तो ये प्राइवेसी के अंदर आ गए। जब प्राइवेसी को फंडामेंटल राइट बना दिया तो क्रिमिनल कैटेगरी में रखने का कोई मतलब नहीं बनता है। तो उस केस के बाद में जो दो हज़ार सत्रह का केस था, दो हज़ार अठारह में फिर जजमेंट आया जिसके चलते सेक्शन चार सौ सत्तानवे को डिक्रिमिनलाइज कर दिया। पर लेकिन इसी के साथ में अगर आप लोग जाएंगे हमारी कंट्री में जब बात करेंगे तो पार्ट थर्ड में फंडामेंटल राइट रखे हुए हैं संविधान के अंदर में। फंडामेंटल राइट में आर्टिकल बारह से लेकर आर्टिकल पैंतीस तक आते हैं। इसमें आर्टिकल जो तैंतीस है यानी कि तैंतीस जो है वो बोलता है कि हमारी कंट्री में जो गवर्नमेंट है वो अपने जो आर्म फोर्स पर्सनल है उनके लिए फंडामेंटल राइट के अंदर मॉडिफिकेशन कर सकती है, क्योंकि उनको अलग अलग कंडीशन में उनको रखना होता है जो आर्म फोर्स पर्सनल होते हैं। तो इसलिए यहां पर ये जो बात की गई इसमें ये बोला गया कि जो एडल्ट्री का कॉन्सेप्ट है वो आर्म फोर्स पर्सनल के लिए वो अपने हिसाब से फॉलो करेंगे, ना कि जो जनरल पब्लिक के लिए होता है वो फॉलो करेंगे। तो उसके ऊपर पिटिशन गई है और सुप्रीम कोर्ट इसको सुन रहा है। आगे जो डिसीजन आएगा वो फिर हम लोग न्यूज़पेपर वगैरह में कवर कर ही लेंगे, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट न्यूज है यहां पर बात की जा रही है Ministry of Statistics and Programme Implementation के बारे में। इसके द्वारा N C A V E S India forum के बारे में बात की जा रही है। तो ये N C A V E S क्या है पहले तो ये समझिए। इसको बोलते हैं नेचुरल इसको बोलते हैं नेचुरल कैपिटल अकाउंटिंग एंड जो वैल्यूएशन ऑफ इकोसिस्टम सर्विस के बारे में बात की जा रही है। सबसे पहले दो हज़ार सत्रह में इसको यूरोपियन यूनियन के द्वारा इनिशिएट किया गया था इस प्रोजेक्ट को, ताकि जो इन्वायरमेंट और इकोनॉमी जो है उनको समझा जा सके और इन्वायरमेंट के नाम पर इकोनॉमी और इकोनॉमी के नाम पर इन्वायरमेंट को बर्बाद न करें और सस्टेनेबल डेवलपमेंट को ग्रोथ के लेकर लेते हैं, यानी कि सस्टेनेबली इकोनॉमी को ग्रोथ भी करना है। हमारी कंट्री में कौन इंप्लीमेंट करा है इसको, तो Ministry of Statistics and Programme Implementation इसको इंप्लीमेंट करा है, जो N C A V S project है। तो ये अभी न्यूज में इसीलिए आया क्योंकि हमारी कंट्री में जो Ministry of Statistics and Programme Implementation है उसके द्वारा यहां पर कोलैबोरेट किया गया यूनाइटेड नेशन स्टैटिस्टिक्स डिवीजन के साथ में और यूरोपियन यूनियन के साथ में, ताकि इस प्रोजेक्ट को इंप्लीमेंट किया जा सके। ठीक है, आ गई पूरी राम कहानी समझ में, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। छोटी छोटी सी प्यारी प्यारी न्यूज है यार, रटना ही नहीं है, बस समझना है। एक बार को समझ लोगे तो फिर वहां छुमंतर छुमंतर करके सारे आंसर दोगे आप लोग एग्जाम में बैठ के, यानी कि रटोगे तो फिर भूल जाओगे। तो देखिए रटना मैंने आज तक नहीं किसी को बोला कि चीजें रट लो, आप लोग चीजों को इतनी बार पढ़ लो कि याद हो जाए, ठीक है, रटना नहीं है। पर नेक्स्ट जो यहाँ पर बात की जा रही है, बात की जा रही है इंडियन जो ओमन, इंडियन और जो ओमन है, यानी कि जो ओमान है उसके रिलेशन के बारे में बात की जा रही है। स्ट्रेटेजिक जो कंसल्टेटिव जो ग्रुप है ये अभी देखने को मिला हमारी कंट्री और ओमान के बीच में। और यहाँ पर जो यहाँ पर ट्रांसपोर्ट बबल या फिर एयर ट्रांसपोर्ट जो एग्रीमेंट है उसको सामने निकाल कर लाया गया। तो आप लोगों से क्वेश्चन इसके ऊपर डायरेक्ट पूछा जा सकता है कि ये ट्रांसपोर्ट बबल है क्या। आप लोगों को पता है कि कोविड नाइनटीन के चलते जो है बहुत सारी जो ट्रांसपोर्ट की सर्विस थी वो सस्पेंड कर दी गई, पर लेकिन फिर भी जरूरी जितना है वो सर्विस स्टार्ट रखनी है, यानी कि जो नॉर्मल जनरल पब्लिक के लिए सस्पेंड कर दो इनको, पर लेकिन कमर्शियल जो पैसेंजर जो सर्विस है उनको रेगुलरली स्टार्ट करना पड़ेगा, तो उनको सस्पेंड नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो उसी के चलते यहाँ पर जो एयर बबल बनाया गया, यानी कि उन कंट्री में जिनमें जो खासकर कोविड नाइनटीन की बीमारी नहीं फैली है वहां पर आप लोग इस तरीके से काम कर सकते हैं, तो ये याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो सर्विस जाती है तो पोर्ट ये, ये यहाँ पर ड्यूकम, ठीक है, तो ये कहां पर है, ये ओमन के अंदर है, ठीक है, डी यू क्यू एम, ठीक है। तो यहां पर हमारी कंट्री के जो बेसिकली सर्विस पहुंच रही है, तो इसके बारे में यहां पर न्यूज में था। तो ट्रांसपोर्ट बबल या फिर ट्रांस जो एयर ट्रेवल अरेंजमेंट है ये पूछे तो कोविड नाइनटीन के चलते सिचुएशन बनी, जिसके चलते नॉर्मल फ्लाइट को यहां पर सस्पेंड किया गया टेम्परेरी तौर पर, और जो नॉर्मल जिसे जो रिक्वायरमेंट है उनको स्टार्ट किया गया। जो महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर हैं ठाकरे साहब, उनके द्वारा यहां पर था ओस्मानाबाद का नाम चेंज करके यहां पर इनके द्वारा किया गया, यहां पर यह है धाराशिव, ठीक है। तो यहाँ पर इसके चलते सिक्स्थ जो यहाँ पर सेंचुरी की जो केव है उसके नाम पर इसका नाम रखा गया, ठीक है। तो ये इसका नाम याद रखिएगा आप लोग यहाँ पर, ये बेसिकली क्वेश्चन भी आप लोगों से बन सकता है। और अभी जो संभाजी नगर की बात की जा रही है औरंगाबाद को लेकर, तो कई सारी ऐसी चीजें आप लोगों को देखने को मिलती है। गवर्नमेंट जो है वो मजे कर रही है, अलग अलग एरिया में नाम चेंज कर रही है। अगर आप लोग बात करिए जो ओसाना जो यहाँ पर ओस्मानाबाद या फिर जो धाराशिव के बारे में बात की जा रही है, ये यहाँ पर काफी पुरानी केव है जो कि बुद्धिस्ट या फिर जैन दोनों के लिए यहाँ पर मानी जाती है। स्टार्टिंग में बोला जाता है कि पहले ओरिजिनली बुद्धिस्ट के लिए थी, पर बाद में कुछ जो केव्स हैं वो यहाँ पर जैन्स के लिए भी यूज की गई, जो जैन धर्म के अनुयायी हैं, ठीक है। तो ये कहां पर है, महाराष्ट्र के अंदर। अगर बात करें ministry of commerce and Piyush Goyal के अंडर में जो आती है यहाँ पर, ये इस जो ministry of oil and Piyush Goyal साहब के इनके द्वारा इनोग्रेट किया गया प्रारंभ प्रारंभ स्टार्टअप इन इंडिया, ये इंटरनेशनल समिट। तो इसके ऊपर जो फोकस दिया गया, तो प्रारंभ जो था स्टार्टअप को कैसे डेवलप करना है हमारी कंट्री में, कैसे आगे लेकर चलना है। तो न्यू दिल्ली में ये समिट हुई दो दिन की, और इसमें बिम्स्टेक यानी कि Bay of Bengal initiative for multi sectoral जो टेक्निकल एंड इकोनॉमिक जो कोऑपरेशन है, ये वाले सारे मेंबर के द्वारा भी यहां पर पार्टिसिपेट किया गया। आप लोगों को मैंने बहुत बार पढ़ाया जब बिम्स्टेक के बारे में बात करते हैं, तो बिम्स्टेक के बारे में अगर बात करें या फिर आप लोगों से पूछा जाए सार्क के बारे में, तो दोनों में डिफरेंस आप लोगों को यहां पर भी मैंने कई बार बताए हैं, पर फिलहाल हम लोग बिम्स्टेक के बारे में अभी बात करेंगे। तो बिम्स्टेक जो है यहाँ पर एक ऐसा ग्रुप है जिसमें हमारी कंट्री के आसपास वाली कंट्री आप लोगों को यहाँ पर कई सारी देखने को मिलेगी। तो मेंबर कौन है, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, म्यांमार, नेपाल, श्रीलंका और थाईलैंड, ये मेंबर है। हिंदी और इंग्लिश यहाँ पर यूज की जाती है लैंग्वेज। इसका जो सेक्रेटरिएट है वो ढाका यानी कि बांग्लादेश के अंदर में है, और प्रेजेंट टाइम पे जो चेयरमैनशिप है वो है किसके पास में, श्रीलंका के पास में।
अभी आगे आने वाले टाइम में देखते हैं इसके बाद पहुंचती है। तो बिम्स्टेक जो है ये काफी इंपॉर्टेंट बॉडी इसलिए मानी जा रही है क्योंकि आज की डेट में जो सार्क है, South Asia Association Regional Cooperation, वो ढंग से काम नहीं कर रही है। तो इसके चलते यहाँ पर ये माना जाता है कि कम से कम बिम्स्टेक को आगे लेकर चलते हैं, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर बिम्स्टेक जो है वो काफी ज्यादा न्यूज में रहती है। तो नेपाल में इसकी लास्ट मीटिंग हुई थी दो हज़ार अट्ठारह में, अब दो हज़ार बाईस में इसकी नेक्स्ट मीटिंग होगी श्रीलंका कोलंबो के अंदर में, ठीक है। इसके पहले म्यांमार में दो हज़ार चौदह में हुई थी। तो यानी कि लगातार नहीं होती है, कई कई साल के गैप पर आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगी, लगभग चार चार साल के गैप पर तो नॉर्मली रहती है, ठीक है। दो हज़ार चार से दो हज़ार आठ, दो हज़ार आठ से फिर दो हज़ार चौदह, दो हज़ार चौदह से दो हज़ार अठारह, दो हज़ार अठारह से दो हज़ार बाईस, ओके। तो ये इसके बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन। नेक्स्ट अगर बात करें हमारी कंट्री में जो हमारी कंट्री के जो रक्षा मंत्री है राजनाथ सिंह द्वारा, उनके द्वारा अनवील किया गया जो इंडिया की फर्स्ट इंडिजिनस डिजाइन और डेवलप की गई ड्राइवरलेस कार। ड्राइवरलेस कार मतलब ड्राइवर नहीं बैठेंगे इसमें। तो ये जो बेसिकली कार है यहाँ पर ड्राइवरलेस मेट्रो कार जिसको बोला गया, तो Mumbai Metropolitan Regional Development Authority को यहाँ पर दी गई, यानी कि इनके यहाँ पर इसको बेसिकली लॉन्च किया गया। तो मुंबई के अंदर फर्स्ट ड्राइवरलेस कार हमारी कंट्री की, ठीक है। तो क्वेश्चन बने तो याद रखना। इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट जिसको शॉर्ट फॉर्म में I am D बोलते हैं, तो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंडर में आता है। इसका एक सौ छियालीसवां फाउंडेशन डे पंद्रह जनवरी को सेलिब्रेट किया गया। तो यहां पर अगर बात करें इसके बारे में, तो इसने अपने इनॉग्रेशन सेशन में यहां पर डोपलर वेदर रडार ये यहां पर मुक्तेश्वर उत्तराखंड, कुफरी हिमाचल प्रदेश में यहां पर लगाई। इसी के साथ में multi mission meteorological data receiving and processing centre जो है ये सिस्टम जो है बनाया गया I am D का कोलैबोरेशन में इसरो के साथ में, जिसको M M D R P S बोला गया। इसी के साथ में इनके द्वारा लॉन्च किया गया यहाँ पर पोर्टल जिसको जनरल मौसम के नाम से जाना गया, I am D general मौसम, ठीक है। तो ये नाम दिया गया जो कि सी एस I R के और इसके साथ में N I S C A I R यानी कि National Institute of Science Communication and Information जो रिसर्च है, तो यहाँ पर ये न्यू दिल्ली में इसके साथ में मिलकर काम किया गया। ये तो सारी राम कहानी आप लोगों ने सुन ली, इंपॉर्टेंट बात है, इसके बारे में जान लेते हैं थोड़ा सा। इंडियन मीट्रोलॉजिकल जो डिपार्टमेंट है ये Ministry of Earth and Science के अंडर में आते हैं, पहली बात। दूसरी, ये ऐसा नहीं कि हमारी हमारी कंट्री के लिए काम करते हैं, ये हमारी कंट्री और इसी के साथ में अंटार्कटिका वाले रीजन तक कई सारे एरिया के बारे में बताते हैं, जैसे मलक्का स्टेट हो गया, बे ऑफ बंगाल हो गया, अरेबियन सी हो गया, पर्शियन गल्फ हो गया, तो इनके बारे में भी ये ऑफिस इनके बारे में इंफॉर्मेशन देता है। और जो इंटरनेशनल लेवल पर जो वर्ल्ड मीट्रोलॉजिकल जो डिपार्टमेंट है उसमें से जो छह ऑर्गेनाइजेशन है, तो सिक्स रीजनल ऑर्गेनाइजेशन में से एक हमारी कंट्री का I am D भी है। I am D का जो हेडक्वार्टर अगर आप लोग बात करें या फिर जो लोकल ऑफिस के बारे में बात करें तो इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा, हेडक्वार्टर तो न्यू दिल्ली के अंदर है, पर लेकिन लोकल ऑफिस के मुंबई, कोलकाता, नागपुर और पुणे में भी आप लोग को देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो न्यू दिल्ली हो गया, मुंबई हो गया, कोलकाता का, चेन्नई के अंदर नहीं है कुछ भी इसका, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन बन जाते हैं। क्वेश्चन ये पूछ लिया जाएगा क्या इंडिया इंडिया के लिए काम करता है? बिल्कुल नहीं भाई साहब, दूसरे एरिया के लिए भी काम करता है यहाँ पर ये, ठीक है। नेक्स्ट यहां पर बात की जा रही है इलाहाबाद हाईकोर्ट के द्वारा भी बड़ा ही एक प्यारा डिसीजन दिया गया। अगर दो पर्सन शादी कर रहे हैं तो यहां पर उनको अपनी शादी का बेसिकली इंफॉर्मेशन देनी पड़ती थी, तीस दिन का मैंडेटरी नोटिस पब्लिक में रखना पड़ता था कि वो इंटर रिलीजन जाकर मैरिज कर रहे हैं, किसी दूसरे धर्म में शादी कर रहे हैं। तो पब्लिक को अगर किसी को लगता था कि कोई गलत लग रहा है उनको, तो वो उसके ऊपर आकर अपना बेसिकली ग्रेवेंस उसके ऊपर अपनी जो बातें रख सकते थे। तो यहाँ पर इलाहाबाद हाईकोर्ट के द्वारा यह बोला गया कि स्पेशल मैरिज एक्ट में जो रिक्वायरमेंट होता है थर्टी डेज का जो नोटिस होता है, तो ये जो मैंडेटरी नोटिस यहां पर दिया जाता था नॉर्मली जो शादी के लिए, तो ये प्रोविजन यहां से हटा दिया गया, मैंडेटरी नोटिस नहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि शादी जो है किसी का पर्सनल अफेयर है, उसमें सामने वाला आकर क्या बोलेगा। तो कई सारी ऐसी चीजें जैसे आधार केस जो था हमारी कंट्री में, उसमें राइट टू प्राइवेसी को फंडामेंटल राइट बना दिया, जिसको केस पुट्टास्वामी केस भी आप लोग बोलते हैं। तो आर्टिकल इक्कीस के तहत यहाँ पर राइट टू लाइफ के तहत राइट टू प्राइवेसी आ गया, जैसे कोई पर्सन पैदा हो रहा है तो उसकी प्राइवेसी उसके साथ में पैदा होगी। हादिया मैरिज केस दो हज़ार अठारह का, इसमें बोला कि right to choose a partner आपके पास फंडामेंटल राइट है कि अपना पार्टनर चूज कर सकते हैं, तो इसमें कोई इंटरफियर नहीं करेगा। Navtej Singh Johar versus Union of India, इसमें सेक्शन तीन सौ सतहत्तर को डीक्रिमिनलाइज कर दिया, जिसमें होमोसेक्सुअलिटी के बारे में बात करते हैं। आप लोग चाहे लड़के के साथ में शादी कीजिए या लड़की के साथ में शादी कीजिए, इनके दो लड़के आपस में शादी करें या लड़की लड़की आपस में शादी करें, ये उनका प्राइवेट मैटर है, उसमें कोई इंटरफियर नहीं करेगा। तो ये भी प्राइवेसी के अंडर आ गया। तो ये यहाँ पर ऐसे केस निकल कर आए, जिसके चलते यहाँ पर बोल दिया जब शादी को आप लोगों ने बोल ही दिया है फंडामेंटल राइट है, तो फिर क्यों इसका नोटिस देना पड़ रहा है जनता के लिए कि जनता को बताओ कि हम लोग दूसरे रिलीजन में शादी कर रहे हैं। तो यहां पर इलाहाबाद हाईकोर्ट ने इसको स्टक डाउन कर दिया। तो ये इंपॉर्टेंट केस है जिनके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन भी आप लोगों से एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट यहां पर बात की जा रही है नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स के बारे में, जिसको एन डी आर एफ आप लोग बोलते हैं। तो इसका राइजिंग जो डे था ये उन्नीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस में यहां पर ये सेलिब्रेट किया गया। तो मिनिस्ट्री जो रेस्पॉन्सिबल थी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के अंडर में आती है। पहले तो याद रखिएगा नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स जो है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के अंडर में आती है। दूसरा इसका हेडक्वार्टर कहां पर है, ये न्यू दिल्ली के अंदर में है। तीसरी जो इंपॉर्टेंट बात है, अगर इसके अंदर कोई फंडिंग आप लोग करनी है तो नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फंड रहता है। तो सेक्शन छियालीस के तहत डिजास्टर मैनेजमेंट जो एक्ट है उसके तहत यहाँ पर फंडिंग ली जाती है, जो दो हज़ार पाँच का है। दो हज़ार चार में सुनामी आई तो लगा कोई ऐसा चीजें होनी चाहिए, तो उसके बाद में ये ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई। ठीक है, ये जो न्यूज है ये थोड़ी सी आप लोगों को देखने में अटपटी लग सकती है, पर लेकिन इंपॉर्टेंट भी है, तो इसके बारे में हम लोग यहाँ पर बात करेंगे। सबसे पहली जो न्यूज है यहाँ पर बात की जा रही है बिहार के बारे में। तो बिहार के बारे में स्टेट बर्ड फेस्टिवल देखने को मिला जिसका नाम था कालरव। कालरव जो था ये स्टार्ट किया गया नेगी और नकटी बर्ड सेंचुरी के अंदर में। ठीक है, तो जो यहाँ पर नेगी जो नकटी बर्ड सेंचुरी है ये अलग अलग है, एक को नेगी डैम और दूसरी को नकटी डैम बोलते हैं, पर लेकिन इतने ज्यादा मिले हुए हैं एक दूसरे के साथ में कि अलग अलग बोल पाना इनको मुश्किल हो जाता है, तो इसलिए यहाँ पर ये इनको एक ही नाम से पुकारा जाता है। तो कहाँ पर है, बिहार के अंदर है। कहाँ पर है, बिहार के अंदर जमुई डिस्ट्रिक्ट के अंदर। क्या कोई ऐसा फैमिली मेंबर है जो यहाँ पर वीडियो देख रहा है हमारे परिवार का, एस एल वी परिवार का? बताइए जरा इसके बारे में थोड़ा सा कुछ और <laughs> फेस्टिवल के बारे में। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पर ये बात की जा रही है, थोड़ी सी अटपटी है जिसके बारे में बात कर रहा था। एक बीमारी होती है जानवरों को जिसका नाम है यहाँ पर लुम्पी स्किन डिजीज, जिसको एल एस डी बोला जाता है। आप लोग इस बीमारी को यहाँ पर देखते हैं, ऐसे ऐसे फोड़े फोड़े टाइप के जो जानवर हैं उनकी स्किन पर हो जाते हैं और फिर आगे चलकर ये फोड़े जो हैं ये फूटने लगते हैं और ऐसे तरीके से नहीं ओपन होने लगते हैं इनके अंदर से, तो एक तरीके से ओपन हो जाते हैं, जिसे जिसे फूल नहीं खिलता है उस तरीके से खिलने लगते हैं। तो यानी कि ये जानवर की जान तक ले लेते हैं। ये पहली बार इंडिया में भी रिसेंटली यहाँ पर देखने को मिला। ठीक है, तो ये जो बीमारी थी यहाँ पर जिसको यहाँ पर लुम्पी स्किन डिजीज वायरस बोला गया, ये वायरस की वजह से बीमारी है। और जो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन है वो ये बोलता है कि अगर ये बीमारी होती है तो दस प्रतिशत चांसेस ऐसे भी होते हैं कि जानवर जो है मर जाता है। तो इसलिए ऐसी बीमारी से जो इन्फेक्टेड यहाँ पर है तो दस प्रतिशत चांस मरने के, नब्बे प्रतिशत नहीं है, ठीक है। तो ज्यादा फेटल तो बीमारी नहीं है, पर लेकिन जो दूध देने वाला जानवर है, किसी के घर में अकेली एक भैंस है, उसकी जान चलेगी तो क्या होगा, तो उसको रोकने की कोशिश करनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट ये थोड़ी सी और अटपटी न्यूज आप लोग यहाँ पर लग सकती है। ये बात की जा रही है मील बॉम्ब्स के बारे में। यूरोप के अंदर अगर आप लोग बात कीजिएगा तो यहाँ पर अभी जो उनकी पास्ता या फिर जो डिनर बॉल है उसमें आप लोग यहाँ पर एक जान जिनावर देखने को मिलेगा, कुछ ऐसा जिनावर। नॉर्मली अगर आप लोग देखिए जैसे एग होता है उसके अंदर से लार्वा निकलता है, फिर प्यूपा निकलता है और फिर आगे चल के एडल्ट तितली बन जाती है। इसी तरीके से यहाँ पर अगर कोई भी जानवर है तो जो लार्वा वाली फेज में होता है तो उसको खाने की कैटेगरी में यहाँ पर रख रहे हैं, बोल रहे हैं काफी ज्यादा प्रोटीन होता है इसमें और काफी अच्छा होता है सेहत के लिए। तो इस तरीके से यहाँ पर ये इनको खाया करेंगे अब यहाँ पर। तो यूरोप के अंदर इसको अलाउ कर दिया गया ह्यूमन फूड के लिए सर्व करने के लिए। आप लोगों की क्या राय है, क्या आप लोग अगर कोई ऐसा कोई बिस्किट नुमा कोई ऐसी चीज खाने के लिए देगा तो आप लोग खा पाएंगे, यस या फिर नो, तो आप लोग जरूर बताइएगा। मतलब थोड़ा सा तो अटपटा लगता है देखने में, देखने में भी अटपटा लग रहा है, खाना तो पता नहीं, बहुत सारे लोगों के अलग अलग इंटरेस्ट होते हैं तो कमेंट करना सही नहीं है। आप लोग बताइए आप लोगों की क्या राय है इसको लेकर। ओके, आगे चलते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट जो न्यूज है इसके बारे में आप लोग थोड़ा सा याद रखिए। बेसिकली बात क्या की जा रही है यहाँ पर, ये बात की जा रही है बात की जा रही है यहाँ पर यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के बारे में। तो अगर आप लोगों से कोई पूछे कि एक रिपोर्ट जो प्रस्तुत की गई जिसका नाम है एडेप्शन गैप रिपोर्ट, तो किसके द्वारा प्रस्तुत की गई है, तो यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के द्वारा इसको प्रस्तुत किया गया है। इसमें यह बोला है कि आने वाले टाइम में जो डेवलपिंग कंट्री है उनका जो कॉस्ट है एनवायरनमेंट को जो इंपैक्ट पड़ रहा है उसके लड़ने उसके साथ में लड़ने के लिए, तो दो हज़ार पचास तक का चार गुना हो जाएगा। यानी कि अगर आज की डेट में एनवायरनमेंट के जो उनकी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है, जैसे कि टेम्परेचर बढ़ गया, खेती अच्छी नहीं हो रही है, टेम्परेचर बढ़ने की वजह से सूखा पड़ रहा है और सारी बीमारी देखने को मिल रही है, तो ये चार गुना कॉस्ट हो जाएगी दो हज़ार पचास तक का, अगर इसको हम लोग नहीं रोक पाए तो इन्वायरमेंट यानी क्लाइमेट चेंज को, ठीक है। ये बोला गया किसके द्वारा, एडेप्शन गैप रिपोर्ट के द्वारा, जो कि यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के द्वारा पब्लिश की गई है। दूसरा ये इंपॉर्टेंट न्यूज है, डोनाल्ड ट्रंप ने जाते जाते ने पूरा रायता फैलाया। तो USA के जो प्रेसिडेंट है डोनाल्ड ट्रंप, उनके द्वारा जो क्यूबा है उसके ऊपर यहाँ पर ये स्टेट स्पॉन्सर टेररिज्म को सपोर्ट करने के लिए फिर से इसको टेररिस्ट की लिस्ट में डाल दिया गया। क्यूबा को दो हज़ार पंद्रह में प्रेसिडेंट बराक ओबामा के द्वारा बाहर निकाला गया था, इन्होंने फिर से इसको ब्लैक लिस्ट कर दिया है। ये ब्लैक लिस्ट जो किया गया है सीरिया, ईरान, नॉर्थ कोरिया और क्यूबा, यहाँ पर चार कंट्री देखने को मिलती है जो कि ब्लैक लिस्ट की कैटेगरी में USA की साइड से। जिसका क्यूबा देखने का मन है तो वो देख लीजिए यहाँ पर, ये आप लोगों को देखने को मिला गल्फ ऑफ मैक्सिको, तो इसके अंदर क्यूबा है यहाँ पर ये, ठीक है। थोड़ा सा जूम करके भी आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो ये एग्जैक्ट क्यूबा हो गया, हवाना इसकी कैपिटल है। अपनी कंट्री के साथ में अगर कंपेयर करिएगा तो आप लोगों को देखने को मिलेगा यहाँ पर अपनी कंट्री है, ठीक है, और यहाँ से ये हो गया आप लोगों के सामने क्यूबा, ठीक है। तो कंपेयर आप लोग कर सकते हैं। ओके, आगे जो बात की जा रही है ये लेह लद्दाख के बारे में, तो इंपॉर्टेंट न्यूज हो जाती है। बात की जा रही है पहली बार यहाँ पर जो क्लाइंबिंग फेस्टिवल देखने को मिला ये नुब्रा वैली के अंदर आप लोगों को देखने को मिला, सेलिब्रेट किया गया यहाँ पर सियोक रिवर, सियोक रिवर इसको या फिर जो यहाँ की नुब्रा रिवर से जाकर जाकर मिलती है, ठीक है। ये बेसिकली लद्दाख और काराकोरम रेंज के पास में आप लोगों को देखने को मिलेगा जिसको सेपरेट करती है। और सियोक रिवर किसकी ट्रिब्यूटरी है, यहाँ पर याद रखिएगा ये इंडस रिवर की ट्रिब्यूटरी है। तो ऐसे भी क्वेश्चन आप लोगों से पूछ ले आते हैं, तो कंफ्यूजन माइंड में नहीं होना चाहिए, ठीक है।
आगे चलते हैं, यहाँ पर ये भी इंटरेस्टिंग है यहाँ पर न्यूज। अभी आप लोगों को कई सारे राज्य में इलेक्शन देखने को मिलते हैं, तो तब तब यहाँ पर कई सारी ऐसी न्यूज आती हैं। तमिलनाडु में अभी रिसेंटली पोंगल और जो जल्लीकट्टू है यहाँ पर वो न्यूज में आ गया। जल्लीकट्टू में क्या होता है बेसिकली जो सांड होता है उसकी टाइम जो यानी कि उसकी जो ऊपर की जो पोर्शन होता है, इसे ये सांड हो गया, ठीक है। इसके जो ऊपर यहाँ पर ये पोर्शन होता है इसे इस तरीके से अगर आप लोग देखिएगा, ठीक है, वाह क्या कलाकारी है, ठीक है। <laughs> तो ये जो होता है इसको इसको पकड़कर कंट्रोल किया जाता है। तो जल्लीकट्टू ट्रेडिशन में देखने को मिलता है। तो यहाँ पर जब केस पहुंचता है तो यहाँ पर जो पर्सन है तो फंडामेंटल राइट में आप लोग जाएंगे आर्टिकल बारह से लेकर आर्टिकल पैंतीस तक पार्ट थर्ड में, तो उसमें आर्टिकल उनतीस बोलते हैं कि राइट है पर्सन के, कल्चर राइट है उनके आप लोगों को देखने को मिलेंगे। और उन कल्चर राइट में जो राइट है पर्सन के तो एनिमल के राइट से उनको ऊपर रखा जाता है, ठीक है। तो उसके चलते यहाँ पर अगर कोई अपनी कल्चर, कोई अपनी लैंग्वेज, कोई इन चीजों को प्रोटेक्ट करना चाहता है, कंजर्व करना चाहता है तो वो कर सकता है। तो ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट हो गया आप लोगों से एग्जाम में पूछे, और पॉलिटी में मैंने आप लोगों को डिटेल में पढ़ाई रखी है सारी चीजें, तो कोई कंफ्यूजन माइंड में नहीं होना चाहिए। ये मैप बेस्ड क्वेश्चन बन सकता है आप लोगों से। नाइन तो ऑफिशियल यानी कि नाइन तो ऑफिशियल लोग और इसी के साथ में एक गवर्नर यहाँ पर USA के अंदर में मिशिगन स्टेट के अंदर में यहाँ पर उनको उनके खिलाफ इन्वेस्टिगेशन आ गई, क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन। आखिर ऐसा क्यों? एक क्राइसिस है जिसको बोला गया यहाँ पर फ्लिंट वाटर क्राइसिस। तो कोई पूछे फ्लिंट वाटर क्राइसिस क्या है तो इसके बारे में आप लोगों से बात करूंगा। बेसिकली फ्लिंट वाटर क्राइसिस ये है कि दो हज़ार चौदह में जो सिटी ऑफ फ्लिंट है उसके साथ में क्या किया गया, उसके साथ में चेंज किया गया, क्योंकि उसके उसके पास में जो वाटर सप्लाई आती थी वो मिशिगन से आती थी, तो मिशिगन से चेंज करके वाटर सप्लाई लेक ह्यूरोन से कर दी। फ्लिंट रिवर की सप्लाई जो थी बेसिकली यहाँ पर इसके अंदर जो पानी जा रहा था तो लेक ह्यूरन से यहाँ पर बेसिकली इसके अंदर पानी जाने लगा। और जैसे ये सप्लाई की तो जो पाइप वगैरह ले जाए जा रहे थे उनके अंदर से काफी जंग वगैरह लगी हुई चीजें यहाँ पर पहुंची, लोगों के अंदर जो बेसिकली कंटेमिनेटेड वाटर पहुंचा और लेड यानी कि सीसे मिला हुआ पानी गया, तो काफी सारे लोग बीमार हो गए। तो ये है कहां पर? तो ये तो है लेक ह्यूरोन, ये है लेक मिशिगन। तो पहले मिशिगन से था, फिर ह्यूरोन से सप्लाई कर दिया। इनको फाइव जो एक ग्रेट लेक के नाम से भी जाना जाता है, ये कनाडा और USA के बॉर्डर पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो लेक सुपीरियर, लेक ह्यूरोन और लेक जो ओंटेरियो और इसी के साथ में लेक एरिक, ये चार लेक ऐसी है जिससे कनाडा और USA की बाउंड्री कट होती है। पर लेकिन लेक मिशिगन जो है वो completely United State of America के अंदर में, तो ये याद रखना, मैप बेस्ड क्वेश्चन बड़ा ही प्यारा बन जाता है, ठीक है। और जिसको एग्जैक्ट लोकेशन देखनी है तो वो यहाँ पर इनको देख सकते हैं। ये है लेक जिनके बारे में मैंने आप लोगों से बात करी, ये सारी लेक हैं आप लोगों के सामने, ठीक है। अपनी कंट्री के साथ में कंपेयर करके अगर आप लोग इनको देखेगा तो आप लोग समझ पाएंगे अपनी कंट्री के साथ में, तो अपनी कंट्री है यहाँ पर, ठीक है। तो ये अपनी कंट्री हो गई और यहाँ पर USA के साथ में जाएंगे हम लोग तो यहाँ पर होगी ये लेक, ओके। तो आइडिया रखिएगा जरूर इसके बारे में। ये भी बड़ी प्यारी प्यारी न्यूज है और डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से एग्जाम में बन सकते हैं इनके बारे में। सबसे पहले जो एक इंपॉर्टेंट न्यूज मुझे लगी यहाँ पर ये बात की जा रही है, ये कलरिया पट्टू। आप लोग जो विद्युत जामवाल को कितने लोग जानते हैं, जो एक्टर है, वो जो बेसिकली जो क्रियाक्रम वो दिखाते हैं, आप लोगों ने मूवी में देखा होगा जो उनका कार्यक्रम चलता है, तो वो सारा कार्यक्रम उनका कलरी पट्टू, ये बेसिकली मार्शल आर्ट जो फॉर्म है केरला के अंदर में, तो तीन हजार साल पुरानी है, इसको फिर से रिवाइव करने की बात की जा रही है। तो इसके लिए एकेडमी स्टेब्लिश की जा रही है केरला की कैपिटल के अंदर में, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों से बन सकता है। तो ये मार्शल आर्ट है केरला के अंदर, ठीक है। इसी के साथ में यहां पर बात की जा रही है जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जो कि कोलकाता के अंदर में है, उसके द्वारा रिसेंटली अभी बात की गई, एक पर्टिकुलर एक पार्टिकल मिला जिसका नाम भी आप लोगों ने सुना होगा, इसको बोला जा रहा है मुकुंदपुरा सी एम टू, ठीक है। तो मुकुंदपुरा जो विलेज है जयपुर के अंदर, यहां से ये एक पर्टिकुलर पार्टिकल मिला जिसके ऊपर स्टडी की जा रही है, ये एस्ट्रॉइड बोला जा रहा है, ठीक ठीक है। तो अर्थ का यहाँ पर जो एस्ट्रॉइड है बेसिकली ये बोला जा रहा है जो नियर अर्थ पर यहाँ पर जो एस्ट्रॉइड जो बेल्ट होती है, तो इसको इसको एस्ट्रॉइड रिग्यू या फिर जो बैन, ठीक है, तो इनसे रिलेटेड यहाँ पर इनका कंपोजिशन इसमें देखने को मिल रहा है, तो उसके चलते यहाँ पर ये न्यूज में है। क्वेश्चन ये बन जाता है कि जो एस्ट्रॉइड बेल्ट है वो कहां पर देखने को मिलती है, तो मार्स और जुपिटर के बीच में आप लोग एस्ट्रॉइड देखने को मिलती है बेल्ट। और ये असिस्टेंट कमांडेंट के अंदर पता नहीं कितनी बार क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, कुछ तो क्वेश्चन फेवरेट बना रखे हैं उन्होंने। पोर्ट के बारे में पूछते हैं डायरेक्ट कि ये पोर्ट कहां पर है, ये कौन सा पोर्ट है, मेजर पोर्ट है, माइनर पोर्ट है, ठीक है। तो ये कई सारे ऐसे क्वेश्चन होते हैं, पेज पर आप लोग उठाकर देखोगे तो आप लोगों के माइंड में क्लैरिटी आ जाएगी। पेट्रोलियम कंजर्वेशन रिसर्च एसोसिएशन के बारे में बात की जा रही है, इसको पी सी आर ए आप लोग बोलते हैं। तो ministry of petroleum natural gas के द्वारा यहां पर यह सक्षम प्रोग्राम करके लॉन्च किया गया, जो कि ये बता रहा है कि किस तरीके से एडवर्स इंपैक्ट पड़ रहा है कार्बन फुटप्रिंट का, ठीक है। तो बिहेवियर चेंज करने की बात कर रहे हैं यहां पर जो सक्षम प्रोग्राम के तहत, ठीक है, S A K S H M, ताकि लोगों को सुधारा जा सके जो भी यहां पर आज के डेट में जो कार्बन डाइऑक्साइड निकल रही है। तो पेट्रोलियम कंजर्वेशन रिसर्च एसोसिएशन जो कि ministry of petroleum natural gas के अंडर में आती है और पेट्रोलियम मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान, तो उनके द्वारा यहां पर ये सक्षम लॉन्च किया गया, मतलब उनकी मिनिस्ट्री के, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। इंडोनेशिया में यहाँ पर ये सुलावेसी आइलैंड है, अर्थक्वेक की वजह से काफी प्रॉब्लम देखने को मिली और हैवी रेन भी यहाँ पर निकल कर आई। तो आप लोगों से क्वेश्चन बन सकता है, तो ये है इंडोनेशिया और यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा सुलावेसी आइलैंड, ठीक है। तो इसके बारे में याद रखिएगा। अपनी कंट्री के साथ में अगर कंपेयर करना चाहते हैं तो यहाँ पर अभी क्यूबा के बारे में मैंने आप लोगों से जिक्र किया ही, ठीक है। तो इंडोनेशिया आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा, अपनी कंट्री यहाँ पर है, इंडोनेशिया यहाँ पर है। इसी के साथ में एक क्वेश्चन आप लोगों से एग्जाम में कई बार पूछा जाता है रिंग ऑफ फायर के बारे में। तो ये जो रिंग ऑफ फायर है ये कहां पर आप लोगों को देखने को मिलते हैं, तो ये पर्टिकुलर आप लोग देखते हैं, ये रिंग ऑफ फायर आप लोगों को यहां पर देखने को मिलता है, यह है पैसिफिक ओशन के अंदर में, ठीक है, याद रखिएगा। पैसिफिक ओशन आप लोग यहां पर भी देखते हैं, जब जूम आउट करेंगे तो यहां पर एक साइड में अमेरिका वाले हो गए, नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, एक साइड में यूरोप का एरिया हो गया। तो यहां पर सबसे ज्यादा आप लोगों को देखने को मिलेंगे जो बेसिकली अर्थक्वेक आते हैं, भूकंप आते हैं, ज्वालामुखी फटती है, तो इसको रिंग ऑफ फायर के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। कुछ छोटी छोटी प्यारी प्यारी बातें हैं यहाँ पर। सबसे पहले तो रसिया जो है उसने बोला कि ओपन स्काई ट्रीटी से अपना हाथ खींचेंगे, क्योंकि USA के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने हाथ खींच लिया, तो इसके चलते ओपन स्काई ट्रीटी यहाँ पर न्यूज में थी, ठीक है। तो याद रखिएगा इसको, दो हज़ार बीस में यहाँ पर इससे USA बाहर निकला तो रसिया ने बोला हम भी बाहर निकलेंगे, तो ये न्यूज में थी। नेशनल रोड सेफ्टी वीक के बारे में मैंने आप लोगों से बात करी, अब मंथ के बारे में बात कर रहा हूँ। तो मंथ जो है वो अट्ठारह से लेके अट्ठारह जनवरी से लेके सत्रह फरवरी तक सेलिब्रेट किया जाता है। तो हमारी कंट्री में जो फंक्शन था वो union defence minister Rajnath Singh, इसी के साथ में union minister for road transport and highway Nitin Gadkari ji के द्वारा इसको लॉन्च किया गया, और micro small and medium enterprise भी नितिन गडकरी साहब के अंडर में है। तो रोड सेफ्टी वीक था पहले, अब इसको रोड सेफ्टी मंथ कर दिया। और रोड सेफ्टी मंथ की जो थीम रखी गई है सड़क सुरक्षा जीवन रक्षा, तो ये इंपॉर्टेंट है याद रखना। नमूरा इंडिया जो नॉर्मलाइजेशन जो बेसिकली इंडेक्स है, इसके द्वारा बोला कि कोविड नाइनटीन की वजह से जो इंपैक्ट पड़ रहा है ये काफी खतरनाक है और के सेप रिकवरी देखने को मिलेगी। तो नमूरा सर्विस इंडिया जो प्राइवेट लिमिटेड है उसके द्वारा ये तैयार किया जाता है। तो के सेफ इकोनॉमिक रिकवरी का मतलब क्या है, यानी कि जो प्रोफेशनल है, जो बिजनेसमैन है, वो तो सारे जल्दी जल्दी से रिकवर कर जाएंगे, और बल्कि देखा भी आप लोगों ने कितना ज्यादा फायदा उनको देखने को मिला, पर लेकिन जो दूसरे लोग हैं वो यहाँ पर दबे रह जाएंगे इसके चक्कर में, ठीक है, वो नहीं रिकवर कर पाएंगे। तो के सेफ रिकवरी का मतलब होता है कि इनके ऊपर ज्यादा फोकस आप लोगों को देकर चलना है, अगर रियलिटी में आप लोग चाहते हैं कि सही डायरेक्शन में चीजें चलती रहें। कुछ और इंपॉर्टेंट न्यूज यहां पर यूनाइटेड किंगडम के बारे में बात की जा रही है, तो उनके द्वारा हमारी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर साहब को इनवाइट किया गया। Forty seventh G seven meeting कहां पर होने वाली है, यहां पर याद रखिएगा यू के के अंदर होने वाली है जून के महीने में, तो फिर से आएंगी आप लोगों को न्यूज में, तब फिर डिस्कस करेंगे। तो यू के के अंदर जो पी फाइव मेंबर जो बेसिकली परमानेंट फाइव मेंबर जो है उनके द्वारा सपोर्ट किया जाए अगर बात करें तो यू के अकेला मेंबर है जो सपोर्ट करता है इंडिया को यू एन सिक्योरिटी में परमानेंट मेंबर के लिए, और कोई से सपोर्ट नहीं करता है, ना USA सपोर्ट करता है, ना आप लोगों को देखने को मिलेगा रसिया, चाइना तो करने का सवाल ही पैदा नहीं होता है, ठीक है, और इसके अलावा फ्रांस भी सपोर्ट नहीं करता है। तो यू के अकेला परमानेंट मेंबर है जो हमको परमानेंट सीट के लिए सपोर्ट करता है। फोर्टी जो सॉरी जी सेवन जो मीटिंग है यहाँ पर ये ये बेसिकली ये स्टार्ट की गई थी नाइनटीन सेवेंटी फाइव में, और दो हज़ार बीस में सबमिट हुई थी USA में, वहां पर भी हमारी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर को इन्वाइट किया गया था, पर लेकिन पेंडेमिक की वजह से वो चीजें नहीं हो पाई, ठीक है। जी सेवन कंट्री में कौन कौन है, U S A, Japan, Canada, U K, France, Germany, Italy. पहले इसको जी एट बोला करते थे, पर लेकिन जो रसिया था वो बाहर निकल गया दो हज़ार चौदह में क्रीमिया इश्यू की वजह से, क्योंकि वो क्रीमिया को हड़पना चाहता था जो कि यूक्रेन का पार्ट था, तो उसको बाहर निकाल दिया लात मार के। तो आज के डेट में जी सेवन कंट्री यहां पर रह गए हैं, तो ये याद रखना। नेक्स्ट इंडिया के अमेरिकन नाम है यहाँ पर राज अय्यर। राज अय्यर जो है फर्स्ट चीफ इंफॉर्मेशन जो ऑफिसर बन गए हैं USA के अंदर में। और इंपॉर्टेंट बात यह है दो हज़ार जुलाई में बीस में ये ऑफिस बनाया गया था। तो पहले जो चीफ जो बेसिकली इंफॉर्मेशन ऑफिसर कौन बने, राज अय्यर। तो आर्मी आफ्टर जो पेंटागन अगर बात करें USA की जो आर्मी है आफ्टर पेंटागन जो क्रिएट की गई है पोस्ट, तो याद रखना। USA की जो टेस्ला कंपनी है इलोन मस्क साहब की, उसके द्वारा हमारी कंट्री में मैन्युफैक्चरिंग जो यूनिट लगाने की बात की जा रही है तो बेंगलुरु के अंदर, कर्नाटका के अंदर, ठीक है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट न्यूज है जो कि काफी ज्यादा है आज के डेट में न्यूज में आप लोगों ने देखा होगा इसके बारे में। आगे चलते हैं, डी आर डी ओ के द्वारा यहां पर एक मोटर बाइक बनाई गई जिसका नाम रखा गया रक्षिता, ठीक है। तो रक्षिता को आप लोग यहां पर देख सकते हैं, ये है रक्षिता। अगर मोटरसाइकिल है यहां पर तो एक पूरा सिस्टम ऐसा लगा दिया गया यहां पर, पीछे सीट बांध दी ताकि अगर किसी का एक्सीडेंट हो रहा है, किसी को इंजरी हो रही है, तुरंत ले जा सके, क्योंकि गाड़ी अगर जाती है तो रोड पर कई बार ट्रैफिक देखने को मिल जाता है, तो कई सारे लोगों की जान चली जाती है। तो ये रक्षिता जो है लोगों की जान जाने से रोकेगी। सेंट्रल विजिलेंस जो कमिश्नर है उसके द्वारा सारी मिनिस्ट्री वगैरह को बोला गया कि भाई साहब जो जो हरकतें चल रही है ना इनको सुधारो, अगर कोई भी यहाँ पर हरासमेंट हो रहा है, कोई भी ऐसी चीजें तो उनको सुधारना है। तो C V C central vigilance commissioner जो है ये इसके ऊपर काम कर रहा है, ठीक है। इसके बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन अगर समझें तो क्रिएट किया गया था नाइनटीन सिक्सटी फोर में, और किसके द्वारा बोला गया था क्रिएट करने के लिए सी वी सी को, तो के सतनानम कमेटी है हमारी कंट्री में जो बनाई गई थी, जिसके बेस पर इसको बनाया गया। और नित्तुर श्रीनिवास राव जो थे वो फर्स्ट जो चीफ विजिलेंस कमिश्नर हमारी कंट्री में बने। तो यहाँ पर जो विजिलेंस कमिश्नर चेयरपर्सन होते हैं और दो विजिलेंस कमिश्नर आप लोगों को देखने को मिलेंगे। अपॉइंट कौन करता है यहाँ पर, तो विजिलेंस कमिश्नर को यहाँ पर विजिलेंस जो अपॉइंट किया जाता है तो प्रेसिडेंट को रिकमेंडेशन दी जाती है कमेटी के द्वारा, जिसमें प्राइम मिनिस्टर होते हैं, इसी के साथ में मिनिस्टर ऑफ होम अफेयर होते हैं और लीडर ऑफ अपोजिशन होते हैं। तो ये मिलकर यहाँ पर रिकमेंडेशन देते हैं, तो ये बात आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। तो इसी के साथ में जब हटाया जाता है तो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा रिकमेंडेशन दी जाती है, प्रेसिडेंट यहाँ पर देखते हैं तो तब हटाया जाता है, तो आसानी से नहीं हटते हैं, ठीक है। अगर बात करें पराक्रम दिवस, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो याद रखिएगा। पराक्रम दिवस जो है हमारी कंट्री में तेईस जनवरी दो हज़ार इक्कीस में सेलिब्रेट किया गया, क्योंकि एक सौ पच्चीसवीं बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट की गई यहाँ पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की, तो इसके चलते पराक्रम दिवस जो है वो सेलिब्रेट किया गया, ठीक है। अगर बात करें स्टार जो टोर्टोइज है यहाँ पर ये, तो ये हमारी कंट्री में आंध्र प्रदेश से ये उड़ीसा पहुंचे स्मगलिंग करके। तो अगर कोई भी ऐसा कछुआ वगैरह उसकी स्मगलिंग की जाती है तो wild life protection act nineteen seventy two का वो इसको बोलता है कि ऐसा काम मत करो, ठीक है। तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट याद रखना, ओके। तो यहाँ पर जो convention on international trade and endangered species fauna and flora है, ये भी बात करता है कि जो इंडेंजर्ड स्पीसीज वगैरह है उनको भाई साहब छोड़ दो कम से कम। इंडिया बोल रहा है कि इसको अपेंडिक्स अपेंडिक्स सेकंड में डालो, जो जो अपेंडिक्स फर्स्ट में डालो जो सेकंड में, क्योंकि फर्स्ट में ज्यादा टाइट प्रोविजन रहते हैं जिससे कि ऐसी हरकतें नहीं देखने को मिले। इंडस रिवर न्यूज में रहती है तो इंडस वाटर ट्रीटी के बारे में याद रखिएगा। इंडिया और पाकिस्तान के बीच में उन्नीस सौ साठ में साइन की गई थी। इंडिया के प्राइम मिनिस्टर जो यहाँ पर हमारी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू और पाकिस्तान के जो थे प्रेसिडेंट अयूब खान के द्वारा साइन की गई थी, और जो मीडिएटर था वो था वर्ल्ड बैंक। तो रवि, ब्यास और सतलज हमारी कंट्री के हिस्से में आ गया था, और इसी के साथ में इंडस चेनब जो झेलम था वो पाकिस्तान के हिस्से में आ गया था। तो ये इंपॉर्टेंट कुछ बातें हैं जो आप लोगों से क्वेश्चन के फॉर्म में एग्जाम में पूछी जा सकती हैं। एक ये बड़ी ही खतरनाक बीमारी अभी यहां पर सामने निकल कर आई जिसका नाम है डी एम डी, इसको बोलते हैं ड्यूशेन मस्कुलर डिस्ट्रोफी, ठीक है। तो बॉडी में कई सारे पोर्शन जो है वो ढंग से डेवलप नहीं हो पाएंगे इस तरीके से, और ये बड़ी ही रेयर डिजीज है, ये सबको देखने को मिलती है। पाँव में ऐसा कर्व काफी खतरनाक देखने को मिलेगा जिससे बच्चा जो है वो ढंग से चल भी नहीं पाएगा। तो इस बीमारी से ग्रसित यहाँ पर अभी जो यहाँ पर दो बच्चे देखने को मिले, तो उनको ठीक करने के लिए बहुत ज्यादा पैसे की जरूरत थी। तो बोला गया कि क्राउड फंडिंग होनी चाहिए, यानी कि सबसे डोनेशन मांगा जाए तो इनका इलाज करा जाए। तो दिल्ली हाईकोर्ट में उनके द्वारा गुहार लगाई गई कि इनका कोई अब तक ढंग से इलाज भी नहीं है। तो ministry of health and family welfare के द्वारा इस रेयर डिजीज को, जिसको डी एम डी बोलते हैं, इसके इलाज में हेल्प करनी चाहिए हमारी। आखिर ऐसा क्यों बोला गया? क्योंकि right to health and the जो हेल्थ केयर है यहाँ पर ये फंडामेंटल राइट की कैटेगरी में आता है, जो कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा भी रिकॉग्नाइज किया गया है कि राइट टू लाइफ जो है उसमें राइट टू हेल्थ भी रहता है। तो आर्टिकल इक्कीस के तहत यहाँ पर इनकी हेल्प करनी चाहिए, ठीक है। तो ये इसके बारे में इंपॉर्टेंट है, तो फंडामेंटल राइट की कैटेगरी में है। इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन जो है ये थीम है इसकी, जो चौबीस जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। बात की जा रही है रिकवर एंड रिवाइटलाइज एजुकेशन जो बेसिकली कोविड नाइनटीन की वजह से जो खराब हुई है, तो उसको फिर से रिवाइटल जो रिवाइटलाइज करना है और रिकवर करना है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है। नेशनल गर्ल चाइल्ड डे जो है ये ट्वेंटी फोर्थ जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। जब कैसे इनइक्वलिटी देखने को मिलती है गर्ल्स से रिलेटेड, उनको एजुकेशन ढंग से नहीं दी जाती है, ढंग से ध्यान नहीं रखा जाता है, तो उसको कैसे खत्म करना है, तो उसके बारे में ये बात करता है। तो ये इंपॉर्टेंट है जिसके बारे में याद रख सकते हैं। आगे चलते हैं, यहाँ पर ये बात की जा रही है अभी रिसेंटली एक हाथी फंसा हुआ था, निकाला गया यहाँ पर, कहां पर? नुगु रिजर्व से। कहां पर है ये? यहाँ पर ये बांदी टाइगर जो रिजर्व फॉरेस्ट है उसके पास में रिजर्व जो है।
कहां पर है? कर्नाटका के अंदर। तो ये टाइगर रिजर्व है। तो टाइगर रिजर्व के बारे में थोड़ा सा आप लोगों को बता देता हूं। टाइगर के बारे में, टाइगर सेंसस अभी हमारी कंट्री में प्रस्तुत किया गया दो हज़ार अठारह में। तो यहाँ पर पहला टाइगर सेंसस दो हज़ार छह, दूसरा दो हज़ार दस, दूसरा तीसरा दो हज़ार चौदह और चौथा दो हज़ार अठारह में। हमारी कंट्री में सबसे ज्यादा टाइगर मध्य प्रदेश में, दूसरे नंबर पर कर्नाटका, तीसरे नंबर पर उत्तराखंड। तो ये याद रखिएगा। बाकी जोन से राज्य से आप लोग आते हैं उसके बारे में भी आइडिया रख सकते हैं। तो कंट्री में जो हमारी कंट्री में बात करें तो यहाँ पर बात की जाए जो कर्नाटका है वो सेकंड हाईएस्ट है आफ्टर मध्य प्रदेश, ठीक है। बांदी टाइगर रिजर्व जो है नाइनटीन सेवेंटी थ्री में स्टेब्लिश किया गया था प्रोजेक्ट टाइगर के तहत, और प्रोजेक्ट टाइगर भी नाइनटीन सेवेंटी थ्री में ही आया था इंदिरा गांधी जी के टाइम पर, ठीक है। तो याद रखिएगा। एक बात की जा रही है एक्साइज कवच के बारे में। एक्साइज कवच जो है ये ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है हमारी कंट्री में, जो कि Indian army, Indian air force और इंडियन जो नेवी है मिलकर इंडियन कोस्ट गार्ड के साथ में इसको कंडक्ट कराया जाता है। तो ये अंडमान निकोबार जो कमांड है हमारी कंट्री में उसके द्वारा कंडक्ट की गई। अंडमान निकोबार ये ओनली ज्वाइंट फोर्स कमांड है हमारी कंट्री में अकेली, जिसका हेडक्वार्टर पोर्ट ब्लेयर में है। दो हज़ार एक में इसको स्टेब्लिश किया गया था और पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है इसकी इंडियन नेवी, ठीक है। और बाकी सब कुछ डिफेंस मिनिस्ट्री के अंडर में आता है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, अकेली एक ऐसी ज्वाइंट कमांड है हमारी कंट्री में अंडमान निकोबार पर। नेक्स्ट यहां पर बात की जा रही है नेशनल टूरिज्म डे के बारे में। तो पच्चीस जनवरी को ये सेलिब्रेट किया जाता है। ग्रोथ एंड सस्टेनेबिलिटी जो टूरिस्ट एक्टिविटी को बढ़ाने की बात की जाती है, इनके जो जो पर्यटन विभाग है वो बढ़ना चाहिए, इससे लोकल एरिया पर काफी फायदा होता है। थीम है देखो अपना देश, डी ए डी, ठीक है। तो डैड यहां पर इसका रखा गया ताकि डाइवर्स कल्चर को सब जान सके। ग्यारह जो हमारा नेशनल वोटर डे है ये पच्चीस जनवरी को सेलिब्रेट किया गया, क्योंकि पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ पचास में election commission of India establish किया गया था। तो लोगों को एनकरेज किया जाता है ताकि वो ज्यादा से ज्यादा पार्टिसिपेट कर सके वोटर में और अपना रजिस्टर कर सके। Making over voter empower vigilant safe and inform, यानी कि पता होना चाहिए किसको वोट देनी है और किसको नहीं देनी है। ऐसा नहीं है किसी के भकावे में रिलीजन के नाम पर, कास्ट के नाम पर, अपने एरिया वाले के नाम पर वोट डाल देना, नहीं, पता होना चाहिए किसको वोट देनी है, ठीक है। फ्लाइट लेफ्टिनेंट भावना कांत जो है यहाँ पर इनका नाम याद रखिएगा, ये फर्स्ट वुमेन फाइटर पायलट बन चुके हैं जिनके द्वारा रिपब्लिक डे परेड में पार्टिसिपेट किया गया। नेक्स्ट यहां पर बात की जा रही है कंपनी लॉ कमेटी के बारे में। तो ये जो कमेटी हेडेड की जाती है कॉर्पोरेट अफेयर सेक्रेटरी के द्वारा, जिनका नाम है राजेश वर्मा, तो इनके द्वारा यहां पर ये हेड की जाती है। तो इसके द्वारा ये बोला गया बेसिकली डीक्रिमिनलाइज करना है अगर कोई ऑफेंस आता है लिमिटेड जो लायबिलिटी पार्टनरशिप के अंडर में, ताकि लोग जो है बिजनेस को आराम से कर सकें। तो राजेश वर्मा जो है ये कंपनी लॉ जो कमेटी है उसके हेड किए गए, ठीक है। टू किलोमीटर ट्रायल, यानी कि टू किलोमीटर की ट्रायल होनी चाहिए जो लगभग आठ से आठ आठ दशमलव बेसिकली ये यहां पर बोली जा रही है आठ मिनट पंद्रह सेकंड में कंप्लीट करनी है, जो यहां पर ये ट्रायल की जाती है दो किलोमीटर की, ठीक है। तो ये याद रखिएगा यहां पर आठ मिनट पंद्रह सेकंड में और आठ मिनट तीस सेकंड में बैट्समैन के लिए, आठ मिनट पंद्रह सेकंड में बॉलर के लिए, और या फिर आठ मिनट तीस सेकंड में जो यहां पर स्पिनर है या फिर विकेट कीपर के लिए, ताकि फिट बने रहे हमारी कंट्री में जो सेंट्रल कॉन्ट्रैक्टेड क्रिकेटर हैं। तो हमारी कंट्री में जो रामजी श्रीनिवासन थे उनके द्वारा यहाँ पर दो हज़ार ग्यारह में, जो कि कोच थे काफी important, world cup winning coach बोल सकते हैं, उनके द्वारा एक कंडीशन रखी गई कि फिट रहना है तो ये फॉलो करना पड़ेगा। अगर बात करें तो फुटबॉल के अंदर ऐसे ही एक टेस्ट होता है जिसको योयो टेस्ट बोलते हैं। तो यहाँ पर टू किलोमीटर टेस्ट याद रखिएगा, time trial, two kilometre time trial वहां पर योयो। और श्रीलंका, साउथ अफ्रीका, न्यूजीलैंड के अंदर भी ऐसे ट्रायल होते हैं ताकि जो प्लेयर है उनको फिट रखा जा सके।
Union minister of tribal affair के द्वारा यहाँ पर श्रम शक्ति श्रम शक्ति नाम का यहाँ पर एक नेशनल माइग्रेशन सपोर्ट पोर्टल यानी कि एक वेबसाइट लॉन्च की गई गोवा पणजी के अंदर। तो गोवा जो है कंट्री का पहला राज्य बन चुका है जहां पर एक डेडिकेटेड पर्टिकुलर प्रोग्राम रहेगा कि अगर कोई माइग्रेंट वर्कर एक राज्य से दूसरे राज्य में कोई काम करने के लिए आ रहा है तो उसके बारे में पूरी इंफॉर्मेशन यहां पर होनी चाहिए ताकि प्रॉब्लम को हो तो सोल्यूशन निकाला जा सके। प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब के द्वारा क्लाइमेट एडेप्शन जो समिट थी वो एड्रेस की गई, जो कि नीदरलैंड गवर्नमेंट के द्वारा online international climate adaptation summit host की। तो हमारी कंट्री का जो टारगेट है यहाँ पर अगर बात करें दो हज़ार तीस तक का रिन्यूएबल एनर्जी का टारगेट है चार सौ पचास गीगावाट का। तो ये याद रखिएगा, नीदरलैंड ये है यहाँ पर आप लोगों के सामने, अम्स्टर्डम जो है यहाँ पर ये इसकी कैपिटल है और यहाँ पर नॉर्थ सी इसके ऊपर देखने को मिल रहे हैं। बेल्जियम और जर्मनी दो कंट्रीज को टच करती हैं। कुछ और छोटी छोटी मगर मोटी बातें यहाँ पर, बस इसको थोड़ा सा और सुनिए। देखिए पेशेंस बनाकर अगर आप लोग सुनेंगे तो आप लोग देखिए आप लोगों को इंजॉयमेंट भी आएगा। अगर लगेगा यार वीडियो बहुत लंबी हो जाती है तो फिर आप लोग उसको माइंड में ऐसे ही रखेंगे, ठीक है। तो जैसे मैं पढ़ाने में मजा ले रहा हूँ आप लोग सुनने में मजा लो तो लंबे समय तक कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और बाकी फिर एक बार रिविजन कर लेना, पीडीएफ उठा के काम हो गया, एग्जाम में कुछ भी नया नहीं लगेगा आप लोगों को। इस साल हमारी कंट्री में जो पद्म अवार्ड दिए गए, पद्म तीन कैटेगरी में होते हैं, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री। तो जो पद्म विभूषण है वो सेकंड हाईएस्ट अवार्ड है भारत रत्न के बाद में। तो शिंजो एबे जो जापान के प्राइम मिनिस्टर है पब्लिक अफेयर में, उनको भी दिया गया जो कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थे। तो सात पद्म भूषण दिए गए, ये सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पर जो आप लोग याद रखते हैं। बाकी सात भी मैं पढ़ा चुका हूं, एक बार जाकर सर्च कर लीजिएगा उसके बारे में। बाकी सबको पढ़ाना ही बैठूंगा एक सौ उन्नीस को, तो पूरी एक वीडियो इसी पे चली जाएगी, <laughs> ठीक है। भारत पर्व जो है ये छब्बीस जनवरी से लेकर इकतीस जनवरी तक सेलिब्रेट किया जाता है। पांच डे का इवेंट है, फेयरवेल बोल सकते हैं आप लोग। छब्बीस जनवरी जो गणतंत्र दिवस है उसके लिए ऑर्गेनाइज कराया जाता है मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के द्वारा। अलग अलग मिनिस्ट्री भी कोलिब्रेट यहाँ पर करती है, तो इसको भारत पर्व के नाम से हम लोग जानते हैं। इनइक्वलिटी वायरस रिपोर्ट के बारे में बात करें तो किसके द्वारा रिलीज की गई इनइक्वलिटी वायरस रिपोर्ट? तो ये ऑक्सफैम इंटरनेशनल के द्वारा रिलीज की गई। इसमें यह बोला कि कोविड नाइनटीन के चलते आज के में इनइक्वलिटी काफी ज्यादा बढ़ गई है इंडिया के अंदर भी और अलग अलग वर्ल्ड के अंदर भी। इनइक्वलिटी का मतलब गरीब जो है वो बहुत ज्यादा गरीब हो गए और अमीर जो है वो और भी ज्यादा अमीर हो गए हैं, उनका फायदा उठाकर। ऑक्सफैम इंटरनेशनल जो है यहाँ पर ये नैरोबी कीनिया के अंदर बेस है इसका हेडक्वार्टर। गोविंद वल्लभ पंत जो है इनकी जो जो फ्रीडम फाइटर थे हमारी कंट्री में, तो इनकी पार्लियामेंट के अंदर जो इनकी बेसिकली जो स्टेचू थी उसको वहां से हटाकर अभी यहाँ पर जो गुरुद्वारा रकाबगंज जो है पंडित जो यहाँ पर पंडित पंत मार्ग पर वहां पर उसको अनवील किया गया है, ठीक है। तो छोटी सी न्यूज है, हल्का सा आइडिया रख सकते हैं। कुछ और बातें हैं यहाँ पर, हमारी कंट्री में joint amphibian tri service exercise जिसमें तीनों सर्विस पार्टिसिपेट करती हैं, एयरफोर्स, आर्मी, नेवी। तो यहाँ पर A M P H E X उसको बोला गया, तो एम्फीबियन एक्सरसाइज है यहाँ पर ट्वेंटी ट्वेंटी वन। तो ये अंडमान निकोबार ग्रुप आइलैंड पर आप लोगों को देखने को मिली, ठीक है। इसी के साथ में हेल्थ मिनिस्टर हर्षवर्धन साहब के द्वारा national non communicable disease monitoring survey कराया गया, जिसके चलते जो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज जैसे कि हार्ट अटैक हो गया, नॉन कम्युनिकेबल है कि इंसान से दूसरे इंसान में नहीं पहुंचेगी, तो इसके लिए डेटा इकट्ठा किया गया। और यहाँ पर आयु संवाद my health my responsibility के तहत यहाँ पर पब्लिक अवेयरनेस प्रोग्राम भी चलाए गए आयुर्वेदा और कोविड नाइनटीन पेंडेमिक को ध्यान में रखते हुए, ठीक है।
स्टेट बैंक ऑफ इंडिया हमारी कंट्री में आई सी आई सी आई और एच डी एफ सी, तीन इतने बड़े बड़े बैंक हैं जिनको बोला जाता है डी एस आई बी, यानी कि डोमेस्टिक सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट बैंक। तो आर बी आई के द्वारा ये इस तरीके से रजिस्टर किए जाते हैं क्योंकि ये too big to be fail है। तीन बैंक ऐसे हैं जिनको फेल नहीं किया जा सकता है, ठीक है। तो अगर आप लोगों से पूछे तीन बैंक कौन से, तो इनका नाम याद रखना, ठीक है। एक यहां पर बात करते हैं शहीद दिवस के बारे में, जिसको मार्टर डे भी आप लोग बोलते हैं। तो तीस जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। तो हमारी कंट्री में इस दिन president, vice president, prime minister, defence minister ये कहां जाते हैं? राजघाट पर जाते हैं, ठीक है। तो राजघाट तो यहां पर जो समाधि है महात्मा गांधी जी की, वहां पर जाकर उनको ट्रिब्यूट देते हैं। कुछ और इंपॉर्टेंट न्यूज है यहाँ पर, हमारी कंट्री में जो ट्राइबल कम्युनिटी है उसके द्वारा प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब को अर्ज किया गया कि जो यहाँ पर सोलान प्रेसवर जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है यहाँ पर, ठीक है, तो उसको बोला गया कि जो नर्मदा जो डिस्ट्रिक्ट के अंदर में यहाँ पर आती है, इको सेंसिटिव जोन के अंदर उसको नहीं डाला जाए। तो यहाँ पर जो यहाँ पर आप लोगों से अगर पूछे कि कहाँ पर क्या क्या चीजें लोकेटेड है यहाँ पर, तो यहाँ पर सलो जो यहाँ पर सोला पनिंसवर जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये प्रोटेक्टेड एरिया अगर बात की जाए गुजरात के अंदर, और इसी के साथ में यहाँ पर जो बेसिकली आप लोग देखिएगा सतपुरा रेंज जो नर्मदा रिवर के पास में देखने को मिलेगी, और ये शेयर करता है बाउंड्री मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र के साथ में भी, ठीक है। नौसेरा का शेर यहां पर ब्रिगेडियर मोहम्मद उस्मान को बोला जाता था। तो इंडिया पाकिस्तान की जो वॉर थी नाइनटीन फोर्टी सेवन नाइनटीन forty eight में बहुत बड़ा रोल प्ले किया और आगे चल के इनको महावीर चक्र भी मिला। लोयन ऑफ नौसेरा के नाम से भी इनको जानते हैं। तो इनकी अभी जो ग्रेव थी यहाँ पर, जो इनकी कब्र थी वो टूटी यहाँ पर जो दिल्ली के अंदर, तो उसके ऊपर यहाँ पर ये न्यूज बनी, ठीक है। तो याद रखिएगा इनके बारे में थोड़ा सा। यूनियन कैबिनेट के द्वारा जो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग की बात की जा रही है इंडिया और भूटान के बीच में आउटर स्पेस को यूज करना है, तो हमारी कंट्री में इसरो और भूटान में ministry of information and communication मिलकर यहाँ पर काम कर रहे हैं, ठीक है। तो भूटान हमारा पड़ोसी राज्य है, याद रखिए इसके बारे में। थिम्पू इसकी कैपिटल है और भूटानीज जो नुलगुट्रॉन और इंडियन रूपी यूज की जाती है, साउथ एशियन एक कंट्री है। अर्जेंटीना के अंदर यहाँ पर जो अबॉर्शन है उसको लीगलाइज करने की बात की जा रही है फोर्टीन्थ वीक तक का, जो काफी बड़ी बात बोल सकते हैं क्योंकि काफी लंबे समय से यहाँ पर नाइनटीन ट्वेंटी वन से प्रॉब्लम काफी ज्यादा चल रही थी। तो world most restrictive abortion law थे यहाँ पर ये। तो अर्जेंटीना के अंदर ये चीजें चेंज हो रही है तो अच्छी बात है यहाँ पर। तो अर्जेंटीना आप लोग यहाँ पर देखते हैं, ये है अर्जेंटीना, ठीक है। बुर्नोइस एरीज जो है यहाँ पर इसकी कैपिटल है, ओके। तो यहाँ पर ये फॉल्क लाइन भी देख सकते हैं जिसकी वजह से लड़ाई रहती है अर्जेंटीना में और यू के के बीच में। आगे जो बात की जा रही है यहाँ पर मिनिस्ट्री के द्वारा जो इन्फ्लेशन की बात करते हैं तो फोर परसेंट का टारगेट बोला गया। तो हमारी कंट्री में जो इन्फ्लेशन है वो फ्लेक्सिबल इन्फ्लेशन है, यानी कि फोर प्लस माइनस टू। तो मॉनेटरी पॉलिसी जो कमेटी है वो दो से लेकर छह के बीच में इन्फ्लेशन को रखती है। तो मेजरिंग ट्रेंड इन्फ्लेशन करके रिलीज की गई एक रिपोर्ट, तो पूछे किसके द्वारा? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के द्वारा इनॉग्रेट किया गया यहाँ पर डिजिटल ओशियन। डिजिटल ओशियन मतलब ओशियन के बारे में डिजिटल इंफॉर्मेशन, ताकि जो बच्चे हैं, स्टूडेंट है या कोई रिसर्च करने वाला है उसको यूज कर सके। तो Indian National Centre for Ocean Information जो सर्विस है, जो कि Ministry of Earth and Science के अंडर में आती है, तो यहाँ पर इसके द्वारा डेवलप किया जा रहा है डिजिटल ओशियन, जो बेसिकली ये डिजिटल प्लेटफॉर्म पर सारा ओशियन का डेटा मैनेज किया जाएगा, ठीक है। तो याद रखेंगे ना, ब्लू इकोनॉमी में काफी बड़ा रोल प्ले करते हैं, खासकर अगर बात करें तो खासकर अगर आज के में जो मछली वगैरह निकाली जाती है या फिर जो भी आप लोग पानी के अंदर से चीजें निकाल रहे हैं तो उसके अंदर काफी बड़ा रोल प्ले करता है, ओके।
कुछ और छोटी छोटी न्यूज, मध्य प्रदेश के अंदर यहाँ पर राग भोपाली करके एग्जीबिशन देखने को मिला, जिसके चलते यहाँ पर जरी जर, जरी जरदोजी ये क्राफ्ट ये भोपाल मध्य प्रदेश के अंदर निकल कर आया। तो यहाँ पर एक जिला एक शिल्प के बारे में बात की जा रही है। तो वर्ड जो जरदोजी है इसका मतलब होता है बेसिकली ये टर्म है, जर का मतलब होता है गोल्ड और दोजी का मतलब होता है एम्ब्रॉयडरी, ठीक है। तो यानी कि एक तरीके से आप लोग यहाँ पर ये कलाकारी करते हैं ना कपड़े के ऊपर, तो उसके बारे में यहाँ पर ये बात की जा रही है। तो क्वेश्चन अगर कोई पूछे तो कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए इसके बारे में, ठीक है। तो ये मैंने आप लोगों से इसके बारे में बात की। नेशनल मेडिसिनल प्लांट जो है अगर बात करें मिनिस्ट्री ऑफ आयुष और यहाँ पर इसके अंडर में आते हैं, और कंसोर्टिया इनके भागीदारी की जा रही है मेडिसिनल प्लांट के लिए, ताकि जो सीड टू सेल्फ अपने आप ही यहाँ पर जो सीड मिल सके, सेल्फ अपने हिसाब से काम कर सके, तो यहाँ पर एक अच्छी क्वालिटी को मेंटेन रखा जा सके मेडिसिनल प्लांट की, उसके ऊपर फोकस दे रहे हैं। तो यहाँ पर गुड एग्रीकल्चर प्रैक्टिस की जाए, गुड जो पोस्ट हार्वेस्टिंग प्रैक्टिस देखने को मिले, तो ये सारी चीजें की जा रही है किसके द्वारा, ये नेशनल मेडिसिनल प्लांट बोर्ड के द्वारा, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के अंडर में आता है। हमारी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब के द्वारा ये हंड्रेड जो किसान रेल ट्रेन थी यहाँ पर ये चलाई गई। यहाँ पर कहाँ पर ये थी, यहाँ पर देवलाली से लेके दानापुर, ठीक है। तो किस किस राज्य में आते हैं यहाँ पर ये, इनका नाम आप लोग बताइए, ये आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, ठीक है। आगे बढ़ता हूँ। अच्छा हाँ, इन्फ्लेशन के बारे में याद रखिएगा, डिमांड पुल इन्फ्लेशन, इसी के साथ में कॉस्ट पुल इन्फ्लेशन और बुलेटिन इन्फ्लेशन। डिमांड पुल का मतलब होता है मार्केट में डिमांड बढ़ गई और उस प्रोडक्ट का मार्केट में अवेलेबिलिटी कम है तो इन्फ्लेशन यानी कि महंगा हो गया प्रोडक्ट। कॉस्ट पुल इन्फ्लेशन यानी कि उस प्रोडक्ट को बनाने में कॉस्ट बढ़ गई तो महंगा हो गया। तीसरा है बुलेटिन इन्फ्लेशन, आप लोगों की सैलरी बढ़ गई, आप लोगों ने सामान खरीदना स्टार्ट कर दिया तो वो महंगा हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से यहां पर यह डिवाइड किया जाता है। कुछ वीजा के बारे में मैंने आप लोगों को कई बार बता रखा है, H one B visa, H two B visa, L one visa, J one visa. तो L H one B visa जो होता है स्किल्ड वर्कर के लिए होता है, अगर USA में कोई इंडियन काम करना चाहता है तो उसके लिए दिया जाता है। एच टू बी वीजा जो होता है सीजनल वर्कर के लिए जाता है, अगर सीजनली आप लोग काम करने जाते हैं वहां पर। एल वन वीजा होता है इंट्रा कंपनी ट्रांसफर, गूगल का हेडक्वार्टर इंडिया में है और उसका USA में है तो इंडिया में से USA में ट्रांसफर कर देना। जे वन वीजा होता है स्टूडेंट के लिए, अगर स्टूडेंट वर्क भी करना चाहते हैं तो उसको समर प्रोग्राम के लिए वीजा दिया जाता है। एच फोर वीजा जो होता है ये डिपेंडेंट जो एल जो एच वन बी वीजा के ऊपर जो डिपेंडेंट रहते हैं यानी कि इनकी हस्बैंड या फिर वाइफ, तो इनको ये वीजा दिया जाता है। बाकी ये तो आप लोगों को पता ही है कोविशील्ड जो वैक्सीन है ये पुणे बेस्ड सीरम इंस्टीट्यूट बना रहा है हमारी कंट्री में, और इसी के साथ में भारत बायोटेक जो है यहाँ पर ये ये कोवैक्सीन दवाई के बारे में आप लोग याद रखना। तो drug controller general of India के द्वारा इमरजेंसी अप्रूवल यहाँ पर इनको दिए गए थे। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा डिजिटल पेमेंट इंडेक्स स्टार्ट करने की बात की जा रही है, तो इसमें यहाँ पर इसके द्वारा जो इसको पच्चीस प्रतिशत जो payment enable payment infrastructure demand side के साथ में दस percent, payment infrastructure supply side के साथ में पंद्रह परसेंट, पेमेंट परफॉर्मेंस पैंतालीस परसेंट और कंज्यूमर जो सेंट्रिक सिटी है ये पांच परसेंट। तो टोटल मिलाकर हंड्रेड परसेंट में इस तरीके से जो डिजिटल पेमेंट इंडेक्स यहाँ पर जो RBI के द्वारा तैयार किया जाएगा इसको डिवाइड किया गया है, ठीक है। तो ये भी एक छोटी सी न्यूज है पर इंपॉर्टेंट है। आगे अगर यहाँ पर आप लोगों से बात करूं तो ministry of petroleum and natural gas के बारे में बात की जा रही है, तो इसके द्वारा यहाँ पर भुवनेश्वर के अंदर यहाँ पर अभी एक नंबर लॉन्च किया गया है eight four five nine nine trip या फाइव टाइम फाइव, ठीक है, eight four Eight four five four nine five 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 five. तो यहाँ पर मिस कॉल कर कर आप लोग अपना बुकिंग कर सकते हैं और जो और जो यहाँ पर जो एल पी जी सिलेंडर है उसको। और इसी के साथ में एक्स पी हंड्रेड याद रखिएगा, एक्स पी हंड्रेड जो है यहाँ पर ये ये काफी एक ब्रांडेड ऑयल है जो कि अगर गाड़ी में डाला जाएगा तो फास्टर एक्सेलरेशन देखने को मिलेगा, ड्राइवर आसानी से कर सकते हैं ड्राइविंग आप लोग यहाँ पर, इकोनॉमी के लिए भी काफी इफिशिएंट है और एमिशन काफी कम देखने को मिलेगा, ठीक है। बाकी बात करें डिसेबिलिटी कंपनसेशन के बारे में, तो हमारे आर्मी जवान जो हमारी कंट्री में जो बेसिकली सर्विस करते थे, अगर कोई प्रॉब्लम रहती थी, किसी के हाथ में चोट लगी, पैर में चोट लगी, तो उनको टेम्परेरी रिटायरमेंट दिया जाता था, तो वो नहीं होगा अब उनको जॉब में ही कोई और पोस्ट दे दी जाएगी ताकि वो कंटिन्यू कर सकें। और ये ministry of state personnel affair grievance के द्वारा यहाँ पर ये बात की गई है। तो इससे जो आर्म फोर्स के पर्सनल है उनको काफी रिलीफ मिलने वाला है, ठीक है। नॉर्मली ये चीजें देखने को मिलती थी और इसी के साथ में डिसेबिलिटी जो बेसिकली कंपनसेशन भी यहाँ पर दिया जाएगा। कौन कौन से एरिया में कौन कौन सी फोर्स है, तो याद रखना इंडो जो पाकिस्तान बॉर्डर है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स काम करती है, इंडो बांग्लादेश बॉर्डर पे border security force, Indo China border पे Indo Tibetan police, Indo Nepal border पे सशस्त्र सीमा बल, इंडिया भूटान बॉर्डर पे सशस्त्र सीमा बल और इंडो म्यांमार बॉर्डर पे आसाम राइफल। एंड में यहां पर बात कर लेते हैं वर्ल्ड लेप्रोसी डे के बारे में। तो वर्ल्ड लेप्रोसी जो डे है यहाँ पर ये इकतीस जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। बेसिकली इकतीस जनवरी जो है आपकी बार यहाँ पर लास्ट संडे ऑफ जनवरी पड़ा, जिसके चलते सेलिब्रेट किया गया। तो वर्ल्ड में लास्ट जनवरी जो संडे की होती है उसमें सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है, यानी कि लास्ट जो संडे रहता है जनवरी के अंदर में, ठीक है, तो उसमें सेलिब्रेट किया जाता है। इंडिया के अंदर नॉर्मली तीस तारीख को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं, महात्मा गांधी जी की डेथ एनिवर्सरी है। जो लेप्रोसी है इसको हैंसेन डिजीज के नाम से भी आप लोग जानते हैं। बेसिकली जो बीमारी है इसमें कई सारी स्किन पे प्रॉब्लम आप लोगों को देखने को मिलेगी। ये गंदगी की वजह से काफी लार्ज स्केल पर होती है, इसलिए महात्मा गांधी जी काफी ज्यादा कंपेन चलाते थे इसके बारे में कि इस बीमारी से उभरो। तो महात्मा गांधी जी को ट्रिब्यूट के तरीके से भी देखा जाता है। थीम है लेप्रोसी जो है basically beat leprosy and stigma. कोई इसको बोलता है कि ठीक नहीं होगी तो आज के में ठीक होती है। और advocate mental and wellbeing, यानी कि इसके चलते जो माइंड पे जो प्रॉब्लम पड़ती है उससे आप लोग दूर रहो, ठीक है। तो ये था टोटल आज का डिस्कशन। मैं आशा करता हूं कि ये नन्ना सा मुन्ना सा प्यारा सा छोटा सा डिस्कशन आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। अगर यहां तक आप लोग आ गए तो आप लोगों को सैल्यूट है, ठीक है। और यहां से जाकर आप लोग पीडीएफ डाउनलोड कर लेना टेलीग्राम से, लिंक वीडियो के नीचे मिल जाएगा। मेरे साथ ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी आप लोग कनेक्ट रह सकते हैं। वीर तालियान सर्च कर लीजिए अगर ऑलरेडी यहाँ पर है, और अगर नहीं है तो फिर जुड़ने की कोशिश मत कीजिए, अपनी पढ़ाई पर ध्यान दीजिए। बाकी आप लोगों का कुछ भी नहीं बिगड़ेगा अगर आप लोग ये वीडियो दूसरे तक भी शेयर कर देंगे। A candle lose nothing by lightening the another candle, ठीक है। वही कहते हैं कि जो जो नॉलेज है वो शेयर करने से और ज्यादा बढ़ती है, तो शेयर जरूर कीजिएगा अगर आप लोगों को लगता है ये वीडियो आप लोगों को फायदा पहुंचा रही है। तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलता हूं। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करो यार। तब तक के लिए जय हिंद।